हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारा लेक्चर नंबर टू, टॉपिक होगा हमारा SQC 1 and SA 220। तो ये टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ जनरल गाइडलाइंस बनाने वाला हूं ऑडिट सब्जेक्ट के लिए एंड मेरे बैच के लिए। सबसे पहली चीज, जैसा हमने इंटरमीडिएट में सुना है कि सर चार मार्क का क्वेश्चन है ना, तो हमें चार पॉइंट लिखने हैं बस, उससे ज्यादा हमें लिखने की जरूरत नहीं है। मैं आपको बोलूंगा कि अगर चार मार्क का क्वेश्चन है तो आप एटलीस्ट छह पॉइंट तो लिख के आइए। क्यों लिख के आइए? क्योंकि अगर आपने सपोज चार पॉइंट लिखे, उसमें से एक पॉइंट का सपोज कीवर्ड जो आपने अंडरलाइन किया है वो अगर कीवर्ड मैच नहीं हुआ आईसीएआई के एग्जामिनर के सजेस्टेड आंसर के कीवर्ड से, तो वो आपका वो पॉइंट काट देगा। आपको आते थे एक दो और पॉइंट, लेकिन आपने नहीं लिखा क्योंकि आपको चार मार्क के लिए चार पॉइंट लिखने के लिए बोला गया है और आपका वो एक मार्क चला गया वहां से और आपको चार में से तीन मार्क मिले। इसलिए मैं आपको सेफ साइड के लिए सजेस्ट करूंगा कि आप छह पॉइंट लिखिए और छह पॉइंट में से सपोज दो पॉइंट हमारे खत्म भी हो जाते हैं, खराब भी हो जाते हैं, अगर कट भी हो जाते हैं, तो हमें चार में से चार मार्क मिलेंगे पूरे के पूरे। सबसे पहली चीज ये। दूसरी चीज, हमने इंटरमीडिएट में सुना हुआ है कि हमें टू the point answer लिखना चाहिए। जितना जितना क्वेश्चन ने पूछा है उतना आप आंसर लिखो, उससे ज्यादा आपको लिखने की जरूरत नहीं है ऑडिट के सब्जेक्ट में। लेकिन CA Final लेवल पे आप ये भी भूल जाइए, आपको जो भी जो भी रेलेवेंट पॉइंट्स पता है उस टॉपिक से रिलेटेड वो सारे पॉइंट्स आपको लिखने हैं, क्योंकि आईसीएआई बहुत डीप जाके बहुत अलग अलग जगह से कनेक्ट कर रहा है अपने आंसर्स में पॉइंट्स को। May'24 में ऐसा हुआ था, एमटीपीज आरटीपीज में भी ऐसा हुआ है, और नवंबर 24 का पेपर आ जाएगा तो ये सारी चीज और ज्यादा क्लियर हो जाएंगी। तो इसलिए आपको जितने भी रेलेवेंट पॉइंट पता है उस टॉपिक से रिलेटेड आपको वो लिखने हैं और अच्छे से अंडरलाइन करने हैं। सर आपने बोला चार मार्क के लिए छह पॉइंट लिख दो, आपने बोला कि आपको जितना आता है उस रेलेवेंट टॉपिक से रिलेटेड वो सब कुछ लिख दो। तीन घंटे का पेपर होता है सर, और वो भी ऑडिट का सब्जेक्ट है, इतना सोचने में टाइम चला जाता है, हम लिखने में कैसे टाइम लगाएंगे। इसलिए मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं कि ऑडिट के मॉक टेस्ट को टाइम वेस्ट मत समझना कि आप बाकी सब्जेक्ट्स के मॉक टेस्ट दे देते हैं कि अच्छा फिगर्स वाले क्वेश्चन है, अच्छे से जल्दी जल्दी सॉल्व करके देखते हैं हमसे सॉल्व होगा नहीं होगा। ऑडिट के लिए कौन मॉक टेस्ट देता है यार, टाइम वेस्ट हो जाएगा, इससे अच्छा मैं रिवाइज कर लेता हूं वापस से तीन घंटे, ऑडिट का मॉक टेस्ट क्यों देना है। तो ऐसा मत सोचिए, आपको एटलीस्ट तीन मॉक टेस्ट देने हैं ऑडिट के। कितने? तीन मॉक टेस्ट देने हैं ऑडिट के। मैं आपको प्लानर बना दूंगा, प्लानर बता दूंगा आपको, उस हिसाब से तीन मॉक टेस्ट देने हैं ऑडिट के। एंड मैं आपको मेरे बैच में आपको एक मॉक टेस्ट तो एकदम फ्री मिलेगा, एक मॉक टेस्ट आप दे सकते हैं। उसके बाद दो मॉक टेस्ट, या तो आप आईसीएआई वाले जो दो मॉक टेस्ट होते हैं वो दीजिए, या फिर मैं जो अलग से May'25 के लिए टेस्ट सीरीज लॉन्च करूंगा ऑडिट की, वो टेस्ट सीरीज से आप दो मॉक टेस्ट दीजिए, लेकिन आपको एटलीस्ट तीन मॉक टेस्ट तो देने ही देने हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये सारी चीजें हमारा जनरल गाइडलाइंस वाला था। अब हम बात करते हैं हमारे बैच के बारे में। Handwritten notes, handwritten notes आपको सिर्फ और सिर्फ क्लासेस के लिए यूज करना है एंड मैक्सिमम फर्स्ट रिवीजन के लिए यूज करना है। Handwritten notes are mainly for understanding, for conceptual clarity, for समझना, फॉर चीजों को लिंक करना, पॉइंट्स को लिंक करना, मेमोरी टेक्निक्स, ये सारी चीजों के लिए हमने Handwritten Notes को यूज किया है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ वो क्लासेस और फर्स्ट रिवीजन यूज करने हैं। आपका जो मेन बुक होगा जो आपको 1.5 डेज रिवीजन में करना है वो है Concept Book.
आपको Concept Book को बहुत अच्छे से करना है और Concept Book को ही करना है 1.5 डेज में, Handwritten Notes से नहीं करना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं Question Bank की। Question Bank में हमारे पास दो पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में 100% क्वेश्चंस मैं आपको Class में सॉल्व करवाने वाला हूं। अब 100% क्वेश्चंस का मतलब ये है वो क्वेश्चंस जो आपके लिए रेलेवेंट है, ऐसा नहीं जो क्वेश्चंस ओल्ड कोर्स के लिए रेलेवेंट थे, ओल्ड सिलेबस में थे, न्यू सिलेबस में वो चेंज हो गए तो हम आपको वो क्वेश्चंस नहीं करवाने वाले हैं, वो आपको पढ़ने भी नहीं है। मैं आपको वो क्वेश्चंस के नंबर बता दूंगा, उनको आप डायरेक्टली जाके काट देना। अब सर ऐसे काटना ही था तो आपने अपने Question Bank में क्यों रखे? हमें Question Bank 100% एग्जॉस्टिव बनानी होती है। हम क्वेश्चंस काटेंगे तो बच्चे भरोसा कैसे करेंगे कि आपने Question Bank बहुत अच्छी बनाई है। इसलिए मैंने क्वेश्चंस बैंक, Question Bank में तो हर क्वेश्चन रखा है, जो भी क्वेश्चन ओल्ड कोर्स में आया हुआ है, एसए से रिलेटेड पर्टिकुलर मैं बात कर रहा हूँ ये वाली, कि जो भी क्वेश्चन ओल्ड कोर्स में आया हुआ है वो सारा क्वेश्चंस मैंने सब क्वेश्चंस रखे हैं। लेकिन उसमें से मैं आपको बताऊंगा कि जो आपके लिए रेलेवेंट नहीं है, क्योंकि ओल्ड कोर्स में प्रोनाउंसमेंट्स भी इंपॉर्टेंट थी। प्रोनाउंसमेंट जो आपकी इतनी मोटी बुक आती है ना, वो मोटी बुक भी आपके लिए रेलेवेंट थी, लेकिन न्यू कोर्स में आपके लिए वो प्रोनाउंसमेंट इंपॉर्टेंट नहीं है। उसमें से बहुत रेयरली कोई क्वेश्चन आ जाएगा, इसलिए वो सारे क्वेश्चंस मैं आपको कट करवा दूंगा। तो ओल्ड कोर्स से आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं करना, मैं आपको बता दूंगा कौन कौन से क्वेश्चन है चैप्टर वाइज। नेक्स्ट हम बात करते हैं Part 2 की। Part 2 में आपके सारे Direct Ques है, तो ये आपका होमवर्क रहेगा कि आप वैसे तो ऑब्वियसली सारा जो हमने Class में सीखेंगे वो आपको एक बार अपने घर पे जाके जो है वो रिवाइज करना ही है, एंड उसके साथ साथ एक बार Part 2 के भी क्वेश्चंस देख लेना। अगर उसमें आपको थोड़ा सा भी डाउट आता है तो आप व्हाट्सअप करके मुझे वो डाउट पूछ सकते हैं, जो मैंने आपको स्पेसिफिक फॉर्मेट आपके मेल पे भेजा हुआ है, आपको किस फॉर्मेट में व्हाट्सअप पे डाउट पूछना है उस फॉर्मेट में आप व्हाट्सअप पे डाउट्स पूछ सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, उसमें भी ओल्ड कोर्स के क्वेश्चंस होंगे, वो ओल्ड के क्वेश्चंस कोर्स के क्वेश्चंस भी मैं आपको मार्क करा दूंगा, वो तो आपको देखने ही नहीं है, सीधा कट करना है आपको, सीधा कट करना है। आपके पास ज्यादा टाइम है तो ज्यादा रिवाइज कर लो, लेकिन ये सारी चीजें मत करना, ठीक है। यस सर। नेक्स्ट हम बात करते हैं, आपको वॉच करना है सेम सीक्वेंस में, जिस सीक्वेंस में मैं आपको टॉपिक्स करा रहा हूं उसी सीक्वेंस में आपको टॉपिक्स वॉच करने हैं। इन द सेंस कि अगर मैंने बेसिक्स ऑफ ऑडिट वाला को टॉपिक करवाया हुआ था और आपको लगता है कि सर मुझे बेसिक्स तो आता ही है, अब आपने डायरेक्टली ये SQC 1 और SA 220 वाला लेक्चर शुरू किया है, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप सबसे पहले लेक्चर 1 करके आइए, क्योंकि लेक्चर 1 में बेसिक्स के अलावा भी मैंने बहुत सारी चीजें बताई हुई है। तो ऐसे करके आपको सीक्वेंस में चलना है, ऐसा नहीं मैंने पहले SQC 1 कर लिया अब मैं जाके ऐसे 299 कर लूंगा डायरेक्टली, आपको ऐसा नहीं करना है, क्योंकि मैंने जो एक बार रिपीट कर दिया, जो मैंने बेसिक्स में समझा दिया सारी चीजें, वो मैं वापस से रिपीट नहीं करने वाला हूं। तो आपको सीक्वेंस वाइज ही चलना है ताकि आपको फ्लो समझ में आए, ताकि आपको सारे टर्म्स समझ में आए, ठीक है। यस सर। नेक्स्ट लास्ट चीज, क्योंकि आप मेरे से क्लासेस ले रहे हैं, क्योंकि आप मेरे स्टूडेंट हैं, तो आपको ऑडिट टफ नहीं लगेगा। आपको ये इग्नोर करनी है जितनी भी नेगेटिविटी ना ऑडिट के अराउंड, कि ऑडिट एक थियोरी सब्जेक्ट है, ऑडिट एक टफ सब्जेक्ट है, उसको याद करना बहुत डिफिकल्ट है, उसमें कीवर्ड्स लिखना बहुत डिफिकल्ट है, उसमें सब कुछ हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमने क्या पढ़ा था, हम क्या लिखे, हमें क्वेश्चंस पता ही नहीं चलता इस क्वेश्चन में पूछना क्या चाह रहा है, क्वेश्चंस का आंसर कैसे लिखे हमें नहीं समझ में आता, हमें कोई आंसर पता होता है फिर भी हम दूसरा आंसर लिख के आ जाते हैं और मार्क्स गवा आते हैं। ये सारी चीजों से आपको दूर रहना है। This is not applicable to you.
क्योंकि आप आए हैं मेरे पास, मैंने ऑडिट को जितना इजी हो सकता है, जितना इजी हो सकता है उतनी बनाने की कोशिश करी है। तो आपको भी ऑडिट को इजी सब्जेक्ट समझना है, just like another subject of CA final audit, ऐसा आपको ऑडिट को समझना है और वो आप तभी समझ पाएंगे जब आप मैं जैसा बोलता हूं वैसा फॉलो करेंगे। मैं जितनी मेहनत बोल रहा हूं आपको ऑडिट में करने के लिए, अगर आप उतनी मेहनत कर लेते हैं तो ऑडिट आपके लिए इजी सब्जेक्ट बन जाएगा। इजी हार्ड वैसे बताऊं तो कुछ भी नहीं होता, it's just in our mind. Easy hard होता है आपके एफर्ट्स पे। अगर आप ऑडिट पे अच्छे एफर्ट्स करेंगे तो आपके लिए वो इजी सब्जेक्ट बन जाएगा, अगर आप एफर्ट्स नहीं करेंगे तो वो टफ सब्जेक्ट रहेगा। चॉइस इज योर्स, ठीक है, यस। तो अब ये हमारा पूरा जनरल गाइडलाइंस खत्म हो गया। अब हम शुरू करने वाले हैं हमारे SQC 1 and SA 220 हमारे टॉपिक के साथ। तो सबसे पहले मैं आपको एक बता देता हूँ, हमारा एक मिस्टर ए करके एक बंदा है, ठीक है, वो एक ऑडिटर है। अब वो बोल रहा है कि हमने बेसिक्स में सीखा था कि ठीक है हमें ऑडिट करना पड़ता है as per standards on auditing, ठीक है, बात मान ली मैंने आपकी, मैं as per standards on auditing करूंगा, लेकिन मैं क्या करूंगा ना, विदाउट क्वालिटी करूंगा। इसका मतलब क्या पता है आपको? इसका मतलब मेरे पास है भले 10 लोग, लेकिन मैं क्लाइंट एक्सेप्ट करूंगा बीस, बीस क्लाइंट एक्सेप्ट करूंगा, एक बंदे को बोलूंगा 2 क्लाइंट के पास जाओ और वो ऑडिट करके खत्म आ जाओ, मैं उस पर साइन कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, मैं चेक भी नहीं करूंगा उसमें क्या है कैसा है, मेरे को कोई मतलब ही नहीं है। मेरे को मतलब है मेरे पैसे से। आप मुझे क्लाइंट्स ला के दो, मेरे पास रिसोर्सेज नहीं है, मैं रिसोर्सेज कम से कम यूज करूंगा ताकि मेरी कॉस्ट भी कम आए, बट मैं क्लाइंट को एक्सेप्ट करूंगा। दूसरा, ये क्लाइंट है टेक्नोलॉजी के सेक्टर का। अब मुझे टेक्नोलॉजी की कोई एक्सपीरियंस नहीं है, कोई कुछ इंडस्ट्री एक्सपीरियंस नहीं है मेरे पास, फिर भी मैं इस क्लाइंट को एक्सेप्ट करूंगा क्योंकि मैं पैसा क्यों जाने दूं। क्लाइंट आ रहा है मेरे पास, मैं क्लाइंट को क्यों मना करूं, नहीं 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 हम आपको ऑडिट नहीं करेंगे, ऐसा क्यों करूं मैं? मैं नहीं करूंगा। मैं आज जाऊंगा वहां पे टेक्नोलॉजी के सेक्टर में, उनसे क्लाइंट के क्लाइंट का एक्सेप्ट करूंगा, जो भी मुझे जितना समझ में आ रहा है उतना ऑडिट करके आ जाऊंगा। तीसरा, आपको पता है क्या हुआ? आ, मेरे पास एक क्लाइंट आया जिसके पास बहुत सारे ईडी के रेट्स चले रहे हैं, उस पर रेट्स रेट्स हो गई ईडी की, इनकम टैक्स की रेट्स हो गए, उसके ऑडिटर ने उसको रिजाइन कर दिया, अब उसको कोई ऑडिटर एक्सेप्ट भी नहीं कर रहा। और वो मुझे बोल रहा है, पता है क्या, वो बोल रहा है कि पिछले वाले ऑडिटर से मैं आपको 50% ज़्यादा दे दूंगा, 50% ज़्यादा फीस दे दूंगा, आप हमारा ऑडिट एक्सेप्ट कर लो और क्लीन ओपिनियन दे दो, हमने बेसिक्स में पढ़ा हुआ है, क्लीन ओपिनियन दे दो आप हमें। मैंने बोला 50% ज़्यादा मिल रहा है, मैंने कर दिया ऑडिट और क्लीन रिपोर्ट भी दे दी। तो मैं करूँगा ऐसे ऑडिट, ऐसे सब कंप्लाई करूंगा, जो प्रोसीजर्स बोले सब कुछ करूंगा मैं, लेकिन मैं ऐसे ऑडिट करूंगा, मैं क्वालिटी के साथ नहीं करूंगा ऑडिट। अब आप एक बात बताइए, अगर हम as a CA, as a professionals अगर ये सब काम करने लगे तो आईसीएआई या फिर सीए डिग्री का या फिर सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट जो टैग है, जो डेजिग्नेशन है, उसकी रिस्पेक्ट बहुत कम हो जाएगी मार्केट में या फिर पूरे वर्ल्ड में। इसलिए इस चीज को रोकने के लिए आईसीएआई ने लाया क्वालिटी कंट्रोल। हमें ऐसा एक सिस्टम डेवलप करना है अपने फर्म में। फर्म मैंने आपको बताया हुआ है कि सीए की फर्म होती है, तो हमें अपने फर्म में एक ऐसा क्वालिटी कंट्रोल, हमें क्लाइंट की बात नहीं कर रहे हैं, क्वालिटी कंट्रोल मतलब क्लाइंट के अंदर, क्लाइंट के ऑर्गेनाइजेशन में क्वालिटी कंट्रोल करना है, ऐसा नहीं बोल रहे। हम बोल रहे हैं हमारे फर्म में, खुद के फर्म में, जिस फर्म में मैं काम करता हूं, जिस फर्म का मैं पार्टनर हूं, उस फर्म में मुझे क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम मेंटेन करना है। उस ऐसा सिस्टम जो मेरे क्लाइंट्स की या फिर मैं जिसमें ऑडिट कर रहा हूं, जो भी मैं सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा हूं, उस सर्विसेज की क्वालिटी को मेंटेन करे, वो देखे कि मैं अच्छे से अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड कर रहा हूं। ऐसा हमें सिस्टम मेंटेन करना है, ऐसा हमें सिस्टम लाना है, ठीक है, फर्म को। इसलिए उन्होंने दो आपके स्टैंडर्ड्स निकाले, एक आपका निकाला SQC 1 एंड दूसरा आपका निकाला SA 220। SQC 1 नाम से क्लियर है आपको, स्टैंडर्ड्स ऑन क्वालिटी कंट्रोल 1, एक ही स्टैंडर्ड है SQC का, एंड दूसरा आपका स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग 220। अब इन दोनों का डिफरेंस इन दोनों के नाम में ही दिया। वैसे तो ये दोनों बात किसकी करते हैं, क्वालिटी कंट्रोल की, एंड ये भी क्वालिटी कंट्रोल की बात करता है। लेकिन आपको मैंने बेसिक्स में बताया हुआ है कि ये जो SQC 1 होता है ना, ये सारे टाइप्स ऑफ एंगेजमेंट पे लगता है, ऑडिट पे लगता है, रिव्यू पे लगता है, अदर अश्योरेंस पे लगता है, आपका रिलेटेड सर्विसेज पे भी लगता है। लेकिन क्योंकि इसका नाम स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग है, इसलिए ये सिर्फ और सिर्फ ऑडिट पे लगता है। तो इसका जो नाम है इसी में आपको डिफरेंस मिलेगा। SQC 1 का जो पूरा नाम है वो है quality control for firms that performs audit, मतलब वो फर्म जो ऑडिट परफॉर्म करती है, वो फर्म जो रिव्यू करती है हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का, वो फर्म जो अदर अश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड करती है या फिर जो रिलेटेड सर्विस एंगेजमेंट प्रोवाइड करती है, उस पर हम SQC 1 लगाते हैं, उसका नाम ही ये है। और SA 220 का नाम है quality control for audit of financial statements, मतलब ऑडिट जब हम कर रहे हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का, तो उसमें हमें कैसे क्वालिटी कंट्रोल, क्वालिटी मेंटेन करनी है, वो हमें SA 220 बताता है। ठीक है सर, यस सर। नेक्स्ट हम बात करते हैं, हर एक टॉपिक जब शुरू होगा ना उसके स्टार्टिंग में ही हम कुछ टर्म्स डिस्कस करेंगे जो उस टॉपिक में यूज हुए, ताकि हम पहले ही उसको अच्छे से समझ पाए और जब वो आए, वो टर्म वापस में आए तो हम वापस से उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले इसमें क्या क्या टर्म्स आ रहे हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक में। सबसे पहला है थ्रेट्स टू इंडिपेंडेंस। इस इंडिपेंडेंस हमने किया था बेसिक्स में, ठीक है, तो उसमें इंडिपेंडेंस में मैंने आपको बताया था कि हम किसी भी किसी भी वे में एंटिटी के साथ कनेक्टेड नहीं होने चाहिए। अब ये जो इंडिपेंडेंस है ना, इसके कुछ थ्रेट्स होते हैं कि भाई हमारे इंडिपेंडेंस पे कुछ खतरा आ गया, ठीक है। अब इसके बहुत सारे अलग अलग टाइप्स होते हैं, वो हम जाके पीई चैप्टर, प्रोफेशनल एथिक्स जो आपका चैप्टर है उसमें अच्छे से डिस्कस करेंगे क्या क्या टाइप्स होते हैं थ्रेट्स के। एक टाइप जो यहाँ पे दिया हुआ है वो है फेमिलियरिटी थ्रेट। फेमिलियरिटी थ्रेट अगर आप नाम से समझ पा रहे हो, फेमिलियर, अगर मैं किसी भी क्लाइंट के साथ, अगर एक ऑडिटर किसी भी क्लाइंट के साथ बहुत ज्यादा फेमिलियर हो गया तो आप उसके सुख दुख के बारे में, उसके भले के बारे में सोचने लगते हो। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं, आपका एक दोस्त है जो एक दिन पहले आपका दोस्त बना है, क्या आप उसके साथ सुख दुख बांटोगे या फिर उसके भले की भी चिंता करोगे? नहीं सर, ठीक है ना, एक दिन का दोस्त है, क्या ही है, कैजुअल फ्रेंड है मेरा, ठीक है। अगर वो आपका 2-3 साल से फ्रेंड है, 5-6 साल से फ्रेंड है, 10-15 साल से फ्रेंड है, तब आप उसके गहरे दोस्त बन गए हो, आप उससे सुख दुख की बातें भी शेयर करोगे और उसके भले के बारे में भी सोचोगे। ऐसा ही सेम होता है हमारे ऑडिट में भी। अगर एक ही ऑडिटर एक ही क्लाइंट का बार बार ऑडिट कर रहा है, लगातार हर साल वही उसका ऑडिट करता है, तो दोनों एक दूसरे के बारे में सोचने लग जाते हैं। ऑडिटर Gains sympathy empathy for client, और वो उसके भले के बारे में सोचने लगता है। दोनों एक दूसरे की जान पहचान बहुत अच्छे से बढ़ जाती है, जो है हमारा खतरा to independence, threat to independence. ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं इसी थ्रेट को हटाने के लिए होते हैं सेफगार्ड्स। इसी थ्रेट को हटाने के लिए हम सेफगार्ड्स यूज करते हैं। अब सेफगार्ड्स का अगर मैं आपको एग्जांपल दूं फेमिलियरिटी थ्रेट के केस में कि भाई अगर एक ही ऑडिटर एक ही क्लाइंट का बार बार ऑडिट कर रहा है तो उस ऑडिटर को बदल दो, कोई दूसरा ऑडिटर ले आओ, कोई दूसरे पार्टनर को ले आओ, कोई दूसरी फर्म को ऑडिट दे दो। तो इसको बोलते हैं हम रोटेशन ऑफ ऑडिटर। एक ही ऑडिटर मतलब किसी ऑडिटर को बदलना, उसको हम बोलते हैं रोटेशन ऑफ ऑडिटर, जो हमारा एक सेफगार्ड्स है फॉर फेमिलियरिटी थ्रेट। ठीक है, तो ऐसे थ्रेट्स को हटाने के लिए हम सेफगार्ड्स को यूज करते हैं। जैसे फेमिलियरिटी थ्रेट एक सेफगार्ड था, थ्रेट था, उसको हटाने के लिए हमने rotation of auditor safeguard use कर लिया। ठीक है, यस सर। नेक्स्ट आपके लिए मेन टर्म जो आएगा, मेन जो इस पूरे <laughs> चैप्टर में जो मेन हाईलाइटेड टॉपिक है वो है EQCR। EQCR का मतलब होता है, EQCR का फुल फॉर्म है एंगेजमेंट में क्वालिटी कंट्रोल को रिव्यू करना। मतलब एंगेजमेंट में क्वालिटी कंट्रोल हो रही है नहीं हो रही है, क्वालिटी मेंटेन हो रही है नहीं हो रही है, इसको रिव्यू करना, इसको हम बोलते हैं EQCR। और इसको रिव्यू कौन करता है? EQCR ही करता है। मतलब एंगेजमेंट क्वालिटी कंट्रोल रिव्यूअर, जो इसको रिव्यू करता है उसको हम बोलते हैं एंगेजमेंट क्वालिटी कंट्रोल रिव्यूअर। ठीक है, yes sir. Acceptance and continuance of client relationship, ये एक आपका टर्म आएगा। अब क्लाइंट रिलेशनशिप को हमें एक्सेप्ट करना है या फिर नहीं करना है, हमें कंटिन्यू करना है या फिर नहीं करना है, ये हम इस टॉपिक में सीखने वाले हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि सपोज आप किसी एक एंटिटी का ऑडिट कर रहे हैं इस ईयर के लिए, अब नेक्स्ट ईयर में क्या आपको उस सेम एंटिटी का ऑडिट करना है, क्या आपको उस रिलेशनशिप को जो क्लाइंट के साथ आपकी रिलेशनशिप है ना, ऑडिटर एंड क्लाइंट रिलेशनशिप, क्या आप उस रिलेशनशिप को कंटिन्यू करना चाह रहे हो या फिर नहीं करना चाह रहे हो। दूसरा, अगर आपके पास कोई नया क्लाइंट आता है बोल के कि सर हमारा ऑडिट एक्सेप्ट कर लीजिए, हमारा ऑडिट कर लीजिए, तो क्या आपको उसका ऑडिट असाइनमेंट एक्सेप्ट करना है फिर नहीं करना है, वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि आपको क्या-क्या चीजें कंसिडर करनी पड़ती है before you accept an engagement, before you continue an engagement. ठीक है, यस सर। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्सपर्ट्स की। सपोज क्लाइंट के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में आपको दिख रहा है ग्रेचुटी। अब ग्रेचुटी का ना अलग से वैल्यूएशन होता है, उसका बहुत सारे अलग-अलग टाइप्स होते हैं, अलग-अलग हम एजम्पशंस लेके वैल्यूएशन करते हैं। अब आप एज एन ऑडिटर वो वैल्यूएशन करने में एक्सपर्ट नहीं हो, तो आप क्या करोगे, आप किसी एक ऐसे बंदे को हायर करोगे जो उस फील्ड में एक्सपर्ट है और आप उसकी एक्सपर्टीज यूज करोगे ऑडिट करने के लिए कि कंपनी ने जो ग्रेचुटी वैल्यूएशन का प्रोविजन बनाया हुआ है, क्या वो ग्रेचुटी वैल्यूएशन का प्रोविजन सही है या फिर नहीं है। आप एक एक्सपर्ट को यूज करोगे। अब या तो आप खुद एक एक्सपर्ट को यूज कर लो, या फिर मैनेजमेंट ने क्या पता खुद के एक्सपर्ट को यूज किया, मैनेजमेंट को भी नहीं आता तो मैनेजमेंट ने भी एक्सपर्ट को यूज किया ग्रेचुटी वैल्यूएशन करने के लिए। तो अगर आप यूज कर रहे हो एक्सपर्ट को तो उसको हम बोलते हैं ऑडिटर्स का एक्सपर्ट, और अगर मैनेजमेंट यूज कर रही है तो उसको हम बोलते हैं मैनेजमेंट का एक्सपर्ट। सिंपल। ठीक है, यहाँ पे टी लगा देना, टी नहीं लगा है।
अब लास्ट में जो चीज हमें समझनी है वो है date of audit report. Date of audit report मतलब वो डेट जो ऑडिट रिपोर्ट पे मेंशन होती है। वाह क्या बात बताई सर ने, मजा मजा आ गया सर। इस डेट का इंपॉर्टेंस क्या होता है ना, मतलब होती तो वही डेट है जो ऑडिट रिपोर्ट में मेंशन होती है, लेकिन इस डेट का इंपॉर्टेंस क्या होता है, एक बार आपने ऑडिट रिपोर्ट पे डेट डाल दी तो इसका मतलब होता है कि आपने उस दिन अपने सारे प्रोसीजर्स खत्म कर दिए, मतलब उस दिन अपने सारे प्रोसीजर्स कर लिए, उस दिन तक अपने सारे प्रोसीजर्स कर लिए, सारा जो आपको कंक्लूजन्स बनाना था वो कंक्लूजन बना दिए, आपने जो ओपिनियन देना था वो ओपिनियन दे दिया, मतलब इसके बाद आपने ऑडिट का एक भी काम नहीं किया है। वो हम आगे डिस्कस करेंगे क्या क्या सिचुएशन जिसमें हमने काम करना पड़ता है आगे भी, लेकिन हाँ डेट ऑफ ऑडिट रिपोर्ट का ये सिग्निफिकेंस होता है कि इसके बाद अब आपको कोई भी काम करना नहीं है ऑडिट से रिलेटेड, आपने सारा काम कर दिया है और ऑडिट रिपोर्ट आपने प्रिपेयर कर ली है। ठीक है, ये होता है हमारा डेट ऑफ ऑडिट रिपोर्ट। अब हम मेन कंटेंट हमारा शुरू करते हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर का। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है SQC 1 और यहाँ पे है SA 220। इन दोनों के पहले हम दो डिफरेंस के बारे में समझेंगे जो हमने ऑलरेडी भी डिस्कस किया हुआ है। सबसे पहला कि ये सारे टाइप्स ऑफ एंगेजमेंट पे लगता है एंड SA 220 जो है वो आपका सिर्फ ऑडिट पे लगता है। ये ऑडिट, रिव्यू, अदर अश्योरेंस, आपका रिलेटेड सर्विसेज सब पे लगता है। दूसरा, ये पूरी फर्म पे लगता है। यहाँ पे आप अगर इसका वो देखेंगे ना नेम, ये बोल रहा है क्वालिटी कंट्रोल फॉर फर्म, मतलब ये पूरी फर्म पे क्वालिटी कंट्रोल की बात करता है और ये जो है ये पर्टिकुलर ऑडिट एंगेजमेंट पे क्वालिटी कंट्रोल की बात करता है। ये दोनों इनके डिफरेंस है, एंटायर फर्म पे लगता है, पर्टिकुलर ऑडिट पे लगता है। इनके ऑब्जेक्टिव, भले इनके डिफरेंसेस है लेकिन इनका ऑब्जेक्टिव सेम है। इनका ऑब्जेक्टिव क्या है? इनका ऑब्जेक्टिव है कि हम एक ऐसा क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम बनाएं जिसको हम प्यार से बोलेंगे क्यूसीएस। हम एक ऐसा क्यूसीएस बनाएं जो हमें रीजनेबल अश्योरेंस दे, जिससे हम रीजनेबल अश्योरेंस ले सके। रीजनेबल अश्योरेंस क्या होता है वो हमने बेसिक्स में डिस्कस किया हुआ है। तो रीजनेबल अश्योरेंस ले सके, किस बारे में रीजनेबल अश्योरेंस ले सके कि जो फर्म है वो कंप्लाई कर रही है अपनी professional, regulatory and legal requirements के साथ। प्रोफेशनल मतलब सीए हो, मतलब जो फर्म है वो सीए का काम कर रही है तो उसको आईसीएआई के सारे प्रोफेशंस वाले रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करने हैं। रेगुलेटरी मतलब क्या, अगर आप किसी क्लाइंट का ऑडिट कर रहे हो, सपोज इंश्योरेंस कंपनी का ऑडिट कर रहे हो तो इंश्योरेंस कंपनी का रेगुलेटर है आईआरडीएआई, तो उनके रिक्वायरमेंट्स को आप फुलफिल कर रहे हो। फिर अगर कोई लीगल रिक्वायरमेंट्स है तो उनको भी आप कंप्लाई कर रहे हो, फर्म कंप्लाई कर रही है। एंड दूसरा, अगर ये आप रिक्वायरमेंट्स को कंप्लाई कर रहे हो मतलब आप जो भी रिपोर्ट्स इशू करोगे वो अप्रोप्रिएट होंगे। अप्रोप्रिएट का मतलब क्या होता है, उस सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से वो रिपोर्ट सही होंगे, वैसे रिपोर्ट ही देने चाहिए थे उस सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से। तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव है as per SQC 1 and SA 220। एक बार हम अब इसको Concept Book से भी समझ लेते हैं, आपको याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये आपको पूछेंगे नहीं एग्जाम में। तो Concept Book से एक बार समझ लेते हैं। ये हमारी Concept Book, इसमें मैंने आपको कुछ शॉर्ट फॉर्म्स दिए हुए हैं। ये शॉर्ट फॉर्म्स हम बार बार यूज करेंगे, इसलिए मैंने इसकी लिस्ट बना के दे दी, आपको बहुत ज्यादा इसको देखने की जरूरत नहीं है। वो आपको जैसे मैं बोलता जाऊंगा ना वैसे वैसे आपको याद होता जाएगा, जैसे QCS is quality control system, ठीक है, यस सर। तो ये हमारा SQC 1 and SA 220 वाला चैप्टर चल रहा है। SQC 1 का मैंने आपको नाम पढ़ा दिया है, this is quality control for firms जो परफॉर्म करती है audit, review, other assurance and related service engagement. यहाँ पे SA 220 का नाम है quality control for audit of financial statements, जो ऑडिट परफॉर्म करती है।
ये सारे टाइप्स पे एंगेजमेंट पे लगता है, ये सिर्फ ऑडिट पे लगता है, ये पूरी फर्म पे लगता है, ये सिर्फ पर्टिकुलर ऑडिट एंगेजमेंट पे लगता है। दोनों का ऑब्जेक्टिव जो है वो सेम है। दोनों का ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमें एक ऐसा क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम बनाना है जो हमें रीजनेबल एश्योरेंस प्रोवाइड कर सके कि हम, कि फर्म अपनी पीआरएल रिक्वायरमेंट्स को कंप्लाई कर रही है। पीआरएल मतलब professional regulatory and legal requirements को कंप्लाई कर रही है, एंड जो भी रिपोर्ट्स हमने इशू किए हैं वो अप्रोप्रिएट हैं जिस सर्कमस्टेंसेस में हमने उसको इशू किया है वो, ठीक है। ये हमारा पूरा बेसिकली इंट्रोडक्शन था SQC 1 and SA 220 का। अब हम बात करते हैं कुछ एलिमेंट्स, कुछ एलिमेंट्स के बारे में, जिसमें हमारा पूरा चैप्टर जो है इन एलिमेंट्स के अराउंड ही घूमने वाला है। अब तो एलिमेंट्स की बात करेंगे, elements of quality control system. Quality control system के क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं, मतलब क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम में एग्जैक्टली क्या-क्या चीजें आती है। ये हमारा बोला गया है SQC 1 के बारे में, क्योंकि ये पूरे फर्म के LSS quality control system की बात कर रहा है। जब हम SA 220 में आते हैं ना, तो SA 220 में क्वालिटी की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है एंगेजमेंट पार्टनर की। अब सर एंगेजमेंट पार्टनर क्या होता है वो हमने बेसिक्स में डिस्कस किया हुआ है। तो एंगेजमेंट पार्टनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है क्वालिटी को मेंटेन करना अपने ऑडिट में। तो यहाँ पे हम बात करेंगे रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ एंगेजमेंट पार्टनर के बारे में, जिसको हम प्यार से बोलेंगे ईपी। तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ ईपी के बारे में हम बात करेंगे यहाँ पे। वैसे दोनों के जो एलिमेंट्स है यहाँ पे, जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है दोनों सेम ही है, ऑलमोस्ट सबका सेम ही है, बस यहाँ पे थोड़ा अलग-अलग दिया हुआ है। तो ये आपको ऐसे कोई, कोई ऐसे CA Final पे आपको क्वेश्चन नहीं पूछेगा कि भाई बताओ what are the elements of quality control system, what are the responsibilities of EP. आपको पूछेंगे इनमें से जो इनका डिस्क्रिप्शन है वहां से आपको क्वेश्चन पूछेंगे, इसलिए हम वहीं से डायरेक्टली एक एक करके मैं आपको सारे एलिमेंट्स बताता हूँ क्या क्या एलिमेंट्स है, और फिर हम उसको अच्छे से डिस्क्राइब भी करते हैं। तो हम चलते हैं अपने Handwritten Notes में। यहाँ पे सबसे पहला जो एलिमेंट है वो है leadership responsibility for quality within the firm. मतलब ये SQC 1 की बात कर रहा है क्योंकि फर्म की बात कर रहा है, एंड दूसरा लीडरशिप रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात कर रहा है। इसका मतलब क्या, फर्म के अंदर क्वालिटी मेंटेन करना ये लीडरशिप की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लीडरशिप का मतलब क्या हो गया, फर्म के लीडरशिप में आप बोल सकते हैं पार्टनर्स हो गए, जो हमारे मैनेजिंग पार्टनर हो गए, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है फर्म के अंदर क्वालिटी को मेंटेन करना, ठीक है। इसमें एक बात बोली गई है कि हमारा जो क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम है, क्यूसीएस है, that should override our business strategy. Business strategy का मतलब क्या होता है कि हम जो कमर्शियल कंसिडरेशंस लेते हैं, हम जो कमर्शियली डिसीजंस लेते हैं कि अच्छा ये क्लाइंट हमें ज्यादा पैसे दे रहा है ना, इसका ज्यादा पैसे वाला क्लाइंट एक्सेप्ट कर लेते हैं, हम इसमें रिसोर्सेस कम से कम यूज करेंगे, कॉस्ट कटिंग कर लेंगे, क्वालिटी का कोई फायदा नहीं है, हम अपने बिजनेस स्ट्रैटेजी को प्रमोट करेंगे, बिजनेस स्ट्रैटेजी को प्रायोरिटी देंगे, ऐसा फर्म सोच रही है। तो फर्म को ये नहीं करना है, उसको क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम पे ज्यादा ध्यान देना है। ओवरराइड का मतलब समझ लो प्रायोरिटी वाइज कि आपकी क्वालिटी सबसे ज्यादा प्रायोरिटी होनी चाहिए, सबसे पहली प्रायोरिटी आपका क्वालिटी होना चाहिए, फिर आपको बिजनेस स्ट्रेटेजी के ऊपर देखना है, फिर आपको कमर्शियल डिसीजंस, कमर्शियल कंसिडरेशंस पे जाना है। ये बात बोल रहा है ये, ठीक है। अब इसमें आपको जो क्वेश्चन आएगा ना, वो क्वेश्चन का एक लाइन होगा, कंसिडरेशंस टू अपहोल्ड क्वालिटी।
क्या लाइन होगा? ये हेडिंग होगा क्वेश्चन का, मतलब एक जो क्वेश्चन पूछेगा ना, कंसिडरेशंस टू अपहोल्ड क्वालिटी। अब जो आपके ऑडिट में जो मेन दिक्कत आती है ना लोगों की कि सर हमें क्वेश्चन समझ में ही नहीं आया, सर ये किस बारे में पूछ रहा था, मुझे आंसर तो पता था लेकिन मैं दूसरा आंसर लिख के आ गया और फिर मुझे मार्क्स ही नहीं मिले। ये बहुत बहुत सारे लोगों की ये दिक्कत होती है क्योंकि वो हेडिंग पे फोकस नहीं करते कि भाई वो हेडिंग क्या है, कौन सी लाइन आएगी तब मुझे ये सारे पॉइंट्स लिखने हैं। और मैं आपको उस हेडिंग पे बहुत ज्यादा फोकस करवाने वाला हूं। मैं आपको बार बार बताने वाला हूं कि भाई ये हेडिंग है, इससे क्वेश्चन आएगा तब आपको ये चार पॉइंट्स लिखने हैं, ताकि आपको चार पॉइंट्स भी याद हो जाए और वो क्वेश्चन भी याद हो जाए क्या क्वेश्चन आने वाला है। तो यहाँ पे क्वेश्चन आएगा आपका कंसिडरेशंस टू अपहोल्ड क्वालिटी। अब मुझे बताइए कि अगर हमें क्वालिटी को अपहोल्ड करना है, क्वालिटी को अपहोल्ड करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है? मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है क्वालिटी को अपहोल्ड करना। अब वो क्वालिटी को कैसे अपहोल्ड करता है, मतलब क्वालिटी को कैसे मेंटेन करते हैं? पॉलिसीज बना के। वो ऐसे एक एक को जाके नहीं बोलेंगे अरे क्वालिटी को कंट्रोल करो, क्वालिटी को कंट्रोल करो। वो पॉलिसीज बनाएंगे, उन पॉलिसीज को फॉलो करना है उनके एम्प्लॉयज को। तो मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्वालिटी को अपहोल्ड करना। वो कैसे करते हैं? पॉलिसीज बना के। पॉलिसीज बनाने के लिए आपको चाहिए होगी इंफॉर्मेशन, राइट? बिना इंफॉर्मेशन के आप पॉलिसीज नहीं बना सकते। तो वो इंफॉर्मेशन आपको ऑब्टेन करनी है, इंफॉर्मेशन अबाउट क्लाइंट। आपको इंफॉर्मेशन अबाउट क्लाइंट ऑब्टेन करनी पड़ेगी। अब क्लाइंट की इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करने के लिए आपको अपना कुछ एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे, अपने कुछ आदमियों को, अपने कुछ एम्प्लॉइज को क्लाइंट के पास भेजना पड़ेगा, उनसे इंक्वायरीज ये सब करनी पड़ेगी, ये सब हम डिस्कस करेंगे, उनसे सारी चीजें लेनी पड़ेगी, अपना एम्प्लॉइज का टाइम लगाना पड़ेगा, कॉस्ट लगाना पड़ेगा, ट्रेवलिंग एक्सपेंसेस लगेगा, ये सारे आपके रिसोर्सेज होते हैं। तो इन रिसोर्सेज को, सफिशिएंट रिसोर्सेज का यूज करते हुए आपको इंफॉर्मेशन लेनी पड़ेगी क्लाइंट के बारे में, जिससे आप बनाओगे पॉलिसीज, ताकि आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल कर पाओ, जो आप, जो कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्वालिटी को अपहोल्ड करना। ये आपके हो गए चार पॉइंट, चार पॉइंट के चार मार्क आपको मिल गए जेब में, खत्म। ऐसे क्वेश्चंस आएंगे आपके पास। आपको बस ये याद होना चाहिए कि हेडिंग क्या है, अंदर का तो आपको ऐसे लाइन वाइज याद हो ही जाएगा। और यही कीवर्ड्स है, इन्हीं कीवर्ड्स को आप अंडरलाइन कर लेना। यही हम एक बार Concept Book से भी डिस्कस कर लेते हैं। Concept Book में क्या बोला गया हमारे पास, ये एलिमेंट्स है सारे, ठीक है, ये हम एक एक करके नीचे डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला SQC 1 में चलते हैं। SQC 1 का पहला एलिमेंट है लीडरशिप रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है to maintain quality within the firm, और फर्म का जो क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम है वो ओवरराइड करना चाहिए उसकी बिजनेस स्ट्रेटेजी को, ठीक है। अब क्वेश्चन आएगा what are the considerations to uphold quality of the firm. उसमें आपको ये लिखना है कि फर्म असाइन करती है मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी को ताकि हमारा कमर्शियल कंसिडरेशंस ओवरराइड ना करे क्वालिटी को। इसका मतलब अगर हम उल्टा लिख दे तो quality should override commercial considerations, ठीक है। मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ये देखना कि commercial consideration should not override quality, और मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल करने के लिए वो बनाते हैं पॉलिसीज। पॉलिसीज क्यों बनाते हैं? टू डेमोन्स्ट्रेट कि फर्म ओवरराइडिंग कमिटमेंट है टू क्वालिटी, मतलब फर्म की कमिटमेंट टू क्वालिटी जो है वो ओवरराइडिंग है, वो सबको ओवरराइड करती है। हमारी सबसे बड़ी प्रायोरिटी है क्वालिटी को मेंटेन करना, क्वालिटी को कंट्रोल करना, इसके लिए हमें पॉलिसीज बनानी है। तो पॉलिसीज बनाने के लिए हमें क्या चाहिए होता है? इंफॉर्मेशन अबाउट क्लाइंट। तो बिफोर एक्सेप्टिंग एंगेजमेंट, एक्सेप्ट एंगेजमेंट को एक्सेप्ट करने से पहले हमें वाइटल इंफॉर्मेशन चाहिए होती है क्लाइंट के बारे में। अब क्या क्या इंफॉर्मेशन चाहिए होती है वो हम अच्छे से acceptance and continuance of client engagement वाले टॉपिक में करने वाले हैं। नीचे इसलिए मैंने एरो बना के रखा वो नीचे हम अच्छे से इसको डिस्कस करने वाले हैं। एंड इंफॉर्मेशन लेने के लिए हमें सफिशिएंट रिसोर्सेज डालने पड़ते हैं, असाइन करने पड़ते हैं। तो फर्म डिवोट करती है sufficient resources for development of QCS. QCS को डेवलप करने के लिए, बनाने के लिए हम सफिशिएंट रिसोर्सेज को असाइन करते हैं। तो ये आपका पूरे चार पॉइंट थे। अब इसके सामने मैंने हर एक टॉपिक के साथ उसका क्वेश्चन नंबर लिख कर लिख लिख दिया है कि हमें Question Bank से इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को करना है अब इस टॉपिक के बाद। तो अब हमें क्वेश्चन वन पे आते हैं हम सबसे पहले Question Bank में। तो इसमें मैंने क्या किया, आपका टॉपिक वाइज सारे क्वेश्चन जो है वो बाइफर्केट कर दिया, प्लस सीक्वेंस भी मैंने सेम रखी है जो हमारे कॉन्सेप्ट नोट्स में। तो अब एक और चीज मैंने को आंसर्स तो ठीक है, आंसर्स तो मैंने आपके यहाँ पे बोल्ड में कर दिया, आपके कीवर्ड सारे हाईलाइट कर दिए। मैंने क्वेश्चंस में भी जो आपके मेन पार्ट है क्वेश्चन का, जो एक मेन पार्ट अगर आप ये पार्ट समझ लेंगे, ये पार्ट पढ़ लेंगे तो भी आपको पूरा क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। वो पार्ट मैंने अंडरलाइन कर दिया, हाईलाइट कर दिया। आपको यही पार्ट अपने Question Bank में भी हाईलाइट करना है साथ ही साथ में। इससे होगा क्या, आपको Question Bank का अप्रोच कैसे रखना है मैं आपको बताता हूँ। आपको पहले अभी आपने ये सब कर लिया, सारे क्वेश्चंस कर लिया, अब जब रिवीजन करने बैठेंगे तब आपने पहले Handwritten Notes देखा, फिर आपने Concept Book देखा, फिर आप क्वेश्चंस पे आएंगे। अब क्वेश्चंस आप देखेंगे, क्वेश्चंस जब आप देखेंगे ना तब आपको सिर्फ ये वाला पार्ट जो हाईलाइटेड है वो पार्ट देखना है, और वो पार्ट देख के, वो पार्ट सोच के आपको याद करना है कि क्या आप इसका आंसर लिख पाते अगर ये क्वेश्चन आ जाता तो कि नहीं आता। आपने पहले सारे अपने Concept Book और Handwritten Notes पढ़ लिया, ऑब्वियसली आपको बस टॉपिक आइडेंटिफाई करना है कि ये क्वेश्चन कौन से टॉपिक का है, और वो टॉपिक तो ऑब्वियसली आप वहां से याद कर ही लेंगे Concept Book से। अगर आपको याद आ गया कि हाँ इसमें ये चीजें लिखनी थी तो आप इस क्वेश्चन को कट कर दीजिए, फिर आपको ये क्वेश्चन दोबारा देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आ गया तो भी आपको याद आ जाएगा कि इस, आपको इस टॉपिक के अंदर क्या लिखना था, इस क्वेश्चन के अंदर क्या लिखना था। लेकिन अगर आपको याद नहीं आ रहा है तो आपको इस क्वेश्चन को टिक करना है, और ये टिक क्वेश्चन अब आपको 1.5 मतलब बार बार रिवीजन के साथ आपको इनको फिल्टर आउट करने हैं टिक क्वेश्चंस को, और लास्ट में आपको बहुत कम क्वेश्चंस रखने हैं जो आप ऑडिट के 1.5 डेज में देखेंगे, क्योंकि ऑडिट के 1.5 डेज में क्वेश्चंस देखना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट टास्क हो जाता है, क्योंकि इतना बड़ा सब्जेक्ट है इसलिए। ठीक है, तो आपको क्वेश्चंस कम से कम रखने हैं जो टिक्ड वाले, आपको सारे क्वेश्चंस को हो सके तो कट ही करना है। और वो कट कैसे करेंगे, आपको पहले सिर्फ इतनी चीजें पढ़नी है, और 1.5 डेज में अगर कोई क्वेश्चन टिक है तो उसमें आपको सिर्फ इतनी चीजें पढ़नी है, और आंसर्स में जो हाईलाइटेड कीवर्ड्स है बस वो पढ़ना है, आपको बस पता लगना चाहिए कि क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है और क्या इसका आंसर है। ठीक है sir, I hope I am clear with this approach. अब हम शुरू करते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 1। मैं आपको क्वेश्चन पढ़ाऊंगा, साथ साथ में पढ़ाऊंगा, पूरा पढ़ाऊंगा, मैं सिर्फ ये हाईलाइटेड नहीं पढ़ाऊंगा, पूरा पढ़ाऊंगा, ताकि एज ए स्टूडेंट हम कैसे अप्रोच कर सकते हैं क्वेश्चन को, वो भी मैं आपको साथ साथ में बताता चलूंगा। यस सर, तो यहाँ पे बोल रहा है ABC and associate chartered accountant has a policy to accept the clients wherein the risk evaluation is conducted with respect to the company and the promoter. मतलब एक हमारा ABC and associates है, एक फर्म है जो एक्सेप्ट करती है क्लाइंट्स को बेस्ड ऑन रिस्क इवैल्यूएशन। वो रिस्क इवैल्यूएशन पहले करती है, कंपनी का भी करती है और प्रमोटर का भी करती है। एक्स वाई जेड लिमिटेड ने उनको अप्रोच किया, ठीक है, अप्रोच किया एक्स वाई जेड लिमिटेड ने एबीसी एंड एसोसिएट्स को। Promoter of XYZ Limited is a close associate and family friend of Mr. A, managing partner of ABC and Associates. इसका मतलब क्या है, जो कंपनी ने हमें अप्रोच किया है उसका जो प्रमोटर है वो हमारे मैनेजिंग पार्टनर का क्लोज फैमिली फ्रेंड है, ठीक है। XYZ Limited is in news in the previous year for certain inquiries from the regulatory authorities in relation to certain matters. मतलब उन, उस कंपनी के ऊपर कुछ कुछ इंक्वायरीज कर चल रही है रेगुलेटरी अथॉरिटीज के, मतलब कुछ तो सस्पिशियस ट्रांजैक्शंस किए हुए उन्होंने। The existing auditor of XYZ Limited has resigned and has created a casual vacancy. Existing auditor भी रिजाइन कर चुका है, उसने भी काम छोड़ दिया है। XYZ Limited is ready to offer 25% more than the existing fees and has approached ABC and Associates for appointment as auditor. XYZ Limited अब बोल रहा है कि भाई आप हमारे ऑडिटर बन जाओ, भले आप 25% ज्यादा फीस ले लेना, लेकिन प्लीज हमारे ऑडिटर बन जाओ, कोई हमारा ऑडिटर नहीं बन रहा है। और मिस्टर ए बोलता है, Mister A has a strong recommendation to the firm to accept the audit. Mister A बोल रहा है प्लीज प्लीज मैं रिकमेंड करता हूं आप इनका ऑडिट एक्सेप्ट कर लीजिए। आप तो प्लीज बोलेंगे ना, क्योंकि उनका प्रमोटर आपका गहरा मित्र है, जो गहरा फ्रेंड जो है। अब ये पूरा मैटर था। अब आप मुझे बताइए, what is your understanding of the functioning of the tone at the top of the firm ABC and Associates? कि भाई टॉप पे जो लोग बैठे हैं एबीसी एंड एसोसिएट्स में, मतलब ये जो बेसिकली इसकी बात करें मिस्टर ए की, इसकी फंक्शनिंग के बारे में आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है। एंड दूसरा देखा, ये मतलब आपको क्वेश्चन को समझना पड़ेगा, क्वेश्चन किस किस पार्ट में क्या क्या पूछ रहा है एग्जैक्टली। दूसरा, what are the considerations one should exercise to uphold quality of the firm. Uphold quality of the firm, यही जो हमने चार पॉइंट्स पहले पढ़े थे वही पॉइंट्स अब हमें लिखने हैं। तो आपको देखना है कि ये क्वेश्चन दो चीजें पूछ रहा है। सबसे पहला आपको बताना है टॉप ऑफ द फर्म के बारे में कि आपका क्या राय है, क्या अंडरस्टैंडिंग है, एंड दूसरा आपको uphold quality of the firm के बारे में बताना है। तो टॉप ऑफ द फर्म के बारे में हम ये बताएंगे कि हम ये बहुत गंदा काम कर रहे हैं, it reflects poorly regarding functioning at the top of the firm. क्यों, क्यों गंदा काम कर रहे हैं? क्योंकि इन्होंने जो अपने दोस्त है सिर्फ उनकी कंपनी का ऑडिट करने के लिए इन्होंने इतनी सस्पिशियस ट्रांजैक्शन वाली कंपनी का ऑडिट एक्सेप्ट करने का रिकमेंडेशन दिया है। मतलब टॉप ऑफ द फर्म जो है, मतलब जो आपके लोग बैठे हैं ऊपर, वो अच्छे से काम नहीं कर रहे, वो क्वालिटी कंट्रोल को फॉलो नहीं कर रहे हैं। अगर वो क्वालिटी कंट्रोल को फॉलो कर रहे होते तो वो इस क्लाइंट का एक्सेप्ट नहीं करते। क्यों? क्योंकि इस क्लाइंट में इंटीग्रिटी के इश्यूज हैं। इस क्लाइंट में, इस क्लाइंट का इंटीग्रिटी पे क्वेश्चन है। इंटीग्रिटी मतलब क्या? ऑनेस्टी। इस क्लाइंट पे ऑनेस्टी नहीं है, इस क्लाइंट, ये क्लाइंट ऑनेस्ट नहीं है। ये किस कैसे पता चला हमें कि भाई इन पे बहुत सारे सर्चेज हो गए, रेगुलेटर्स ने बहुत सारी इंक्वायरीज कर दी, इनके रेजिग्नेशन कर दिया प्रीवियस ऑडिटर ने। प्रीवियस ऑडिटर ने अगर रिजाइन कर दिया तो बहुत बड़ी बात होती है, हमें बहुत ज़्यादा बताना पड़ता है, बहुत रीजंस के साथ हमें पता होना चाहिए कि भाई क्यों रिजाइन किया। तो ये क्वेश्चन है इनकी इंटीग्रिटी पे, इसलिए हमें इनको एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए था। लेकिन मिस्टर ए बोल रहे हैं कि भाई फिर भी एक्सेप्ट कर लो, रिकमेंड कर रहे हैं, मतलब यहाँ पे tone of the top of the firm जो है वो गलत है, वो सही नहीं है।
यहाँ पे बिजनेस स्ट्रैटेजी जो है वो ओवरराइड कर रही है कमिटमेंट टू क्वालिटी को। कमिटमेंट टू क्वालिटी नहीं है, यहाँ पे बिजनेस स्ट्रैटेजी ओवरराइड कर रही है। हमने पूरा लिख दिया, ये आपका first part of the question का आंसर था। सेकंड पार्ट में अपहोल्ड क्वालिटी वाला वही चार पॉइंट्स है जो हमने अभी डिस्कस किए, ठीक है। अब इसमें एक बात ध्यान रखना कि आईसीएआई का ये सीक्वेंस है जो उन्होंने, मतलब सीक्वेंस जो पॉइंट्स है ना वो मैंने सीक्वेंस चेंज कर लिया अपने Concept Book में as per my memory technique. तो सीक्वेंस में आपको कोई ध्यान देने की जरूरत नहीं है, सीक्वेंस की वजह से आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। आईसीआई ने पहला पॉइंट ये लिखा है, आपने पहला पॉइंट ये बताया, सब कोई, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आपको बस कीवर्ड्स अंडरलाइन करने हैं अपने आंसर्स में, ठीक है। यस सर, वही चार पॉइंट्स यहाँ पे दिए हुए हैं। नेक्स्ट, अब हम नेक्स्ट चलते हैं हमारे बोर्ड नोट्स पे। तो बोर्ड नोट्स में हमारा नेक्स्ट टॉपिक है SA 220 के बारे में, जो बात करता है same leadership responsibility for quality on audit, कि ऑडिट पे जो क्वालिटी मेंटेन करनी है उसकी लीडरशिप की रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में बात करता है। और ऑडिट की जो लीडरशिप है उसका नाम होता है engagement partner EP. Engagement partner की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जिस भी ऑडिट पे वो एंगेजमेंट पार्टनर है वहां पे उसको क्वालिटी मेंटेन करनी है। ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? एंगेजमेंट पार्टनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अब अगर आप और अब अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन दिख जाए ऐसा कि यार है ना हमें एक्शंस ऑफ ईपी बताओ, एक्शंस ऑफ ईपी बताओ according to leadership responsibilities for quality on audit, SQC 1, SA 220, ऐसा करके कुछ भी क्वेश्चन मिल जाए एक्शंस ऑफ ईपी के रिलेटेड, तब आपको ये सारे पॉइंट्स लिखने हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये हेडिंग है एक्शंस ऑफ ईपी, कि एक्शंस ऑफ ईपी क्या एम्फसाइज करने चाहिए। एक्शंस ऑफ ईपी यहाँ पे मैं एम्फसाइज भी लिख देता हूँ। एक्शंस ऑफ ईपी क्या एम्फसाइज करने चाहिए, क्या एम्फसाइज करने चाहिए? सबसे पहला क्वालिटी इज एसेंशियल। एक्शन जो भी ईपी एक्शंस ले रहा है उसमें सबसे पहली चीज ये निकल के आनी चाहिए कि quality is essential, quality is necessary, quality हमारे लिए सबसे जरूरी चीज है। एंड दूसरा इंपॉर्टेंस ऑफ क्वालिटी, क्वालिटी हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यही दोनों सेम चीज ही बोल रहा है वैसे ये कि क्वालिटी एसेंशियल भी है और क्वालिटी इंपॉर्टेंट भी है। सर हम कब से quality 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 कर रहे हैं? सर क्वालिटी हमारे लिए इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि क्वालिटी हमें हेल्प करती है टू कंप्लाई, ताकि हम कंप्लाई कर सके बाहर वाली के साथ एंड अंदर वाली के साथ। अरे वाह सर क्या बात करी आपने, बाहर वाली और अंदर वाली। सर बाहर वाली का मतलब क्या है आपका? बाहर वाली का मतलब है हमारे पीआरएल रिक्वायरमेंट्स के साथ, professional regulatory and legal requirements के साथ। एंड अंदर वाली मतलब फर्म के खुद के जो क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम है उसके साथ हम कंप्लाई कर सके, ये हमारा इंपॉर्टेंस है क्वालिटी का। अब देखो अंदर वाली के साथ कंप्लाई नहीं किया ना, अंदर जो अपने अंदर वाली होती है उसके साथ कंप्लाई नहीं किया तो ठीक है सेटलमेंट करके हम निकाल लेते हैं, लेकिन बाहर वाले के साथ कंप्लाई नहीं किया ना बहुत सारी दिक्कत आ जाती है। इसलिए हमने अपने टीम मेंबर्स को बोल के रखा है कि अगर आपको नॉन कंप्लायंस मिले पीआरएल रिक्वायरमेंट्स के साथ तो आप रेज कर देना अपने कंसर्न्स विदाउट फियर। मतलब आप हमें बता देना कि भाई हमारी फर्म कंप्लाई नहीं कर रही पीआरएल रिक्वायरमेंट से, बिना डरे। ऐसा मत सोचना कि हम आपको डांटने लग जाए, हमको नौकरी से निकाल देंगे, आपने कैसे ऐसे हाईलाइट कर दिया। बिना डरे आप रेज कर लेना अपने कंसर्न्स को। अब अगर हम बाहर वाली के साथ कंप्लाई कर रहे हैं, अंदर वाली के साथ कंप्लाई कर रहे हैं, मतलब हमारी जो रिपोर्ट्स होगी वो अप्रोप्रिएट होगी इन द सर्कमस्टेंसेस। उस सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से जो रिपोर्ट इशू होनी चाहिए थी वैसी रिपोर्ट हम इशू करेंगे। ये हमारे कुछ पॉइंट्स थे जो हमें लिखने हैं जब हमारे एक्शंस ऑफ ईपी एम्फेसाइज के ऊपर कोई क्वेश्चन आ जाए एज पर SA 220।
एक बार अपने इसको कॉन्सेप्ट नोट से भी डिस्कस कर लेते हैं। कॉन्सेप्ट नोट्स में leadership responsibility for quality on audit, leadership responsibility of EP ये बोलता है कि ईपी की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है क्वालिटी ऑन ईच ऑडिट, और एक्शंस ऑफ ईपी ये बताना चाहिए शल एम्फसाइज, क्या एम्फसाइज करना चाहिए कि quality is essential in performing audit engagements, quality essential है। एंड दूसरा importance of audit quality, importance of audit quality क्या है, क्यों है इंपॉर्टेंट, ताकि हम कंप्लाई कर सके पीआरएल रिक्वायरमेंट के साथ। दूसरा complying with firms quality control system. तीसरा अगर हम कंप्लाई नहीं कर पाए पीआरएल रिक्वायरमेंट्स के साथ तो हमारे एंगेजमेंट टीम की एबिलिटी टू रेज कंसर्न्स, कि वो रेज कर सके concerns without fear of reprisals. Reprisals का मतलब क्या होता है, पनिशमेंट, बिना कोई पनिशमेंट के डर से वो रेज कर सके कंसर्न्स को। मतलब ऐसा नहीं पनिशमेंट के दौरान पे ऐसा नहीं सोचा अरे यार मुझे तो नौकरी से निकाल देंगे अगर मैंने कंसर्न रेज कर दिया, ऐसा मत सोचना आप, आप कंसर्न रेज कर सकते हो, ठीक है। एंड चौथा, अगर हमने ये सारी चीजें कर ली, अगर हमने इनके साथ कंप्लाई कर लिया, मतलब जो भी हम ऑडिट रिपोर्ट इशू करेंगे वो अप्रोप्रिएट होंगे in circumstances, issuing auditors report that are appropriate in circumstances, ठीक है सर, यस सर। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, जो हमारा नेक्स्ट एलिमेंट वो है हमारा एथिकल रिक्वायरमेंट्स। एथिकल रिक्वायरमेंट्स हमारी सबसे बड़ी एथिकल रिक्वायरमेंट होती है इंडिपेंडेंस मेंटेन करना। अगर हम इंडिपेंडेंट नहीं है तो ऑडिट का कोई मतलब नहीं है, ऑडिट रिव्यू अश्योरेंस इन सबका कोई मतलब नहीं है अगर हम इंडिपेंडेंट नहीं है तो। इसलिए हमें इंडिपेंडेंस मेंटेन करना है, ये हमारी बेसिक रिक्वायरमेंट है। तो अगर आपको इसके अराउंड कोई भी क्वेश्चन आ जाए जिसमें आपको एथिकल रिक्वायरमेंट्स करके कुछ भी मेंशन हो, SQC 1 SA 220 mention हो, इंडिपेंडेंस ऐसा कुछ मेंशन हो, तब आपको ये पॉइंट्स लिखने हैं, तब आपको ये पॉइंट्स याद करने हैं उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए। क्या है सबसे पहला, सबसे पहला आपकी जो बेसिक रिक्वायरमेंट है इंडिपेंडेंस, वो आपको तो पता है as an engagement partner, as a firm का आप मैनेजिंग पार्टनर, आपको पता है, लेकिन आपको अपने लोगों को भी तो बतानी पड़ेगी ना, अपनी टीम को भी बतानी पड़ेगी। तो आपको कब सबसे पहला कम्युनिकेट करना है to all your personnel. Personnel मतलब जो आपके बंदे काम करते हैं आपके फर्म में, या फिर जो भी कंपनी के पर्सनल होते हैं, जो भी human resources basically you can say. तो आपको कम्युनिकेट करना है अपने सारे पर्सनल को इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट्स के बारे में कि आपकी ये ये एथिकल रिक्वायरमेंट्स है। अब इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट्स अगर कंप्लाई नहीं हो रही, मतलब इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट्स में अगर कुछ थ्रेट है, थ्रेट जो मैंने आपको ऊपर समझाया था, अगर कोई थ्रेट है तो आपको आइडेंटिफाई करना है और उसको इवेल्युएट करना है। आइडेंटिफाई करना है कोई थ्रेट है कि नहीं है, और उसको इवेल्युएट करना है कि देखना है हाँ भाई सारे थ्रेट अच्छे हैं, मतलब वो थ्रेट कितना लेवल पे है, मतलब बहुत लेवल पे थ्रेट है जो हमारे इंडिपेंडेंस पे ही खतरा आ रहा है, तब हमें उसका कुछ करना पड़ेगा। अगर हमें कोई थ्रेट मिलता है तो अब हमें उस थ्रेट को एलिमिनेट करना है, मतलब उस थ्रेट को हटाना है। जैसे मैंने आपको सेफगार्ड बताया था, वैसे आपको उस थ्रेट को हटाना है, मतलब आप किसी एंगेजमेंट पार्टनर को ही रोटेट कर दो, ऑडिटर को ही रोटेट कर दो। दूसरा, अगर एलिमिनेट नहीं कर सकते उस थ्रेट को तो रिड्यूस कर दो थ्रू अप्लाइंग सेफगार्ड, मतलब रिड्यूस भी कर सकते हैं हम थ्रेट को। अगर रिड्यूस भी नहीं कर सकते, मतलब वो थ्रेट का आप कुछ भी नहीं कर पा रहे और वो थ्रेट है आपकी इंडिपेंडेंस पे, तब आपको विड्रॉ करना भी पड़ सकता है। विड्रॉ मैंने आपको बेसिक में बताया था, विड्रॉ का मतलब होता है रिजाइन, तब आपको रिजाइन भी करना पड़ सकता है एज एन ऑडिटर।
अब जो भी आपने जो भी एक्शन लिया, जो भी आपके थ्रेट्स थे, वो जो भी इंडिपेंडेंस के ब्रीचेस थे वो आपको नोटिफाई करने हैं अपने फर्म को। नोटिफाई करने मतलब क्या, अपने फर्म को बताने हैं कि भाई ये ये इंडिपेंडेंस ब्रीचेस थे, ये ये मैंने एक्शंस लिए, ठीक है। ये सारी चीज आपको लिखनी है जब आपका एथिकल रिक्वायरमेंट्स के अराउंड कोई क्वेश्चन आ जाए। एक बार अपने कॉन्सेप्ट नोट से भी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला, जब भी एथिकल रिक्वायरमेंट्स का क्वेश्चन आएगा, हमें ये पता है कि भाई इंडिपेंडेंस जो है वो हमारी बेसिक रिक्वायरमेंट्स है एंड क्या पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स होनी चाहिए हमारे फर्म में। सबसे पहला हमें ये कम्युनिकेट करना है अपने सारे पर्सनल को, communicate it independent requirements to its personnel. हमारे इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट्स हमें पर्सनल को कम्युनिकेट करना है। फिर हमें दूसरा ये देखना है अगर कोई इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट्स पे कोई थ्रेट है या नहीं है, हमें आइडेंटिफाई करना है एंड इवेल्युएट करना है उन सर्कमस्टेंसेस एंड रिलेशनशिप्स को जो थ्रेट्स क्रिएट करती है टू इंडिपेंडेंस। अब इन आइडेंटिफाई एंड इवेल्युएट करने के बाद हमें एक्शंस लेना है टू एलिमिनेट, रिड्यूस या फिर विड्रॉ। मतलब take appropriate action to eliminate those threats या फिर reduce them to an acceptable level. मतलब इस लेवल तक रिड्यूस कर लो जिसको आप एक्सेप्ट कर सकते हो, जो आपके लिए एक्सेप्टेबल है कि हाँ चलो इतना लो लेवल ऑफ थ्रेट है मेरा तो इसको मैं एक्सेप्ट कर सकता हूँ, तो उतने लेवल तक आप उसको रिड्यूस कर दो बाय अप्लाइंग सेफगार्ड्स। कैसे रिड्यूस करोगे आप? सेफगार्ड्स अप्लाई करके। अगर अप्रोप्रिएट लग रहा है, अगर आपको लग रहा है नहीं नहीं हम इसको कुछ भी नहीं कर सकते, हम रिड्यूस भी नहीं करते, एलिमिनेट भी नहीं कर सकते, तो अगर आपको अप्रोप्रिएट लग रहा है तो विड्रॉ भी कर सकते हो आप एंगेजमेंट से, ठीक है। और ये जो सारी चीजें की हैं, ये जो सारे हमारे इंडिपेंडेंस ब्रीचेस है, इसको आपको प्रॉम्प्टली नोटिफाई करना है फर्म को ताकि वो भी अप्रोप्रिएट एक्शन ले पाए। आपने खुद से एक्शन ले लिया, आप फर्म को भी नोटिफाई कर दो कि वो भी एक्शन ले पाए, ठीक है। एक और चीज इसमें बात करते हैं, इसमें एक और चीज आती है कि आपको एटलीस्ट एटलीस्ट आपको एनुअली रिटर्न कंफर्मेशन लेना है अपने पर्सनल से कि वो इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट्स को फॉलो कर रहे हैं। मतलब आपको रिटर्न में उससे लिख के लेना है, क्योंकि हमें क्या इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट्स याद थोड़ी रहती है। एक बार अगर किसी ने बता दिया, हमको कल की बातें याद नहीं रहती, हमें एक साल पहले की बात कैसे याद रहेगी। तो हमें एनुअली उनसे रिटर्न कंफर्मेशन लेना है सारे पर्सनल से कि वो इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर रहे हैं। ये आपका एमसीक्यू वाला पॉइंट है। अब एक और बात समझिए, एक और चीज मैंने आपके लिए कर दी है कि जितने भी एमसीक्यू बुकलेट जो मैंने आपको प्रोवाइड करे 300 पेजेस के, उसमें जितने भी एमसीक्यूज है, जितने भी केस सिनेरियोज है, वो मैं पर्टिकुलर उस टॉपिक के केस सिनेरियो एमसीक्यूज में यहाँ पे ही आपके लिए मार्क कर रहा हूँ कि ये पर्टिकुलर पॉइंट आपके एमसीक्यू में पूछा जा चुका है, तो आपसे वापस पूछा जा सकता है। वो सारी चीजें मैं यहाँ पे आपके लिए एग्जाम्पल्स के तौर पर भी लिख के लाया हूँ। अगर आप नीचे जाएंगे, नीचे मैं आपको बताऊंगा, मैंने एमसीक्यूज के एग्जाम्पल तौर पर भी मैं आपको लिख के लाया हूँ ताकि आपके एमसीक्यू बुकलेट भी यहीं पे कवर हो जाए, ताकि आपको एमसीक्यू के लिए और कोई चीज सोचनी ना पड़े और कोई चीज देखनी ना पड़े, ठीक है। यस सर। एक बात करी थी हमने फेमिलियरिटी थ्रेट की, तो यहाँ पे फेमिलियरिटी थ्रेट का भी जिक्र होता है। ये बोलता है कि फेमिलियरिटी थ्रेट कब होता है, जब सेम इंसान सेम क्लाइंट के साथ काम कर रहा है for long period of time, ठीक है। इसका अगर आपको सेफगार्ड चाहिए, इसके सेफगार्ड में या तो आप रोटेट कर लो, ऑडिटर का रोटेशन कर दो, या फिर आप ईक्यूसीआर अपॉइंट कर दो। क्या कर दो, या तो रोटेट कर दो, मतलब किसी और ऑडिटर को ले आओ, या फिर अगर आपको सेम ही ऑडिटर रखना है तो आप ईक्यूसीआर अपॉइंट कर दो। ईक्यूसीआर अपॉइंट करने से क्या होगा सर, उस एंगेजमेंट की क्वालिटी कंट्रोल को हम रिव्यू कर पाएंगे। हमें एक ऐसा बंदा मिलेगा जो उसकी क्वालिटी कंट्रोल को रिव्यू करेगा इंडिपेंडेंटली, ऑब्जेक्टिवली। ऑब्जेक्टिवली का मतलब होता है इंडिपेंडेंटली उसको रिव्यू करेगा, तो हमें पता चलेगा कि हाँ एक्चुअली में क्वालिटी कंट्रोल हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है।
ठीक है। और लिस्टेड एंटिटी के केस में मैं आपको बता देता हूं, ये फैमिलियरिटी थ्रेट के बारे में बोला गया है कि लिस्टेड एंटिटी के केस में आपको एंगेजमेंट पार्टनर को रोटेट करना ही पड़ेगा विद इन सेवन ईयर्स, मतलब मैक्सिमम सेवन ईयर्स तक ही आप एंगेजमेंट पार्टनर रह सकते हैं लिस्टेड एंटिटी के केस में। ये भी आपका एमसीक्यू का पॉइंट है, ये ध्यान से सुन लीजिएगा। सिर्फ लिस्टेड एंटिटी के केस में बात कर रहा हूं और वो भी एंगेजमेंट पार्टनर की बात कर रहा हूं, वो भी मैक्सिमम सेवन ईयर्स तक रह सकता है, उससे ज्यादा आप एंगेजमेंट पार्टनर नहीं रह सकते एक किसी पर्टिकुलर क्लाइंट के, फिर उसके बाद आपको चेंज करना ही पड़ेगा। ये जो पर्टिकुलर लिमिट है वो सोल प्रोप्राइटर पे एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि लिस्टेड एंटिटी के केस में सोल प्रोप्राइटर को विद इन फाइव ईयर्स रोटेट करना पड़ता है। ठीक है, आपको अगर याद आ रहा हो फाइव इयर्स फॉर, अ, अपना proprietorship and five five into two terms for firm. तो फर्म में आप दस साल तक रह सकते हो, वो फर्म पूरी दस साल तक ऑडिटर रह सकती है, लेकिन एक एंगेजमेंट पार्टनर सिर्फ सात साल तक रह सकता है, उसके बाद तीन साल के लिए दूसरा कोई एंगेजमेंट पार्टनर आएगा। ये मैक्सिमम लिमिट है, मिनिमम लिमिट नहीं है, मतलब एक साल के लिए एक एंगेजमेंट पार्टनर, दूसरा के दूसरे साल के लिए दूसरा एंगेजमेंट पार्टनर, ऐसे भी कर सकते हैं। ठीक है, और सोल प्रोप्राइटर में ये लिमिट एप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि उनके लिए पांच, पांच ईयर की लिमिट एप्लीकेबल है, उनके लिए हम लिमिट क्यों बढ़ाएं बेफालतू में। ठीक है, तो अब हम डिस्कस करते हैं हमारे कॉन्सेप्ट नोट से वापस ये जो चीजें हमने पढ़ी। एटलीस्ट एनुअली आपको अपने फर्म से रिटर्न कम्युनिकेशन लेना अपने सारे पर्सनल से कि भाई वो कंप्लाई कर रहे हैं उनकी policies and procedures regarding independence. ठीक है, नोट्स में इन्होंने बोला है कि भाई फैमिलियरिटी थ्रेट्स का मतलब क्या होता है, जब हम सेम पर्सनल को यूज करते हैं फॉर प्रोलॉन्ग्ड पीरियड, मतलब बहुत बड़े पीरियड के लिए अगर हम सेम पर्सनल को यूज कर रहे हैं, सेम ऑडिटर को यूज कर रहे हैं, सेम क्लाइंट के साथ यूज कर रहे हैं, तो वहां पे फैमिलियरिटी थ्रेट आ जाता है। इसको हटाने के लिए, इसके सेफगार्ड के लिए आपके पास होता है या तो आप रोटेट कर लो उस ऑडिटर को या फिर आप ईक्यूसीआर ले आओ। अब रोटेशन के लिए इन्होंने मैंडेटरी रिक्वायरमेंट बता दी कि लिस्टेड एंटिटी के केस में ईपी को रोटेट होना ही पड़ेगा इन एटलीस्ट सेवन ईयर्स, और ये रिक्वायरमेंट आपके सोल प्रोप्राइटर के केस में नहीं है क्योंकि वहां पे फाइव ईयर्स का लिमिट लगता है। इसके बाद हमें करना है क्वेश्चन नंबर टू फ्रॉम हमारा Question Bank. अब क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं हमारे Question Bank में क्या बोल रहा है। ये बोल रहा है कि SS Limited is a company listed in India, एक लिस्टेड एंटिटी है। The company has appointed Messrs Z and Company as auditors, उन्होंने ऑडिटर अपॉइंट किया हुआ है। Mister Q, a CA has recently joined the firm and has been appointed as engagement partner for the first time. Mister Q को पहली बार एंगेजमेंट पार्टनर बनाया गया उसकी फर्म का, ठीक है, अभी ज्वाइन किया, उसको एंगेजमेंट पार्टनर बना भी दिया। He understand that it is necessary to ensure the compliance of independence for audit team as per the standard audit practices. उसको पता है कि भाई हमें इंडिपेंडेंस मेंटेन करनी पड़ती है। But he could not find as such any policies and procedures available with the firm in documented form. उसको कोई पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स नहीं मिले डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में जो बोले कि आपको इंडिपेंडेंस मेंटेन करनी है अपनी फर्म में। Why do you think that the firm should have policies and procedures to ensure independence of the firm in every assignment? आपको क्यों लगता है कि हमें पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स मेंटेन करने चाहिए इंडिपेंडेंस से related? And how does an engagement partner ensure that the compliance of independence, मतलब एंगेजमेंट पार्टनर कैसे इंडिपेंडेंस की कंप्लायंस को चेक करता है? तो मैंने आपको बताया था कि इंडिपेंडेंस, एथिकल रिक्वायरमेंट्स, इन सबसे रिलेटेड आपको कोई टॉपिक मिल जाए और SQC 1 SA 220 उसमें दिख जाए तो आपको ये सारे पॉइंट्स लिखने हैं जो मैंने आपको अभी बताए थे एथिकल रिक्वायरमेंट्स वाले।
तो यहाँ पे वही मेंटेन बोला हुआ है, ये आपको मेंटेन करनी है इंडिपेंडेंस, आपको कम्युनिकेट करनी है इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट्स अपने सारे पर्सनल के साथ, आपको आइडेंटिफाई करना है, इवेल्युएट करना है, आपको अप्रोप्रिएट एक्शन लेना है, आपको रिड्यूस करना है, विड्रॉ करना है, ये सारी चीजें जो अभी मैंने पढ़ी है वही सारा यहाँ पे आंसर है। एक यहाँ पे इन्होंने आंसर दे दिया SQC 1 के हिसाब से और वही आंसर दे दिया इन्होंने SA 220 के हिसाब से, वही चीज जो हमने पढ़ी थी, मतलब वही सेम पॉइंट्स दोनों में रिपीटेड है, इसलिए मैंने आपको एक ही पॉइंट में वो सारा सब कुछ कवर कर लिया, मैंने अलग अलग करके नहीं बताया। तो ऐसे आपको आंसर लिखना है। एक SQC 1 का आंसर हो गया, यहाँ पे SQC 1 है और यहाँ पे SA 220 है, ये उसका आंसर हो गया। ठीक है सर, यस सर, सेम चीज है। अब आप देखेंगे सर इतने बड़े बड़े आंसर, इतने बड़े बड़े इन्होंने एक पॉइंट को यहाँ पे इन्होंने दो लाइन में लिखा है। सर आपका जो एक पॉइंट है ऑब्टेन रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन वाला, वो तो आपका एक ही लाइन में हो रहा है, तो सर ऐसे फिर मार्क्स तो नहीं कटेंगे ना? बिल्कुल नहीं कटेंगे। पहली बात तो ये, मैं पहली बात तो आपको ये बताता हूँ कि अगर सपोज यहाँ पे जैसे भी मैं आपको बताऊँ, यहाँ पे तीन लाइन है, ये चार लाइन है, अगर ये चार लाइन में आपको लिख के भी दे दूँ Concept Book में तो आप वो चार लाइन पढ़ेंगे ही नहीं, अगर पढ़ेंगे तो आपको याद नहीं रहेगी। तो इसलिए मैंने सिर्फ उतना रेलेवेंट कंटेंट आपको लिख के दिया है जितना आप पढ़ भी सकते हैं, जितना आप याद भी रख सकते हैं, और जितना आप लिखेंगे तो आपको पूरे मार्क्स मिल भी जाएंगे, क्योंकि उसमें मैंने सारे कीवर्ड्स रखे हैं और उन कीवर्ड्स को हाईलाइट भी कर दिया है कि आपको भी यही कीवर्ड्स हाईलाइट करने हैं, इससे ज्यादा कीवर्ड्स हाईलाइट करने नहीं है, इससे कम भी नहीं करने, इतने ही कीवर्ड्स हाईलाइट करने, इतने कीवर्ड्स हाईलाइट कर लो, आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। ये मेरी गारंटी है आपको। तो ये आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए सर इसमें इतने बड़े बड़े पॉइंट्स लिखे आपने, इतने बड़े बड़े पॉइंट्स Concept Book में नहीं लिखे, अगर मैं लिख भी देता तो भी आप वो नहीं पढ़ते और तो भी आप वो याद नहीं करते, क्योंकि आपसे याद होता ही नहीं भाई इतना सारा याद करने के लिए। अब एक एक लाइन में तीन चार पॉइंट है, तीन चार लाइन के एक, एक पॉइंट है, तो वो पूरा याद नहीं कर, नहीं कर सकते हम लोग। ठीक है, yes sir, I hope you are getting this thing. आपको बस क्या करना है, आपको मुझ पर कॉन्फिडेंस रखना है, आपको मुझ पर ट्रस्ट रखना है कि अगर मैं कोई चीज बता रहा हूं तो वो चीज सही है। अगर आप ये ट्रस्ट रखेंगे तो believe me audit will be an easy subject to you. ठीक है सर, यस सर। नेक्स्ट हम चलो नेक्स्ट टॉपिक पे जाते हैं हम लोग। नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं। हमारा जो नया टॉपिक है acceptance and continuance of client relationship. ये जो हमने ऊपर समझा था एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूएंस के बारे में क्या होता है, वहां उसकी बात करें। अब आप एक्सेप्ट करने जा रहे हैं, आप या तो कंटिन्यू करने जा रहे हैं क्लाइंट, क्लाइंट रिलेशनशिप को, तो उससे पहले आपको कुछ इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करनी पड़ती है about client. About client, client के बारे में आपको कुछ इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करनी पड़ती है। ऐसा करके आपको कुछ क्वेश्चन आएगा कि क्या इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करनी पड़ती है, या फिर acceptance and continuance client relationship SQC 1 SA 220, ऐसा करके कुछ क्वेश्चन आएगा आपके पास। सबसे पहली चीज, यहाँ पे हमें सिर्फ एक इंफॉर्मेशन क्लाइंट के बारे में ऑब्टेन करनी है, बल्कि फर्म के बारे में हमें दो इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करनी है। मतलब क्वेश्चन में एक ट्विस्ट है, वो बोलेगा आपको कि आपको क्या इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करनी है क्लाइंट के बारे में बताओ, लेकिन आपको ध्यान आना चाहिए कि क्लाइंट के बारे में तो हमें एक ही इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करनी है, बाकी फर्म के बारे में मतलब हमारे बारे में हमें दो इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करनी है। क्लाइंट के बारे में हमें एक इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करनी है उसकी इंटीग्रिटी के बारे में। इंटीग्रिटी मतलब ऑनेस्टी के बारे में कि क्लाइंट कितना ऑनेस्ट है, जो वो बोलता है क्या वो करता है, और क्या वो सारी रिक्वायरमेंट्स, क्या वो सारे एथिकल्स, मतलब जो भी लॉज एंड रेगुलेशंस होते हैं उसके बिजनेस के, क्या वो फॉलो करता है या फिर नहीं करता है। तो उसकी इंटीग्रिटी, क्लाइंट की इंटीग्रिटी के बारे में इंफॉर्मेशन लेनी है, एंड फर्म के बारे में क्या इंफॉर्मेशन, खुद के बारे में क्या इंफॉर्मेशन लेनी है कि क्या हम कॉम्पिटेंट हैं, क्या हमारे पास कॉम्पिटेंस है, क्या हमारे पास इतना टाइम है, क्या हमारे पास इतने रिसोर्सेज है कि हम उसका ऑडिट या फिर जो भी सर्विसेज हम प्रोवाइड करने वाले हैं वो सर्विसेज प्रोवाइड कर पाए, क्या हम कॉम्पिटेंट है वो सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए। एंड दूसरा, क्या हम, हम एथिकल रिक्वायरमेंट्स को कंप्लाई करते हैं या फिर नहीं करते हैं। जो हमारी इंडिपेंडेंस है, एथिकल रिक्वायरमेंट्स में मेन बेसिक रिक्वायरमेंट है इंडिपेंडेंस, क्या हम इंडिपेंडेंट है इस क्लाइंट से रिलेटेड, क्या हम ऑडिट कर रहे हैं तो क्या हम इंडिपेंडेंट है इस क्लाइंट से रिलेटेड कि नहीं है। तो हमें ये दो फर्म के बारे में चेक करना है। अब तीसरी चीज जो आपका सिर्फ और सिर्फ SA 220 में दिया हुआ है, सिर्फ SA 220 में आपकी ये चौथी पॉइंट दिया हुआ है, वो बोल रहा है कि अगर कंटिन्यूएंस की बात करें तो उस कंटिन्यूएंस में अगर पहले कभी, पहले जो हमने हमारा जो रिलेशनशिप था क्लाइंट के साथ, उस रिलेशनशिप में फर्म और क्लाइंट के रिलेशनशिप में क्या पहले कोई सिग्निफिकेंट मैटर हुआ था, उसको भी हमें कंसिडर करना है। मतलब पहले कोई हमने सिग्निफिकेंट मैटर का मतलब क्या हो गया, कुछ भी आपने फाइंडिंग्स की होगी, जो भी आपने प्रोसीजर्स किए होंगे, उससे आपको बहुत कुछ बड़ी चीज पता चली क्लाइंट के बारे में, कुछ सिग्निफिकेंटली बड़ी चीज पता चली, उसको हम बोलते हैं सिग्निफिकेंट मैटर्स। बहुत लेमन लैंग्वेज में मैंने आपको समझाया, ठीक है, उससे ज्यादा आपको समझने की जरूरत भी नहीं है। तो कुछ बड़ी चीज अगर आपको पता चली पिछले ऑडिट में, पिछले क्लाइंट रिलेशनशिप में, वो भी आपको कंसिडर करनी है while continuance of the client relationship. और ये आपका दिया हुआ है SA 220 में, क्योंकि पर्टिकुलर ऑडिट एंगेजमेंट की बात कर रहा है इसलिए SA 220 में दिया हुआ है, ठीक है। और ये आपका एमसीक्यू में भी आया हुआ है, ये पर्टिकुलर, मतलब उन्होंने पूछा था कि भाई एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूएंस करते टाइम एज पर SA 220 आपको कौन-कौन से चार प्रोसीजर्स ध्यान में देने पड़ते हैं, वो कुछ अलग-अलग ऑप्शन दिए थे और बोला था बताओ कौन-कौन से प्रोसीजर लगते हैं, तो ये आपका एमसीक्यू में भी आया हुआ है, ठीक है। एक और चीज, अगर हम ये सारी चीजें कर रहे हैं और हमें पता चलता है कि भाई क्लाइंट इंटीग्रिटी नहीं है, हमारे पास कॉम्पिटेंस नहीं है, हमारे पास हम इंडिपेंडेंस नहीं है, हम बहुत सिग्निफिकेंट मैटर्स मिले थे जिसकी वजह से हमें क्लाइंट को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए या फिर कंटिन्यू नहीं करना चाहिए, और फिर भी हम अगर क्लाइंट को एक्सेप्ट कर रहे हैं या फिर क्लाइंट को कंटिन्यू कर रहे हैं तो हमें रीजंस डॉक्यूमेंट करने पड़ेंगे कि कैसे हमने इस इश्यू को रिजॉल्व किया, कौन-कौन से इशू हमें मिले और कैसे हमने इस इशू को रिजॉल्व किया, कैसे इस इशू को कंसिडर किया अगर हम उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं तो। ये आपको डॉक्यूमेंट करना पड़ेगा। इसका एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपके जस्ट रिसेंटली May'24 एग्जाम में आया हुआ है, वही क्वेश्चन हम अभी थोड़ी देर में करने वाले हैं। एक बार आप Concept Book से देख लेते हैं Concept Book में क्या लिखा हुआ है इसका। Concept Book बोल रहा है acceptance and continuance of client relationships and specific engagements. Before accepting the engagement या फिर before continuing the client relationship, firm should acquire vital information about the client. Vital information में क्या क्या आएगा? सबसे पहला आपको इंटीग्रिटी चेक करनी है क्लाइंट के बारे में, दूसरा खुद की कॉम्पिटेंस चेक करनी है। कॉम्पिटेंस में क्या क्या आता है? कॉम्पिटेंस में आपका आता है कैपेबिलिटी, कि क्या आप कैपेबल हो क्लाइंट का सर्विस देने के लिए, क्लाइंट का ऑडिट करने के लिए या फिर नहीं। आपके पास टाइम है, आपके पास रिसोर्सेज है टू परफॉर्म द एंगेजमेंट। फिर आपको दूसरी खुद की चीज चेक करनी है, कंप्लायंस विद एथिकल रिक्वायरमेंट्स, क्या आप इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट्स के साथ कंप्लाई कर सकते हो या फिर नहीं कर सकते हो। और SQC 1 में स्पेसिफिक, सॉरी, SA 220 में एक स्पेसिफिक पॉइंट दिया हुआ है कि सिग्निफिकेंट मैटर्स जो भी करंट या फिर प्रीवियस ऑडिट एंगेजमेंट में अराइज हुए थे वो मैटर्स को भी आपको कंसिडर करना है, ठीक है। और अगर आपको कोई भी इश्यूज मिलते हैं इन चारों पॉइंट से रिलेटेड, कोई भी इशू मिलते हैं एंड आप फिर भी डिसाइड करते हो कि आपको रिलेशनशिप को एक्सेप्ट करना है, तो आपको डॉक्यूमेंट करना है कि आपने इस इशू को कैसे रिजॉल्व किया। मतलब आप इशू, इन इश्यूज को अंदर, नजरअंदाज नहीं कर सकते, इग्नोर नहीं कर सकते।
ठीक है सर, यस सर। अब हम बात करते हैं हमारे क्वेश्चंस पे, जो हमारा क्वेश्चन नंबर 3 है, जो हमारा May'24 में आया हुआ क्वेश्चन है, लेटेस्ट, आपका लेटेस्ट क्वेश्चन है ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन May'24 का, उस क्वेश्चन की हम लोग अभी बात करने वाले हैं। तो ये क्वेश्चन बोल रहा है हमारा, ये हमारा टॉपिक लिखा हुआ है मैंने आपके लिए, क्वेश्चन नंबर 3 है हमारा। PQR Associates are the statutory auditors of a large unlisted company which is engaged in manufacturing of auto components. ठीक है, हम ऑडिटर है इस अनलिस्टेड कंपनी के। Subsequent to the reappointment of auditors in AGM, the company shared the appointment letter with PQR Associates seeking acknowledgement and acceptance letter. उन्होंने हमको एक एंगेजमेंट लेटर भेजा और बोला कि आप एक्सेप्टेंस लेटर हमें भेज दीजिए कि आप हमारे ऑडिटर बन रहे हैं। CAR मतलब ये रीअपॉइंटमेंट था, मतलब पहले भी हम इसके ऑडिटर थे और अभी वापस हम ऑडिटर बन रहे हैं। CAR is the engagement partner and is planning to issue acceptance letter. CAR बोल रहा है एंगेजमेंट पार्टनर है, वो बोल रहा है हाँ ठीक है मैं एक्सेप्टेंस लेटर इशू कर दूंगा। During the current financial year, there was a search by income tax authorities on the company. Income tax authority की सर्च हुई है कंपनी पे and certain accounting records were seized for verification. Accounting records seize भी हुए वेरिफिकेशन के लिए। Based on the information available on social media, CAR noted that the promoter's brother is contemplating to contest in the ensuing elections under the banner of a political party. मतलब जो प्रमोटर का भाई है, कंपनी का जो प्रमोटर है उसका भाई है, वो इलेक्शन पे खड़ा हो रहा है as a candidate. One of the current senior engagement team managers who has been doing the audit engagement till last year has left the PQR, PQR, PQR and Associates and is planning to provide some accounting services to one of the associate companies. मतलब उस ऑडिट, उस ऑडिट एंगेजमेंट में जो मैनेजर था, जो सीनियर ऑडिट मैनेजर था, वो छोड़ चुका है हमारी फर्म को और अब वो सोच रहा है कि वो अकाउंटिंग सर्विसेज प्रोवाइड करेगा उस सेम क्लाइंट को। PQR Associates are yet to recruit another senior manager having adequate experience in audit of clients engaged in automotive sector. And इनके पास अब कोई और भी सीनियर मैनेजर नहीं है जिसका ऑटोमोटिव सेक्टर में एक्सपीरियंस हो, तो अब ये रिक्रूट करने की सोच रहे हैं कोई और एक सीनियर मैनेजर को जिनका एक्सपीरियंस हो ऑडिट सेक्टर में। ठीक है, अब elaborate the matters to be considered by PQR Associates with respect to acceptance and continuance of client relationships considering the above issues. अब आप बताइए क्या क्या मैटर्स को हमें कंसिडर करना चाहिए while acceptance and continuance of client relationships. ये आपका क्वेश्चन था जो बहुत लोगों को कंफ्यूज कर गया था। अब इस क्वेश्चन में सबसे पहली चीज जो आपने अभी तक सीखा है वो अपने को लिखना ही है। क्या लिखना है अपने को? SQC 1 में अपन ने क्या सीखा कि हमें वाइटल इन्फॉर्मेशन करनी है क्लाइंट के बारे में, accept, integrity, competence and compliance. और SA 220 में हमने इंडिपेंडेंस के बारे में थोड़ा बहुत एथिकल रिक्वायरमेंट्स के बारे में हमने सीखा था। अब यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे हो क्या रहा है, चार चीजें हो रही है। सबसे पहला हो रहा है हमारे पास सर्च, सर्च हो रहा है हमारे इनकम टैक्स अथॉरिटीज का। दूसरा हमारा जो ब्रदर है, प्रमोटर का जो ब्रदर है, वो इलेक्शंस में जाना चाह रहा है। तीसरा हमारा current senior engagement team manager जो है वो चला गया है और वो अकाउंटिंग सर्विसेज देना चाह रहा है। चौथा हमारे पास और कोई सीरियस सीनियर मैनेजर है भी नहीं।
तो मतलब हम कॉम्पिटेंट नहीं है परफॉर्म करने के लिए। मतलब यहाँ पे जो पॉइंट्स आ रहे हैं मैं आपको बता रहा हूँ। इंटीग्रिटी तो है ही नहीं क्लाइंट की, क्योंकि इनकम टैक्स अथॉरिटी के रेड चल रहे हैं, ठीक है। वो प्रो, प्रोमोटर का जो ब्रदर है वो इलेक्शन में जाना चाह रहा है, तो वहाँ पे क्या पता कंपनी ने भी कुछ पैसा वैसा दे रखा हो, डोनेट कर रखा हो, ठीक है। कॉम्पिटेंस तो हमारे पास है ही नहीं, क्योंकि क्योंकि हमारे पास कैपेबिलिटी नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, ये जो रिसोर्सेज है ना वो नहीं है, हमारे मैनेजर नहीं है जिसका जिसके पास ऑटोमेटिव सेक्टर का एक्सपीरियंस है वो हमारे पास नहीं है। कंप्लायंस विद एथिकल रिक्वायरमेंट्स की बात करें तो यहाँ पे इंडिपेंडेंस का भी खतरा है, क्योंकि हमारा जो सीनियर टीम मैनेजर है वो जाके अकाउंटिंग सर्विसेज देगा हमारे क्लाइंट को, तो इंडिपेंडेंस का भी खतरा है। तो यहाँ पे बेसिकली हमारा जो सारे जो भी हमने अभी तक डिस्कस किए थे ना तीन पॉइंट्स, ये तीनों पॉइंट्स में हमारे कुछ ना कुछ इश्यूज है इस पूरे केस स्टडी में। और यहाँ पे आपको पूछा गया है elaborate the matters to be considered, तो मतलब हमें एक एक ये पॉइंट पकड़ के इलाबरेट करना पड़ेगा कि इसमें क्या क्या दिक्कतें हैं और क्यों हमें ये क्लाइंट को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। ऐसे क्वेश्चंस आएंगे आपके पास। तो आपने पहले तो लिख दिया, जो भी आपने पढ़ा वो लिख दिया। अब आप यहाँ पे धीरे धीरे उन्होंने इलाबरेट किया है कि क्या क्या थ्रेट्स टू इंडिपेंडेंस है और कैसे हमने उसको टैकल करने का सोचा है। जैसे हमें फॉलो करना है फर्म्स की policy and procedure for client acceptance and continuance. This includes evaluating the integrity of client. हमें क्लाइंट की इंटीग्रिटी को इवेल्युएट करना है, उसमें हमें देखना है एंगेजमेंट टीम असेस करती है कि whether the company is involve in any funding activities, क्या कंपनी किसी फंडिंग एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है, मतलब उसका प्रमोटर का भाई जो है वो अगर इलेक्शन में लड़ने जा रहा है मतलब उसको पैसा तो चाहिए होगा, तो क्या कंपनी ने कोई पैसा डोनेट किया, हमें ये देखना है। दूसरा हमें ये देखना है रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ पार्टीज, मतलब इसमें हमें स्कोप को देखना है, एंगेजमेंट की स्कोप क्या है हमारी, हमें ये देखना है कि क्या हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, हमें क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं एंगेजमेंट से और क्या हमें मिल रहा है between the firm and the client. मतलब क्लाइंट कुछ और एक्सपेक्ट ना कर रहा हो हमारे ऑडिट से और हम कुछ और एक्सपेक्ट ना कर रहे हो हमारे ऑडिट से, और दोनों के एक्सपेक्टेशन जो है वो क्लैश नहीं होनी चाहिए, ठीक है। बेसिकली फालतू सा पॉइंट था ये तो। अब ये जो क्वेश्चन है मैं आपको बता देता हूँ, मैं एज अ स्टूडेंट क्या करता ना, मैं एज अ स्टूडेंट सिर्फ इतना लिख के आ जाता, मेरे को ये पता ही नहीं चलता इसमें लिखना क्या है, क्योंकि ये बेसिकली आईसीएआई की ओन लैंग्वेज है और ये आपका फ्रेश फ्रेश क्वेश्चन है आपका एग्जाम में आया हुआ May 24 के एग्जाम में। तो आप एक्सपेक्ट कीजिए कि आपको ऐसे क्वेश्चंस आएंगे। ऐसे क्वेश्चंस में आप टू द पॉइंट क्या लिखेंगे, इसलिए मैं बोल रहा था कि आपको जितना भी उस पॉइंट से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें याद आ रही हों वो चीज़ें लिख दीजिए, तो आपके लिए वो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। और आपको दूसरा क्वेश्चन को समझना पड़ेगा, क्वेश्चन बोलना क्या चाह रहा है। यहाँ पे बोला elaborate the matters to be considered, तो आपको एक एक मैटर पर करके इलाबरेट करना है कि इसमें क्या क्या दिक्कतें हैं। लास्ट में आपको बोलना है कि भाई हम इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे integrity and independence and objectivity हमें चेक करनी पड़ती है, लेकिन यहाँ पे इंडिपेंडेंस एंड ऑब्जेक्टिविटी नहीं है क्योंकि हमारा जो सीनियर मैनेजर है वो क्लाइंट अकाउंटिंग सर्विसेज प्रोवाइड करना चाह रहा है हमारे क्लाइंट को। फिर यहाँ पे हमें मॉनिटर करना पड़ता है क्लाइंट रिलेशनशिप को कि कोई भी चेंजेस हो रहे हैं, कोई भी डेवलपमेंट हो रहे हैं जो फर्म की एबिलिटी को इंपैक्ट कर सकते हैं इफेक्टिवली सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए, उनको भी हमें कंसिडर करना पड़ता है। यहाँ पे सर्च हुई, income tax income tax search हुई, तो हमें कंसिडर करना पड़ेगा कि वो सर्च के हिसाब से क्या क्या उन्होंने फाइंडिंग्स मिली और फिर हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि हमें एक्सेप्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। ये कोई आईसीएआई लैंग्वेज नहीं है, आईसीएआई ने खुद से लैंग्वेज बनाई है, खुद से लिखा है ये आंसर। हमें इंश्योर करना है कि एंगेजमेंट टीम के पास सारे नेसेसरी कॉम्पिटेंस एंड कैपेबिलिटीज है, जो इस केस में नहीं है क्योंकि हमारे पास कोई सीनियर टीम मैनेजर नहीं है जो उस पर्टिकुलर एक्सपीरियंस रखता हो उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में।
ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस आएंगे आपके पास न्यू सिलेबस में। तो न्यू सिलेबस में आपको प्रिपेयर्ड रहना है, आपको याद तो सारी चीज़ें करनी है और क्वेश्चंस का अप्रोच देखना है, क्वेश्चंस क्या एग्जैक्टली पूछ रहा है वो देखना है, और उसके अराउंड जो भी चीज़ें आपको समझ में आ रही है वो लिखनी है आपको। ठीक है सर, ये सारे क्वेश्चन हम ऐसे ही करके अच्छे से अप्रोच के साथ डिस्कस करेंगे कि एक एक क्वेश्चन में आपको कैसी अप्रोच रखनी है। ठीक है, यस सर। नेक्स्ट हम कंटिन्यू करते हैं हमारे प्यारे प्यारे Handwritten Notes से। अब हम बात करते हैं, अब इन्होंने ना हर एक टॉपिक को, हर एक पॉइंट जो हमारा इंटीग्रिटी वाला पॉइंट है, कॉम्पिटेंस वाला पॉइंट है, हर एक पॉइंट को इन्होंने अच्छे से डिस्क्राइब किया कि कैसे हम इंटीग्रिटी चेक करेंगे, क्या क्या हम कॉम्पिटेंस है कि नहीं वो कैसे चेक करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट आता है आपका पास इंटीग्रिटी का। जब भी आपके पास ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए ना जिसमें SQC 1, SA 220, acceptance and continuance of client relationship, integrity के बारे में कोई भी डाउट आ जाए, तो आपको ये सारे पॉइंट्स लिखने हैं उसमें कि इंटीग्रिटी के सब बारे में आपको क्या क्या मैटर्स कंसिडर करने पड़ते हैं। सबसे पहला इंटीग्रिटी ऑफ क्लाइंट के बारे में आप सोचिए थोड़ा सा, आप ऐसा समझ लिए कि अगर आपको कोई क्लाइंट बोल रहा है कि आप हमारे ऑडिटर बन जाइए, तो क्यों आपने प्रीवियस ऑडिटर को हटाया था, क्यों आपने प्रीवियस ऑडिटर को रीअपॉइंट नहीं किया। सबसे पहली चीज़ आपको उनसे पूछनी है कि क्या आपकी ऑनेस्टी में कोई दिक्कत थी, क्या आपकी इंटीग्रिटी में कोई दिक्कत थी, कि आपको प्रीवियस ऑडिटर छोड़ के चला गया या फिर आपने उसको निकाल दिया। तो सबसे पहली चीज़ non reappointment of previous firm की, उन्होंने क्यों प्रीवियस फर्म को रीअपॉइंट नहीं किया। दूसरा, हम उनके बारे में जानेंगे कि वो किस चीज़ का बिजनेस कर रहे हैं, मतलब उनके नेचर ऑफ ऑपरेशंस के बारे में, और वो कैसे बिजनेस कर रहे हैं, मतलब उनकी आइडेंटिटी एंड बिजनेस रेपुटेशन क्या है, किस चीज़ का बिजनेस कर रहे हैं, नेचर ऑफ ऑपरेशंस एंड कैसे बिजनेस कर रहे हैं, मतलब उनकी आइडेंटिटी एंड रेपुटेशन एंड उनका एटीट्यूड कैसा है। एटीट्यूड कैसा है, ओनर्स का एटीट्यूड कैसा है, मतलब जो ओनर्स है उनके, उनका क्या एटीट्यूड है। एटीट्यूड मतलब ऐसा नहीं अरे भाई वो बहुत एटीट्यूड वाला है, ऐसा ऐसा, वो वाला एटीट्यूड नहीं। एटीट्यूड मतलब क्या वो हमारे काम पे लिमिटेशन ऑन स्कोप डालेंगे। लिमिटेशन ऑन स्कोप हमने बेसिक्स में डिस्कस किया हुआ है। लिमिटेशन ऑन स्कोप मतलब होता है कि हमारे काम में रुकावटें डालेंगे, अड़चने डालेंगे, क्या हमारे काम को रोकेंगे, क्या हमें जो काम करना है वो काम करने नहीं देंगे। ठीक है, उसको हम, वो हम चेक करेंगे क्या उनका एटीट्यूड ऐसा है कि वो हमें काम नहीं करने देंगे, क्या शायद उसी वजह से प्रीवियस फर्म भी है वो छोड़ के चली गई थी, या फिर वो हमारी फीस कम रखेंगे, या तो काम कर कम करने देंगे या फिर वो हमारी फीस कम रखेंगे। हमारी फीस क्यों कम रखेंगे? क्योंकि वो जो मनी लॉन्ड्रिंग करते थे वहां से उनको पैसा नहीं आ रहा है, मनी लॉन्ड्रिंग से जो वो पैसा कमाते थे वो पैसा नहीं कमा पा रहे हैं। तो यहाँ पे इंटीग्रिटी पे हमने क्या बात करी, इंटीग्रिटी हम कैसे चेक करेंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि प्रीवियस फर्म को उन्होंने क्यों रीअपॉइंट नहीं किया, उनके नेचर ऑफ ऑपरेशन क्या है, किस चीज का धंधा करते हैं, कैसे धंधा करते हैं, मतलब आइडेंटिटी एंड बिजनेस रेपुटेशन क्या है, और उनका एटीट्यूड कैसा है। एटीट्यूड कैसा है मतलब क्या कि क्या वो काम हमें कम करने देंगे या फिर हमें फीस कम देंगे। फीस क्यों कम देंगे? क्योंकि उनका मनी लॉन्ड्रिंग से पैसा नहीं आ रहा है। ये है आपका मेमोरी टेक्निक याद करने के लिए फॉर इंटीग्रिटी वाले पॉइंट। इसमें से पांच छह पॉइंट आप याद कर लेंगे तो आराम से चार मार्क का क्वेश्चन आप अटेंड कर सकते हैं।
CA Final level पे आपको जो क्वेश्चंस आएंगे ना वो ऐसे डायरेक्टली आने के बहुत कम चांसेस है कि आपसे बोले कि what are the matters to be considered by when checking integrity of the client. CA Final level पे आपको क्वेश्चंस आएंगे एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, मतलब सपोज एक मनी लॉन्ड्रिंग पे एक क्वेश्चन उन्होंने बनाया कि भाई एक क्लाइंट है ना जिसका बहुत सारे रेड्स वेड्स हो गई है, वो मनी लॉन्ड्रिंग करता है, यहाँ से वहाँ पैसे वैसे करता रहता है, अब आप हमें बताइए हमें इसको एक्सेप्ट करना है कि नहीं करना। मतलब मनी लॉन्ड्रिंग स्पेसिफिक शब्द दिया होगा या नहीं दिया होगा वो भी नहीं पता, पर ऐसा करके कुछ भी पूछ देंगे। अब आप कंफ्यूज हो जाओगे, सर इसमें लिखे क्या, हमें तो याद ही नहीं आ रहा कि ऐसा कुछ पॉइंट भी था क्या, इसमें हम क्या लिखे सर, हमें समझ में नहीं आ रहा। तो ऐसे करके आपको ये एक एक पॉइंट को भी ध्यान में रखना है कि अच्छा यहाँ पे नेचर ऑफ ऑपरेशंस वाला पॉइंट है, आइडेंटिटी एंड बिजनेस रेपुटेशन वाला पॉइंट है। अगर कोई सपोज एक, अ, क्वेश्चन बना देगा आईसीएआई, जो क्वेश्चन नहीं बनाया अभी तक, लेकिन क्वेश्चन बना सकता है आईसीएआई, बोलेगा कि भाई इस क्लाइंट की जो बिजनेस रेपुटेशन है वो बहुत डाउन है, क्रेडिटर्स इससे परेशान है, डेटर्स इससे पैसे दे नहीं रहे, तो फिर ऐसे बहुत सारी सिचुएशन है जिसमें क्लाइंट की रेपुटेशन जो है खराब है मार्केट में, तो अब इसको एक्सेप्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो आपको इंटीग्रिटी वाले पॉइंट्स कोट करने कि भाई इंटीग्रिटी नहीं है क्लाइंट की, हमें ऐसा पता चल रहा है इसको देख के, समझे। ऐसे क्वेश्चंस आएंगे आपके पास। तो ये इंटीग्रिटी एक बार अपने कॉन्सेप्ट नोट से भी डिस्कस कर लेते हैं इंटीग्रिटी के बारे में। Uh, matters to be considered with regard to integrity of client. जब इंटीग्रिटी देखेंगे तो हमें कौन से मैटर्स कंसिडर करने हैं। सबसे पहला reasons for proposed appointment of firm and non reappointment of previous firm. क्यों हम आप हमें अपॉइंट कर रहे हो और क्यों आपने प्रीवियस फर्म को अपॉइंट नहीं किया। Nature and client, nature of clients operations. दूसरा identity and business reputation of clients, principal owners, key management and TCWG. आपकी आइडेंटिटी क्या है, आपके बिजनेस, आपकी रेपुटेशन कितनी है आपके ओनर्स की, की मैनेजमेंट की, टीसीडब्ल्यूजी की। टीसीडब्ल्यूजी मैनेजमेंट ये हमने सब बेसिक्स में डिस्कस किया हुआ है क्या होते हैं। फिर information regarding attitude of clients, principal owners, key management, TCWG, आपके ओनर्स का क्या एटीट्यूड है, एटीट्यूड इन द सेंस क्या वो इंडिकेट कर, क्या उनका एटीट्यूड ये इंडिकेट करता है कि वो इनअप्रोप्रिएट लिमिटेशन डालेंगे हमारे काम पे, हमारे स्कोप ऑफ वर्क पे इनअप्रोप्रिएट लिमिटेशन डालेंगे, या फिर client is aggressively concerned with maintaining firm's fees as low as possible, या फिर वो हमारी फी को कम से कम रखने की कोशिश करेंगे, कम से कम रखने की कोशिश करेंगे, या फिर ऐसा कोई इंडिकेशन है कि क्लाइंट जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग या फिर अदर क्रिमिनल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है। इंडिकेशन कैसे मिलेगा, पुलिस उनके ज-, प्रो-, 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 प्रोमोटर को पकड़ के चले गई, जेल में डाल दिया, तो ये सब इंडिकेशन है कि वो क्रिमिनल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है, या फिर मनी लॉन्ड्रिंग में कैश वैश का कुछ स्मगलिंग वगलिंग करते हैं तो वो मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको लिखने हैं इंटीग्रिटी में। एक क्वेश्चन है इसका, क्वेश्चन नंबर 4, वो भी हम अभी डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 4 ये बोल रहा है सीएएम इंट्रोड्यूस कर रहा है to a prospective client in a social function. CAM को एक प्रोस्पेक्टिव क्लाइंट मिला एक सोशल फंक्शन में, हमारी कुछ फैमिली पार्टी थी उसमें एक क्लाइंट मिल गया मुझे। वो बोलता है he assures to visit office of CAM very soon in relation to professional work. वो बोलता है कि मैं आपके ऑफिस आऊंगा, सीएएम को बोलता है, ठीक है, वो बोलता है ठीक है। During discussions over a cup of coffee next week, it transpires that there was a search by ED in his premises about a month back, resulting in recovery of huge sum of cash.
वो बोल रहा है कि भाई वो जो आया था ना क्लाइंट, वो आया था, वो बोल रहा है कि भाई देखो हमारे ना प्रमाइसेस में कुछ ईडी के रेट वेट पड़ गए थे, जिससे हमारे बहुत सारा कैश, बहुत बड़ा कैश, बड़ा अमाउंट ऑफ कैश ईडी ने जब्त कर लिया, ईडी ने जब्त कर लिया, ठीक है। Uh, the income tax department had also searched his premises in relation to bogus capital gains on penny stocks. Penny stocks पे बोगस कैपिटल गेन्स के रिगार्डिंग इनकम टैक्स ने भी हमारे पर सर्च कर रखी है, ठीक है। Lamenting poor quality of services provided by his previous auditor, present auditor, he offers appointment as tax auditor of his 5 family owned firms to CAM in lieu of handsome fees. वो बोल रहा है कि भाई हमारे ना प्रेजेंट ऑडिटर देखो इतना अच्छा काम कर नहीं रहा, तो हम आपको बोलते हैं, आपको एक मौका देते हैं, आप आइए, आप हमारे पांच, पांच फैमिली ओन्ड फर्म्स का ऑडिट कीजिए, टैक्स ऑडिटर बनिए, इसके बदले में हम आपको बहुत अच्छी फीस देंगे, बहुत अच्छी फीस, आप खुश हो जाओगे, इतनी अच्छी फीस देंगे। आप हमें बताइए what are the factors to be evaluated by CAM if he wants to take up the engagement. अगर आपको एंगेजमेंट लेनी है तो आपको कौन-कौन से फैक्टर्स इवेल्युएट करने पड़ेंगे। मैंने आपको बताया था कि आपको डायरेक्टली ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, आपको इनडायरेक्टली पहचानना पड़ेगा। यहाँ पे था huge sum of cash, ED ने रेड किया हुआ है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने रेड किया हुआ है आपके पेनी स्टॉक्स कैपिटल गेन्स के लिए। ये पूरा हमें इशारा करता है मनी लॉन्ड्रिंग की तरफ कि ये जो क्लाइंट है मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व है, इसलिए हमें इसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। इंटीग्रिटी ऑफ क्लाइंट जो है वो खतरे में है, क्योंकि money laundering is a point of integrity of client. तो हमें ये बताना है कि इंटीग्रिटी ऑफ क्लाइंट खतरे में है क्योंकि ये मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है, इसलिए हमें इसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। वैसे छोटा सा आंसर है तो ये आपके नहीं आने के ज्यादा चांसेस है, नहीं आएगा, चार पांच मार्क में कैसे ही आएगा ये क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, हमारा नेक्स्ट टॉपिक था जै-, जैसे इंटीग्रिटी फर्स्ट पॉइंट था, अब नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास कैपेबिलिटीज का। कैपेबिलिटीज में मैंने आपको तीन चीजें बताई थी कि कैपेबिलिटीज के साथ आता है कॉम्पिटेंस, टाइम एंड रिसोर्सेज। तो किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी चीज दिख जाए कि capabilities, time, competence and resources के बारे में आप बताइए क्या क्या मैटर्स कंसिडर हमें करने पड़ते हैं as per SQC 1 and S 220, तब आपको आंसर लिखना पड़ता है। और इनका जो आंसर है वो इनके नाम में ही दिया हुआ है। कैसे कैपेबिलिटीज का मतलब क्या होता है कि आपके पास नॉलेज होना चाहिए, आपके पास इतनी नॉलेज होनी चाहिए कि आप वो काम कर सके, और नॉलेज के साथ आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए वो काम करने का। नॉलेज किस चीज की, क्लाइंट जिस इंडस्ट्री में है उस इंडस्ट्री के आपके पास नॉलेज होनी चाहिए, और एक्सपीरियंस किसका, क्लाइंट के ऊपर जो पीआरएल रखता है उसका एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। PRL is professional legal and regulatory, professional regulatory and legal requirement जो लगती है उसके पास, उसका एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। कॉम्पिटेंस रिलेटेड कोई भी पॉइंट नहीं है। टाइम की बात करें, टाइम मतलब क्या, आपके पास डेडलाइन होनी चाहिए, आप डेडलाइन मीट कर सके, इतने आपके पास वो होना चाहिए कि आपको डेडलाइन पता है और डेडलाइन आप मीट कर सकते हैं। एंड चौथा, रिसोर्सेज की बात करें तो आपके पास सफिशिएंट पर्सनल होने चाहिए, सफिशिएंट ह्यूमन रिसोर्सेज होने चाहिए आपके पास। सफिशिएंट रिसोर्सेज में अगर आपके पास नहीं है तो या तो आप एक्सपर्ट को हायर कर लो या फिर EQSAR को हायर कर लो, ठीक है। अगर आपके पास <laughs> सफिशिएंट पर्सनल नहीं है तो आप या तो एक्सपर्ट को हायर कर लो या फिर EQSAR को हायर कर लो। ये आपके छह पॉइंट्स हो गए, capabilities, competence, time and resources, बहुत ईजी पॉइंट्स थे, नाम में ही इसका आंसर दिया था। अब कैसे हम एक बार इसको अपने Concept Book से भी कर लेते हैं।
Matters to be considered with regard to capabilities, competence, time and resources. Capabilities के लिए फर्म पर्सनल के पास नॉलेज होनी चाहिए रेलेवेंट इंडस्ट्री की, फर्म पर्सनल के पास एक्सपीरियंस होना चाहिए पीआरएल रिक्वायरमेंट्स का, या फिर उनके पास एबिलिटी होनी चाहिए कि वो नेसेसरी स्किल्स एंड नॉलेज ले सके, या तो हो या तो आप एबिलिटी हो आपके पास वो स्किल्स और नॉलेज लेने की, ठीक है। तीसरा है आपके पास फर्म के फर्म कंप्लीट करना चाहिए पूरा engagement within the reporting deadline, जो डेडलाइन है उसको आप मीट कर पाते हो, वो रिपोर्टिंग डेडलाइन को आप मीट कर सके, ऐसा आपके पास एबिलिटी होनी चाहिए। चौथा रिसोर्सेज की बात कर लेते हैं, आपके पास सफिशिएंट पर्सनल होने चाहिए जिनके पास नेसेसरी कैपेबिलिटीज एंड कॉम्पिटेंस, मतलब उन पर्सनल के पास भी कैपेबिलिटीज एंड कॉम्पिटेंस होनी चाहिए। आपके पास अगर रिसोर्सेज नहीं है तो आप एक्सपर्ट्स हायर कर लो, experts are available if needed, या फिर individuals meeting criteria and eligibility requirements to perform EQCR available, मतलब आपके पास एक्सपर्ट्स भी अवेलेबल है और ईक्यूसीआर भी अवेलेबल है, जो ईक्यूसीआर बनने के लिए एलिजिबल है और जो क्राइटेरिया को मीट करते हैं। सर क्या क्राइटेरिया है, क्या एलिजिबिलिटी है, वो हम नीचे अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे आपका सबसे बड़ा टॉपिक जो है SQC 1 SA 220 में वो आपका ईक्यूसीआर ही है, तो हम वो ईक्यूसीआर वाला टॉपिक जो है वो बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है सर, यस सर। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं, क्या आपने सपोज एंगेजमेंट एक्सेप्ट कर ली, कंटिन्यू कर लिया, आपने बहुत सारी सारी चीजें कंसिडर करके देख लिया, आपको सब कुछ सही मिला। अब एक्सेप्टेंस के बाद आपको एक ऐसी इंफॉर्मेशन पता चलती है जो अगर आपको पहले पता होती तो आप इस एंगेजमेंट को डिक्लाइन कर देते, आप इस एंगेजमेंट को एक्सेप्ट ही नहीं करते। अब आपको क्या करना चाहिए? When you have received information causing you to decline an engagement, तब आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले आपको अपनी पीआरएल रिस्पॉन्सिबिलिटीज देखनी है, आपकी professional regulatory and legal responsibilities देखनी है। आपको ये चेक करना है कि क्या आपको उन पर्सन्स को उन पर्सन्स को बताने की जरूरत है जिन्होंने आपका अपॉइंटमेंट किया था, या फिर आपको रेगुलेटरी अथॉरिटीज को बताने की जरूरत है या नहीं है। आपको ये चेक करना है कि आपकी क्या पीआरएल रिक्वायरमेंट्स है। दूसरा आपको ये देखना है क्या कोई पॉसिबिलिटी है to withdraw from the engagement, क्योंकि आप पहले ही डिक्लाइन कर देते हैं तो क्या अब आप इससे रिजाइन कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। दो चीज आपने देखी। फिर अगर आपको लगता है कि हाँ विड्रॉ हो सकता है तो आपको पॉलिसीज ऑफ विड्रॉवल देखनी है, आपकी पॉलिसीज ऑन विड्रॉवल देखनी है। क्या पॉलिसीज है? सबसे पहला आपको डिस्कस करना है मैनेजमेंट के साथ कि आप विड्रॉ करने वाले हैं, उनको रीजंस बताना है आपके विड्रॉल के कि क्या क्यों आप विड्रॉ करने वाले हैं। दूसरा, डिस्कशन के बाद अगर आपको लगता है कि हाँ it is appropriate to withdraw, discussion के बाद अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ it is appropriate to withdraw, तब आपको अपने पीआरएल रिस्पॉन्सिबिलिटीज वापस से देखनी है कि आपको वापस से अपने अपॉइंटमेंट जिसने किया था उसको आपको बताना है या फिर आपको रेगुलेटर्स को बताना है, एंड आपको सिग्निफिकेंट इश्यूज बताने हैं जो भी आपको ड्यूरिंग द एंगेजमेंट अभी तक जितने भी सिग्निफिकेंट इश्यूज मिले वो आपको बताने पड़ेंगे। ये था पूरा, आपको तब करना है, ये सारा काम आपको तब करना है जब आपको कोई ऐसी इंफॉर्मेशन मिले जिसकी वजह से आप एंगेजमेंट को डिक्लाइन करने वाले थे। क्या करना है सर? पीआरएल रिस्पॉन्सिबिलिटीज देखो, जिस पर्सन ने अपॉइंटमेंट किया था उसको बताओ या फिर रेगुलेटर्स को बताओ। दूसरा आप देखो कि विड्रॉ कर सकते कि नहीं कर सकते। पॉलिसीज ऑफ विड्रॉल देखो, पॉलिसीज ऑफ विड्रॉल का मतलब क्या हो गया कि आप पहले तो मैनेजमेंट के साथ डिस्कस करो, पता लगाओ कि क्या it is appropriate to withdraw, अगर अप्रोप्रिएट है विड्रॉ करने के लिए तो वापस से पीआरएल रिस्पॉन्सिबिलिटीज देखो और सिग्निफिकेंट इश्यूज बताओ क्या क्या सिग्निफिकेंट इश्यूज थे।
ठीक है सर, यस सर, यही हम सारे पॉइंट्स अपने कॉन्सेप्ट नोट से करने वाले हैं। मैटर्स क्या मैटर कंसिडर करने हैं, जब इन्फॉर्मेशन हमें मिले कि हम जब एंगेजमेंट को डिक्लाइन कर देते हैं, अगर वो इन्फॉर्मेशन हमें पहले रिसीव होती तो। सबसे पहला पीआरएल रिस्पॉन्सिबिलिटी देखनी है, including whether firm should report to the person who made appointment. क्या हमें वो पर्सन को अपॉइंट, रिपोर्ट करने की जरूरत है जिन्होंने हमारा अपॉइंटमेंट किया था, या फिर हमें रेगुलेटरी अथॉरिटीज को बताने की जरूरत है। दूसरा, पॉसिबिलिटी ऑफ विड्रॉइंग देखना है from engagement and client relationship. Engagement से भी विड्रॉ करना है, क्लाइंट रिलेशनशिप भी विड्रॉ करना है, मतलब इस क्लाइंट के साथ अब मैं आगे काम नहीं करूंगा, ये विड्रॉवेल की पॉसिबिलिटी हमें देखनी है। तीसरा, policies on withdrawal from engagement and client relationship address issues that include, मतलब पॉलिसीज ऑन विड्रॉवल नीचे जो दिए गए इश्यूज है इनको विड्रॉ, इनको एड्रेस करता है। बेसिकली हमें ऐसे पॉलिसीज बनानी है विड्रॉवल के लिए जो नीचे सारे इश्यूज को एड्रेस करे। क्या क्या इश्यूज को एड्रेस करना है? सबसे पहला डिस्कसिंग करना है हमें क्लाइंट के साथ, डिस्कस करना है क्लाइंट के मैनेजमेंट के साथ, टीसीडब्ल्यूजी के साथ, regarding appropriate action that firm might take. मतलब उनके साथ ये डिस्कशन करना है कि हम अब क्या एक्शन ले सकते हैं, हम मतलब एज अ फर्म हम क्या एक्शन लेने वाले हैं, ये उनके साथ डिस्कशन करना है। अगर फर्म ऐसा डिटरमाइन करती है कि ये अप्रोप्रिएट है टू विड्रॉ, मतलब हमें विड्रॉ कर लेना चाहिए, it is appropriate to withdraw, discussing with clients management and TCWG withdrawal from engagement, हम विड्रॉल डिस्कस करेंगे उनके साथ वापस से, और क्लाइंट और रीजंस भी विड्रॉ, रीजंस क्यों हम विड्रॉ कर रहे हैं वो भी हम उनके साथ डिस्कशन करेंगे टीसीडब्ल्यूजी के साथ। तो पहले हम उनके साथ जो डिस्कशन किया वो किस बारे में था कि हम क्या क्या एक्शंस ले सकते हैं। फिर अब हम डिस्कशन के बाद हमें लगता है कि हाँ अब हमें विड्रॉ कर लेना चाहिए, it is appropriate to withdraw. फिर हम वापस से उनके साथ डिस्कशन करेंगे कि भाई हम क्यों हम विड्रॉ करने वाले हैं उनको बताएंगे, और क्यों विड्रॉ करने वाले ये भी हम उनको बताएंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं कंसिडरिंग, अब विड्रॉ करने वाले तो आप पीआरएल रिक्वायरमेंट्स वापस से देखो कि भाई आपको किसी जो आपके पर्सन है जिसने आपको अपॉइंट किया था आपको उसको बताना है या फिर रेगुलेटरी अथॉरिटीज को बताना है विथ रीजंस, रीजंस के साथ आपको बताना है कि आप क्यों विड्रॉ कर रहे हो। एंड लास्ट में डॉक्यूमेंट कर लेना जो भी सिग्निफिकेंट इश्यूज थे, कंक्लूजन्स थे, बेसिस फॉर कंक्लूजन्स था, ये सारी चीजें आपको डॉक्यूमेंट कर लेनी है कि ये, ये सिग्निफिकेंट इश्यूज आपको मिले थे। ये था आपका point for matter which, uh, matter to be considered when information causing to decline the engagement has been received. ठीक है सर, यस सर। नेक्स्ट हम बात करते हैं छोटा सा पॉइंट आपका ह्यूमन रिसोर्सेज का। ह्यूमन रिसोर्सेज के अराउंड आपको कुछ भी पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स के अराउंड कुछ भी क्वेश्चन पूछ ले कि what are the policies and procedures for human and resources, SQC 1 SA 220, इसके अराउंड तो आपको ये पॉइंट्स रखने हैं। ह्यूमन रिसोर्सेज जैसे ही नाम आया आपके दिमाग में आना चाहिए which is the most important human resource for a firm. सबसे इंपॉर्टेंट ह्यूमन रिसोर्स कौन सा होता है एक ऑडिट के लिए? एंगेजमेंट पार्टनर, क्योंकि एंगेजमेंट पार्टनर के ऊपर ही पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। एंगेजमेंट पार्टनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ये चेक करना कि क्या वो कॉम्पिटेंट है, कैपेबल है, टाइम है उसके पास, रिसोर्सेज है या नहीं है। सबसे पहली चीज एंगेजमेंट पार्टनर की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो डिफाइंड होनी चाहिए। डिफाइंड मतलब कहीं पर लिखी हुई होनी चाहिए एंड उसको कम्युनिकेटेड होनी चाहिए, उसको खुद को पता होनी चाहिए कि मेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। एंड सिर्फ एंगेजमेंट पार्टनर को नहीं, क्लाइंट को भी पता होनी चाहिए कि एंगेजमेंट पार्टनर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
तो ये तीन पॉइंट आपको लिखना है ह्यूमन रिसोर्सेज का अगर कोई क्वेश्चन आ जाए तो। सिंपल है, बहुत सिंपल है, आपको याद आना चाहिए कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट ह्यूमन रिसोर्स होता है हमारा EP, engagement partner is the most important human resource. तो हमें ये चेक करना है कि एंगेजमेंट पार्टनर के पास अप्रोप्रिएट कैपेबिलिटीज है, कॉम्पिटेंस है, अथॉरिटी एंड टाइम है टू परफॉर्म द रोल। दूसरा, उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है वो क्लियरली डिफाइंड है और कम्युनिकेटेड है उस पार्टनर के पास। एंड तीसरा, identity and role of EPR communicated to client और मैनेजमेंट टीसीडब्ल्यूजी, उन क्लाइंट को भी कम्युनिकेटेड होना चाहिए। ठीक है सर, ये छोटा सा पॉइंट था, प्यारा सा पॉइंट था, ये आने के बहुत कम चांसेस है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एंगेजमेंट परफॉर्मेंस के बारे में। एंगेजमेंट परफॉर्मेंस के बारे में एक छोटी सी चीज आपको पता होनी चाहिए कि आपको कंसल्टेशंस लेनी है, मतलब आप किसी से कंसल्ट करना चाह रहे हो विद इन द फर्म या फिर आउटसाइड फर्म, मतलब विद इन द फर्म आप किसी अल-, अलग कोई दूसरे पार्टनर से आपने जाके कंसल्ट कर लिया, किसी और रिसोर्स से, ह्यूमन रिसोर्स से जाके आपने कंसल्ट कर लिया, या फिर आउटसाइड द फर्म आप किसी फ्रेंड के पास चले गए, किसी और फर्म के पास चले गए कंसल्ट करने के लिए, आप कर सकते हो कंसल्ट। और किन मैटर्स के लिए आप कर सकते हो, कोई डिफिकल्ट मैटर आ गया, कोई कंटेंशियस मैटर्स आ गया, कंटेंशन मतलब क्या, कॉन्ट्रोवर्शियल मैटर आ गया, तो उसके लिए आप कंसल्टेशन ले सकते हो। अब यहाँ पे आप देखें ना, जो भी हमारे ट्रिकी, जो भी हमारे टफ वोकेबुलरी वाले पॉइंट्स से, इंग्लिश वोकेबुलरी जो हमारे टफ इंग्लिश वोकेबुलरी जो मुझे भी देख के समझ में नहीं आता सर ये कंटेंशियस क्या होता है, तो मैंने वहां पे आपके हर इजी वर्ड, जो सिंपल इजी वर्ड है इंग्लिश के, वो लिख दिए हैं कंट्रोवर्शियल। ये मैंने यहाँ पे भी लिखे हैं एंड हमारे Concept Book में भी लिखे हुए हैं, ताकि आपको वो पॉइंट समझने में दिक्कत ना आए, ताकि आपको बार बार वो गूगल पे जाके उसका आंसर ना देखना पड़े, मीनिंग ना देखना पड़े। ठीक है, तो बस वही बात बोली गई एंगेजमेंट परफॉर्मेंस में कि कंसल्टेशन जो है वो डिफिकल्ट और कंटेंशियस मैटर्स के लिए होना चाहिए विद इन या फिर आउटसाइड द फर्म, मतलब विद इन फर्म भी आप ले सकते हो, आउटसाइड फर्म भी ले सकते हो। अब आपका मेन टॉपिक शुरू हो रहा है EQCR, जिससे रिलेटेड आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे और जो बहुत अच्छा टॉपिक है इस पर्टिकुलर SQC 1 and SA 220 के लिए और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है। तो EQCR, sir what is EQCR, ये मैंने आपको बता चुका है। EQCR मतलब क्या, एंगेजमेंट क्वालिटी कंट्रोल रिव्यूअर, जो हमारे एंगेजमेंट में क्वालिटी कंट्रोल है या नहीं उसको रिव्यू करता है। ठीक है, मतलब ये ईपी से भी ऊपर होता है, ईपी तो हमारा काम करता है, ईपी से भी ऊपर एक बंदा है जो ईपी को रिव्यू करता है, उसके पूरे एंगेजमेंट को रिव्यू करता है कि उसके एंगेजमेंट में क्वालिटी कंट्रोल है या नहीं है। सबसे पहली चीज एमसीक्यू का पॉइंट है ये कि ये मेंबर ऑफ आईसीएआई होना चाहिए। सबसे पहली चीज कि this should be member of ICAI. Member of ICAI का मतलब ये एक सीए होना चाहिए। ठीक है, दूसरा सुटेबली क्वालिफाइड एक्सटर्नल पर्सन होना चाहिए। एक्सटर्नल पर्सन मतलब फर्म के बाहर का पर्सन, ऐसा नहीं बोल रहा मैं, एक्सटर्नल पर्सन मतलब external person to the team, मतलब वो टीम का कोई भी इंसान नहीं हो सकता। यहां पे मैं लिख देता हूं, एक सेकंड, आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा। मतलब कोई फर्म का कोई और बंदा भी आप एज एन EQCR लेके आ सकते हो कि हाँ ये हमारा EQCR है, लेकिन वो आपके टीम का बंदा नहीं होना चाहिए और सूटेबली क्वालिफाइड होना चाहिए। ऐसा नहीं आप किसी भी आर्टिकल को बोलो अरे तू मेरा EQCR है, आ जा तू EQCR बन जाना, ऐसा नहीं हो सकता। सूटेबली क्वालिफाइड बंदा होना चाहिए। तीसरा, या तो वो एक इंसान हो सकता है या फिर टीम भी हो सकती है, मतलब चार पांच लोग बोलेंगे हाँ चलो हम है ना एज एन EQCR हमारा काम करेंगे, तो एक पूरी टीम भी हो सकती है EQCR की, सिर्फ एक बंदा EQCR हो ऐसा नहीं जरूरी है।
चौथा, लिस्टेड एंटिटी के केस में एक्सपीरियंस एंड अथॉरिटी, जो EQCR है ना, जो अगर सपोज कोई लिस्टेड एंटिटी का EQCR है तो उसके पास एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, अथॉरिटी भी होनी चाहिए to act as engagement partner. इसका मतलब क्या कि उसका एंगेजमेंट पार्टनर के जैसा एक्सपीरियंस होना चाहिए, उसके पास एंगेजमेंट पार्टनर जितनी अथॉरिटी होनी चाहिए, उसने काम किया हुआ हो पहले as an engagement partner in a listed entity. ऐसे नहीं आप किसी भी लिस्टेड एंटिटी का कोई भी EQCR आप उठा के ऐसे किसी भी बंदे को EQCR नहीं बना सकते, उसके पास अप्रोप्रिएट एक्सपीरियंस होना चाहिए, अथॉरिटी होनी चाहिए, ठीक है। मतलब वो ऐसा नहीं दब दब के काम नहीं करना चाहिए, अरे एंगेजमेंट पार्टनर मुझसे बड़ा है, उसको सब कुछ पता है, मेरे को कुछ पता ही नहीं है तो मैं उससे दब के काम करूंगा। भाई तुम रिव्यूअर हो, तुमको बताना है, गलतियां बतानी है एंगेजमेंट पार्टनर की, तुम उससे दब नहीं सकते, तुम्हारे पास same level of experience and authority होनी चाहिए एज एन एंगेजमेंट पार्टनर। एक और चीज, लिस्टेड एंटिटी के केस में ये मैंडेटरी है, ये आपके एमसीक्यू का भी पार्ट है। लिस्टेड एंटिटी के केस में EQCR बनना, मतलब EQCR होना मैंडेटरी है। अदर्स के केसेस में फर्म के क्राइटेरिया पे डिसाइड करेगा, मतलब फर्म खुद का क्राइटेरिया बनाएगा कि अच्छा इस एंटिटी में ये एंटिटी का ये, ये थ्रेशोल्ड है, अगर ये थ्रेशोल्ड मीट हो गया तो हमें EQCR अपॉइंट करना है उस पर्टिकुलर एंगेजमेंट के लिए। बाकी लिस्टेड एंटिटी के केस में तो EQCR is mandatory. अब EQCR क्या करता है ना, EQCR आपके सिग्निफिकेंट जजमेंट्स को रिव्यू करता है, जो भी उस एंगेजमेंट में आपने, क्योंकि वो बेसिकली सब कुछ रिव्यू नहीं कर सकता ना, आपने जो जो एक एक प्रोसीजर किया, एक एक एरिया को रिव्यू नहीं कर सकता, वो सिग्निफिकेंट जो भी आपने जजमेंट्स लिए, जजमेंट्स मतलब क्या होता है, ऑडिटर को भी अपने जजमेंट्स लेने पड़ते हैं। जजमेंट्स जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि आपके सपोज आप रिलायंस का ऑडिट कर रहे हो, उसमें हजार करोड़ के ट्रांजेक्शन है, हजार करोड़ ट्रांजेक्शन है। अब आप हजार करोड़ ट्रांजेक्शन चेक नहीं कर सकते एक साल में, ठीक है, मतलब जितना भी आपको ऑडिट का टाइम मिला आप उसमें नहीं कर सकते। तो आप क्या करते हो, सैंपल उठाते हो उसमें से। आपने सपोज सैंपल उठाए, हम 530 में डिस्कस करेंगे अच्छे से, बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे। मैं आपको छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ कि हजार करोड़ ट्रांजेक्शन से उसमें से आपने हजार ट्रांजेक्शन को सैंपल उठाया। अब ये सैंपल जो आपने उठाना है आप अपनी जजमेंट के बेसिस पे उठाते हो, तो इसको हम बोलते हैं जजमेंट। आपको ऑडिट में बहुत सारे जजमेंट्स लगाने पड़ते हैं, ये तो मैंने आपको एग्जांपल दे दिया, ऐसे बहुत सारे आपको जजमेंट्स लगाने पड़ते हैं अपने ऑडिट में। तो वो जो जजमेंट्स है उसमें से भी जो सिग्निफिकेंट जजमेंट्स है, जो आपके ऑडिट प्रोसीजर्स में सबसे बड़े जजमेंट्स है, जो आपके ऑडिट को सबसे बड़ा इंपैक्ट देते हैं, वो सिग्निफिकेंट जजमेंट्स रिव्यू करता है कौन, हमारा EQCR। EQCR review करता है। दूसरी एक और चीज, सपोज एंगेजमेंट पार्टनर ऐसा सोचे कि अच्छा EQCR मुझे अपॉइंट करना है, वो EQCR मेरा काम भी रिव्यू करेगा, मतलब मैं उस EQCR पे भी रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल सकता हूं। अगर बाद में कुछ गड़बड़ मिली तो मैं ऐसा बोल दूंगा, अरे भाई वो तो EQCR ने भी रिव्यू किया था ना, तो आप EQCR को भी जाके पकड़ो। तो ये चीज, ये चीज इज नॉट अलाउड। इसका मतलब क्या, EQCR does not reduce engagement partner responsibilities. Engagement partner की रिस्पॉन्सिबिलिटी है to maintain quality on each audit, या फिर जो भी प्रोसीजर्स हमने परफॉर्म किया वो एंगेजमेंट पार्टनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर EQCR आपने अपॉइंट कर भी दिया तो भी EQCR की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, उसका काम सिर्फ रिव्यू करना है। उसने अगर रिव्यू करके बताया भी नहीं कि आपने गलत किया है कुछ, तो भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी एंगेजमेंट पार्टनर की है। तो आप ऐसा मत सोच लेना कि मैंने EQCR अपॉइंट कर दिया मतलब सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी हो गई, ऐसा नहीं है, रिस्पॉन्सिबिलिटी तो आपकी ही है।
ठीक है, एक बार हमने इस Concept Book से समझ लेते हैं जो भी हमने किया है। EQCR की बात कर रहे हैं, वो मेंबर ऑफ ICAI होना चाहिए या फिर सुटेबली क्वालिफाइड कोई भी एक्सटर्नल पर्सन हो सकता है टू the firm, जिसकी capabilities and competence to act as engagement partner होना चाहिए, मतलब उसके पास कैपेबिलिटी भी होनी चाहिए और कॉम्पिटेंस भी होना चाहिए टू एक्ट एज ईपी, मतलब वो ईपी जितना एक्सपीरियंस एंड अथॉरिटी वाला बंदा होना चाहिए, या फिर वो टीम भी हो सकती है उस सच इंडिविजुअल, मतलब सिर्फ एक इंडिविजुअल नहीं, वो टीम भी हो सकती है इंडिविजुअल्स की, उसको भी हम EQCR बोल सकते हैं। For audit of listed entity EQCR के पास sufficient and appropriate experience and authority होना चाहिए as an EP on audit of listed entities, मतलब लिस्टेड एंटिटीज का उसका ईपी बना हुआ हो ऐसा उसके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, किसी को भी आप उठा के EQCR नहीं बना सकते। तीसरा, वो रिव्यू करता है सिग्निफिकेंट जजमेंट्स को एंगेजमेंट में, उसकी वजह से कोई रिड्यूस नहीं होती रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ ईपी, ईपी की रिस्पॉन्सिबिलिटी उतनी ही रहती है। ये मैंडेटरी है for listed entities and for other firm should form a criteria for EQCR। Firm को एक क्राइटेरिया बनाना पड़ेगा कि हाँ भाई इतना थ्रेशोल्ड हुआ तो हम EQCR अपॉइंट कर देंगे। एक क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 9, क्वेश्चन नंबर 9 डिस्कस कर लेते हैं। तो मैंने क्या किया ना, मैंने EQCR वाला पॉइंट जो है EQCR हेडिंग के अंदर तो सारे क्वेश्चन डाल दिए, लेकिन वो उस टॉपिक वाइज मैंने सीक्वेंस बाइफरकेट किया हुआ है, तो ये पूरे टॉपिक सारे EQCR का ही जो हम नीचे नीचे धीरे धीरे करके सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। तो अभी हमें क्वेश्चन नंबर 9 डिस्कस करना है। क्वेश्चन नंबर 9 क्या बोलता है, GVN and associates are auditors of a listed company involved in fintech sector. Fintech sector में ये engagement team is stuck up with some issue pertaining to a particular Ind AS applicable to the company. एक इंड एएस एप्लीकेबल होगा या नहीं होगा, उसमें कुछ हमारा इशू चल रहा है। They have framed a query and sent to ICAI for expert opinion on the matter. ICAI को हमने क्वेरी बना के भेजी कि बताओ आप हमें कि इसमें हमें इंड एएस एप्लीकेबल करना है कि नहीं करना, और इशू को हमने रिजॉल्व कर लिया upon receipt of expert opinion. ICAI ने हमें एक्सपर्ट ओपिनियन देके इशू को रिजॉल्व भी कर दिया। अब since expert opinion was provided by ICAI, engagement team was of the view that appointment of EQCR has lost its relevance. मतलब वो बोल रहे हैं कि अब तो हमें ICAI को एक्सपर्ट ओपिनियन ले लिया ना, अब हमें EQCR अपॉइंट करने की जरूरत है ही नहीं। Do you agree? अब हमें ये देखना है कि भाई ये लिस्टेड एंटिटी है, लिस्टेड एंटिटी केस में मैंडेटरी है, आप ऐसा नहीं बोल सकते कि हमने एक्सपर्ट ओपिनियन ले लिया इसलिए हम EQCR अपॉइंट नहीं करेंगे, तो ये गलत है, हमें EQCR अपॉइंट करना है क्योंकि ये लिस्टेड एंटिटी के केस में मैंडेटरी होता है। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन था। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट टॉपिक हमारा SQC 1 में दिया हुआ है। SQC 1 के अंदर बोला गया है कंसल्टेशंस विद EQCR। जो हमने कंसल्टेशंस पढ़ा था ना, डिफिकल्ट कंटेंशियस मैटर्स के लिए हम कंसल्टेशन लेते हैं within the entity, with outside the entity. तो अब क्या हम वो कंसल्टेशंस EQCR के साथ ले सकते हैं या फिर नहीं ले सकते, इसके लिए पूरा पैराग्राफ है। इसमें आपको याद करना नहीं है, इसमें आपको समझना है, ठीक है, इसमें पॉइंट्स नहीं याद करने के लिए। सबसे पहला है objective. EQCR should be objective, EQCR should be independent. Objective and independent का मतलब क्या है कि आपको कंसल्टेशंस EQCR से नहीं लेनी है, ठीक है। स्टार्टिंग में इन्होंने ये एक लाइन में बोला है कि आपको कंसल्टेशन नहीं लेनी है EQCR से, क्योंकि EQCR should be objective, उसको ऑब्जेक्टिवली अपना रिव्यू करना है। अगर आपने कंसल्टेशन ले ली EQCR से, EQCR ने बोल दिया कि आपको ऐसा करना चाहिए, तो बाद में वो अपनी बात को डिनाई नहीं कर पाएगा।
ठीक है, इसलिए आपको कंसल्टेशन नहीं लेनी चाहिए EQCR से, आपको उनसे पार्टिसिपेट नहीं करवाना है ऑडिट में। ऑडिट में उसका कोई पार्टिसिपेशन नहीं होना चाहिए EQCR का। पार्टिसिपेशन इन द सेंस, आप उसको ये नहीं बोलोगे अरे जाओ ये ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म करके आओ, जाओ इन्वेंट्री काउंट करके आ जाओ, आप ऐसा नहीं बोल सकते EQCR को, आप पार्टिसिपेट नहीं करवाओगे। दूसरा, उनसे कोई डिसीजन मेकिंग नहीं करवाओगे ऑडिट एंगेजमेंट में। जो भी डिसीजन है वो आपको खुद को लेना है, आपकी खुद की टीम को लेना है। EQCR कोई भी डिसीजन नहीं ले सकता, उसको पूरा ऑब्जेक्टिव ही रहना पड़ेगा। एक और लाइन उन्होंने ऐड कर दी कि एंगेजमेंट पार्टनर चाहे, मैं लिखा है यहाँ पे, चाहे तो कंसल्ट कर सकता है। क्या बोला, पहले तो बोल दिया नहीं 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 कंसल्ट कर सकते, लेकिन फिर भी आप चाहो तो कंसल्ट कर सकते हो, लेकिन आप एक बात ध्यान रखना कि उसकी ऑब्जेक्टिविटी और उसकी एलिजिबिलिटी कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए। आप चाहो कंसल्ट कर लो, मतलब थोड़े बहुत ऊपर ऊपर मैटर से आप कंसल्ट कर सकते हो, लेकिन उसकी ऑब्जेक्टिविटी और उसकी एलिजिबिलिटी जो है वो कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए। नहीं कर सकते, कर सकते हो, बस उसकी ऑब्जेक्टिविटी और एलिजिबिलिटी कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए। एमसीक्यू था, एमसीक्यू में यह बोला गया था कि एंगेजमेंट पार्टनर ने खुद EQCR को अपॉइंट कर दिया। अब आप एक मुझे बात बताइए, अगर मैं खुद ही EQCR अपॉइंट कर रहा हूँ, अगर मैं खुद ही एक बंदे को अपॉइंट कर रहा हूँ जो मेरा रिव्यू करेगा, तो क्या मैं अपने दोस्त को अपॉइंट नहीं करूंगा जो मेरा सब कुछ अच्छे से रिव्यू करे, बोलो जो हाँ मैंने सही सही काम किया है। तो इसलिए एंगेजमेंट पार्टनर कभी भी खुद अपॉइंट नहीं करता EQCR को। अब तो EQCR अपॉइंट कौन करता है? EQCR is appointed by as per the quality control system of the firm. जो फर्म का क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम है उसके हिसाब से EQCR अपॉइंट होता है, या फिर मैनेजिंग पार्टनर करता होगा, या फिर जो बड़े लेवल पे बंदे बैठे हैं वो करते होंगे EQCR को अपॉइंट। ठीक है, दूसरा, फॉर्मल एंगेजमेंट लेटर होना चाहिए between EQCR and engagement partner. ठीक है, आपको ऐसा नहीं आप मुंह बोल के ऐसा नहीं हाँ आ जाओ तो मेरा EQCR आ जाए, आज से तो EQCR बन गया मेरा, ऐसा नहीं कर सकते। आपको फॉर्मल एंगेजमेंट लेटर बनाना पड़ेगा बिटवीन EQCR एंड EP। ठीक है, आपके एमसीक्यू पॉइंट है दोनों। अब हम बात करते हैं अगर सिग्निफिकेंट कंसल्टेशंस लेनी है, मैंने क्या बोला था ऊपर से आप छोटी छोटी कंसल्टेशंस ले सकते हो अगर आपको लेनी है जो आपकी ऑब्जेक्टिविटी एंड एलिजिबिलिटी को कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रही। अगर आपको सिग्निफिकेंट कंसल्टेशंस लेनी है तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि EQCR को हमें ऑब्जेक्टिव ही रखना चाहिए, मतलब EQCR ऑब्जेक्टिव रहे उस सिग्निफिकेंट कंसल्टेशन के बाद भी। अगर आपको लग रहा है कि EQCR ऑब्जेक्टिव नहीं लेने वाला, तब आप दूसरे पर्सन को EQCR बनाओ, मतलब फिर वो EQCR काम का नहीं है, या फिर दूसरे पर्सन से कंसल्टेशन लो, आपको EQCR से कंसल्टेशन नहीं लेनी चाहिए। मतलब ये बोल रहा है अगर आपको सिग्निफिकेंट कंसल्टेशन लेनी है तो EQCR ऑब्जेक्टिव रहना चाहिए। अगर वो ऑब्जेक्टिव नहीं रह रहा है तो या तो दूसरे पर्सन को EQCR बना दो या फिर दूसरे पर्सन से कंसल्टेशन ले लो, आप EQCR से कंसल्टेशन मत लो। ये सारे पॉइंट्स आपके कंसल्टेशन से अराउंड, ये आपको समझने थे, आपको याद नहीं करने थे। ठीक है, एक बार अपने कॉन्सेप्ट नोट से भी डिस्कस कर लेते हैं क्या कहने की कोशिश कर रहा है। एग्जैक्टली एग्जैक्टली क्या कहने की कोशिश कर रहा है, कंसल्टेशन विद EQCR। यहाँ पे ये सारे SQC 1 वाला चल रहा है लेफ्ट साइड में और राइट साइड में आपका पूरा SA 220 वाला चल रहा है। तो EQCR बोल रहा है EQCR should be objective, he should not participate in engagement और making decisions for the team. ठीक है, वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकता। EP चाहे तो कंसल्ट कर सकता है EQCR को ड्यूरिंग एंगेजमेंट, बट वो कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए उसकी objectivity and eligibility for the role.
तीसरा, अगर कंसल्टेशन सिग्निफिकेंट हो जाते हैं तो EQCR को ऑब्जेक्टिव रहना है। अगर वो ऑब्जेक्टिव नहीं रह पा रहा है, अगर it is not possible for EQCR to remain objective, तो अदर अनदर इंडिविजुअल को EQCR अपॉइंट कर दो या फिर अनदर इंडिविजुअल से कंसल्ट लो, EQCR से कंसल्टेशन मत लो, क्योंकि हमें EQCR तो ऑब्जेक्टिव ही चाहिए। ठीक है, अगर हमें अब करना है हमें question number eight, question number eight पे आता है अपन। क्वेश्चन नंबर एट क्या बोल रहा है? क्वेश्चन नंबर एट कहाँ गया? ये रहा question number eight. Question number eight बोल रहा है PQR and associates are statutory auditors of a listed company. ठीक है, लिस्टेड कंपनी स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स है। There arose an issue during the course of audit relating to related party transactions के अराउंड हमें कोई इशू मिला। The engagement partner wants to consult engagement EQCR, मतलब EQCR को कंसल्ट करना चाह रहे हैं on this matter during the course of audit process itself, मतलब जैसे ऑडिट चल रहा है ना उसी ऑडिट प्रोसेस के दौरान ही EP बोल रहा है कि मैं EQCR से कंसल्ट करना चाह रहा हूं। Can he consult with EQCR? क्या EQCR से कंसल्ट कर सकता है? तो आपको पहले पहले ये बताना है कि EQCR की ऑब्जेक्टिविटी हमें मेंटेन करना ही हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देयरफॉर पार्टिसिपेशन इन एंगेजमेंट या फिर डिसीजन मेकिंग एंगेजमेंट टीम की EQCR से नहीं करवानी है, ये हमें अवॉइड करना है एट ऑल कॉस्ट। लेकिन ये हमने पहले बता दिया कि नहीं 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 कर सकते। फिर हम बोलेंगे हाउएवर एंगेजमेंट पार्टनर चाहे तो कंसल्ट कर सकता है, लेकिन उसकी ऑब्जेक्टिविटी और एलिजिबिलिटी कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए। सिंपल क्वेश्चन था, सिंपल आंसर लिख दिया इन्होंने। ठीक है सर, यस सर। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा matters to be considered by EQCR while in listed entities. मतलब लिस्टेड एंटिटी के केस में EQCR कौन कौन से मैटर्स कंसिडर करेगा, कौन कौन से मैटर्स पे ध्यान देगा। सबसे पहला मैटर है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज EQCR के लिए उसके पूरे जीवन में, उसके पूरे रिव्यू में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है EQCR के लिए independence. Independence is the most important thing for EQCR। ठीक है, तो लिस्टेड एंटिटी के केस में सबसे पहले EQCR चेक करेगा इंडिपेंडेंस। अगर इंडिपेंडेंस नहीं है, अगर उसको मिलता है EQCR को कि भाई ये एंगेजमेंट पार्टनर ही इंडिपेंडेंट नहीं है एंटिटी से, तो वो सिग्निफिकेंट रिस्क है। अगर इंडिपेंडेंस नहीं है मतलब वो सिग्निफिकेंट रिस्क है, और ये रिस्क जो है वो सिग्निफिकेंट है, मतलब ये रिस्क जो है वो रिस्क तो है लेकिन ये सिग्निफिकेंट है। ये कैसे पता चला? जजमेंट के बेसिस पे हमें पता चला। ऑडिटर ने ऐसी, मतलब EQCR ने ऐसी जजमेंट करी कि भाई इंडिपेंडेंस जो है वो नहीं है, इसका मतलब ये जो रिस्क है वो सिग्निफिकेंट है, ये इसकी जजमेंट थी। जजमेंट के बेसिस पे हमने पता चला कि भाई ये रिस्क जो है वो सिग्निफिकेंट है, और जजमेंट के बेसिस पे हमें पता चलता है कि जो मिस स्टेटमेंट है वो भी सिग्निफिकेंट है। ठीक है, इंडिपेंडेंस नहीं है, ये हमारे लिए सिग्निफिकेंट रिस्क है, ये रिस्क सिग्निफिकेंट है, हमें जजमेंट के बेसिस पे पता चला, और जजमेंट से हमें ये भी पता चला कि जो मिस स्टेटमेंट है वो सिग्निफिकेंट है। और अगर हमें सिग्निफिकेंट मिस स्टेटमेंट मिल रही है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, तब हम उनके कुछ वर्किंग पेपर सिलेक्ट करके देखेंगे। एज एन EQCR मैं कुछ उनके वर्किंग पेपर सिलेक्ट करूंगा। वर्किंग पेपर का मतलब क्या होता है सर? मैंने आपको पढ़ाया था ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन लास्ट अपने बेसिक्स वाले में ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन बताया था, तो वो ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन को भी हम वर्किंग पेपर्स बोल लेते हैं कि हमने जो भी डॉक्यूमेंट किया वो वर्किंग पेपर्स हमारे, जो भी हमने वर्किंग करी है उसके पेपर्स बनाए हुए। तो हम उनके कुछ कुछ वर्किंग पेपर सिलेक्ट करेंगे और ये चेक करेंगे कि क्या उन्होंने जो भी कंसल्टेशन लिए थे, जो भी उन्होंने कंक्लूजन्स बनाए थे, क्या वो अप्रोप्रिएट है या नहीं है।
सिग्निफिकेंट मिसस्टेटमेंट मिली तो मैंने उनके वर्किंग पेपर सिलेक्ट करके ये चेक कर लिया कि क्या उन्होंने जो भी कंसल्टेशन बनाए थे, जो भी कंसल्टेशन ली थी, जो भी कंक्लूजन बनाए थे वो अप्रोप्रिएट है या नहीं है। और अगर अप्रोप्रिएट नहीं है तो मैं कम्युनिकेट करूंगा मैनेजमेंट को कि मैनेजमेंट इन्होंने जो कंसल्टेशन लिए थे आपके साथ वो अप्रोप्रिएट नहीं है, ऐसा मैं कम्युनिकेट करूंगा मैनेजमेंट को। और ये चेक करूंगा कि उसके अगेंस्ट जो रिपोर्ट है क्या वो अप्रोप्रिएट है या नहीं है, मतलब उन्होंने जो रिपोर्ट्स बनाए वो अप्रोप्रिएट है या नहीं है। Basically this was your question around matters to be considered by EQCR listed entity case में। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए। एक बार मैं Concept Book से भी करा देता हूं तो आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। Concept Book में ये बोला गया है matters to be considered by EQCR for audit of listed entities. इसमें थोड़ा सा मैंने सीक्वेंस चेंज कर दिया पॉइंट्स का जब मैं आपको वो बना रहा था अपना मेमोरी टेक्निक, तो इसलिए आप ये वाला सीक्वेंस नोट डाउन कर लीजिए। ये एक पॉइंट जो है ऊपर नीचे हो गया, ये वाला पॉइंट ऊपर नीचे हो गया, ठीक है। सबसे पहले हम ये चेक करेंगे, टीम का इवेल्युएशन करेंगे for independence for specific engagement कि वो इंडिपेंडेंट है या नहीं उस स्पेसिफिक एंगेजमेंट के लिए। इंडिपेंडेंट नहीं है तो ये हमारे लिए सिग्निफिकेंट रिस्क है। तो significant risk identified during the engagement, हम ये चेक करेंगे क्या क्या सिग्निफिकेंट रिस्क आइडेंटिफाई हुए थे ड्यूरिंग the engagement and क्या रिस्पॉन्सेज दिया उन्होंने टुवर्ड्स those risk, मतलब क्या उन्होंने बेसिकली प्रोसीजर्स परफॉर्म किए उन रिस्क के लिए। फिर तीसरा हम देखेंगे सिग्निफिकेंट रिस्क, सिग्निफिकेंट ये हमारी क्या जजमेंट है, तो क्या उन्होंने जजमेंट्स लिए particularly for materiality and significant risk. Significant risk के लिए क्या जजमेंट लिया, मटीरियलिटी के लिए, मटीरियलिटी भी मैंने आपको बेसिक्स में करवाया हुआ है, तो मटीरियलिटी और सिग्निफिकेंट रिस्क के लिए उन्होंने क्या क्या जजमेंट्स लिए वो हम चेक करेंगे। फिर जजमेंट्स हम सिग्निफिकेंट मिसस्टेटमेंट्स के लिए भी अपन जजमेंट्स लेते हैं, तो significance of corrected and uncorrected misstatements identified during the engagement ये भी हम चेक करेंगे कि जो अनकरेक्टेड मिसस्टेटमेंट्स है या फिर अनकरेक्टेड मिसस्टेटमेंट्स उनका कितना सिग्निफिकेंस है, ये भी हम डिस्कस करेंगे। हम डिस्कस करने वाले हैं ऐसे 450 में करेक्टेड और अनकरेक्टेड मिसस्टेटमेंट्स क्या होते हैं। बेसिकली जो मिसस्टेटमेंट्स करेक्ट हो गई उसको हम बोलते हैं करेक्टेड मिसस्टेटमेंट्स, अब वो मिसस्टेटमेंट्स नहीं है, और जो मिसस्टेटमेंट्स करेक्ट नहीं हुए उसको हम बोलते हैं अनकरेक्टेड मिसस्टेटमेंट्स, ठीक है, यस। अब अगर मटेरियल मिसस्टेटमेंट्स है तब हम क्या करेंगे, मतलब सिग्निफिकेंट मिसस्टेटमेंट्स है तब हम क्या करेंगे, वर्किंग पेपर सिलेक्ट करेंगे। तो वेदर अप्रोप्रिएट वर्किंग पेपर, हाँ यही यहीं पे मैंने सीक्वेंस चेंज कर दिया। तो whether working paper selected for review reflect work perform for significant judgments and support conclusions, मतलब सिग्निफिकेंट जजमेंट्स पे आपने काम किया ऐसा वर्किंग पेपर वर्किंग पेपर्स दिखाते हैं एंड आपने जो कंक्लूजन्स दिया उसको सपोर्ट भी करते हैं। दूसरा वर्किंग पेपर सिलेक्ट करके हम क्या चेक करेंगे कि whether appropriate consultation has taken place and conclusions arising from those consultation, मतलब जो कंक्लूजन्स है जो कंसल्टेशन है वो अप्रोप्रिएट है या नहीं है। लास्ट में फिर हम कम्युनिकेट uh, करेंगे मैनेजमेंट को, matters to be communicated to management and DCWG and other parties such as regulatory bodies, मतलब जो मैटर्स हमें कम्युनिकेट करने वो करेंगे। एंड लास्ट में अप्रोप्रिएटनेस देखेंगे रिपोर्ट की, जो भी हमने इशू करी है उस रिपोर्ट की अप्रोप्रिएटनेस चेक करेंगे। ये सारे मैटर्स ईक्यूसीआर कंसिडर करेगा in case of audit of listed entities. I hope आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो चुके होंगे। आपको याद कैसे करना है सर? याद तो आपको ऐसे ही करना है, ये जो मैंने आपको पूरा फ्लो बनाया हुआ है, जो स्टोरी मैंने आपको पूरी बताई वैसे ही स्टोरी में आपको याद करना है, वैसे ही आपको बार बार बोलना है। ये लेक्चर खत्म होने के बाद आपको बस एक दो बार वापस से इस स्टोरी को रिवाइज करना है, जो भी स्टोरी है ना पर्टिकुलर पॉइंट की, उस स्टोरी को बार बार बोलना है ताकि वो स्टोरी याद हो गई ना। ये क्वेश्चंस, ये जो ये सारे कीवर्ड्स है जो मैंने आपको स्टोरी के फॉर्म में बनाए हुए हैं, ये स्टोरी आपको याद हो गई तो आपको सारे कीवर्ड्स याद हो गए, सारे कीवर्ड्स याद हो गए मतलब आपको आठ के आठ पॉइंट्स याद हो गए, और आठ के आठ पॉइंट्स याद हो गए, आपने बस कीवर्ड लिख लिया और जो भी उसके अराउंड जो भी ये पॉइंट्स है, जो भी मैंने ये अपना क्या बोलते हैं इसको, ब्लू कलर में जो भी वर्ड्स लिखे हुए हैं इसको आपने अपने मन से भी लिख दिया तो भी चलेगा, बस आपको कीवर्ड्स अंडरलाइन करने हैं। ठीक है सर, यस सर। अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं जो हमारा SA 220 में। SA 220 क्या बोलता है, एंगेजमेंट पार्टनर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है विद रिस्पेक्ट टू EQCR। मतलब एज एन एंगेजमेंट पार्टनर मेरी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है टुवर्ड्स EQCR। सबसे पहला मुझे ये देखना है क्या EQCR को अपॉइंट हुआ है कि नहीं हुआ है, मतलब EQCR को अपॉइंट करने की जरूरत थी, अगर थी तो क्या हमने EQCR को अपॉइंट किया है कि नहीं किया है। दूसरा, मुझे उसके साथ सिग्निफिकेंट मैटर्स डिस्कस करने हैं, पूरे ऑडिट में जो भी सिग्निफिकेंट मैटर्स हुए हैं वो मुझे उसके साथ डिस्कस करने हैं कि क्या मैंने उसको सही से डिसीजन लिया कि नहीं लिया, मतलब मुझे बेसिकली उसका रिव्यू, उसको रिव्यू देना है मेरे मैटर्स का। तीसरा, मुझे अपनी रिपोर्ट तब तक नहीं निकालनी है जब तक EQCR complete ना हो जाए, मतलब एंगेजमेंट क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू जब तक कंप्लीट ना हो जाए तब तक मुझे अपनी रिपोर्ट नहीं निकालनी है, तब तक मैं अपनी ऑडिट रिपोर्ट नहीं इशू कर सकता, सिंपल एज that. ठीक है, ये आपका भी, ये भी आपका एक क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, एमसीक्यूज भी आ सकता है। ठीक है, एक बार आप अपने नोट से डिस्कस कर लेते हैं क्या बोल रही है। ईपी की रिस्पॉन्सिबिलिटी रिस्पेक्ट टू EQCR क्या है, सबसे पहले देखना है कि क्या EQCR हमने अपॉइंट किया है। दूसरा, हमने डिस्कशन करना है सिग्निफिकेंट मैटर्स का, जो भी हमें ऑडिट में सिग्निफिकेंट मैटर्स मिले उनका हमें डिस्कशन करना है EQCR के साथ। तीसरा, हमें अपनी ऑडिट रिपोर्ट को डेट नहीं करना है अंटिल कंप्लीशन ऑफ EQCR। Date नहीं करना मतलब हमें ऑडिट रिपोर्ट को डेट, जो मैंने आपको बोला था ना, डेट का सिग्निफिकेंस क्या होता है कि इस दिन तक हमने सारे ऑडिट प्रोसीजर्स खत्म कर लिए, तो हमें वो ऑडिट ऑडिट रिपोर्ट को डेट नहीं करना है इस जब तक हमारा EQCR ना खत्म हो जाए। मतलब EQCR is part of our audit, जब तक हमारा EQCR खत्म नहीं होता तब तक हमारा ऑडिट खत्म नहीं होगा और तब तक हम हमारी ऑडिट रिपोर्ट में डेट नहीं डालेंगे, ये कहना चाह रहा है। This is the significance. ठीक है, एक क्वेश्चन अपने को करना है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव, वो क्वेश्चन नंबर फाइव कर लेते हैं अपन। ये हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, ये बोल रहा है Pine and Associates is the statutory auditor of BB Limited, a listed company, and started its operation six years ago. छह साल पहले इन्होंने ऑपरेशंस अपने शुरू किए थे। The field work during the audit of financial statements of the company for the year ended thirty first March two thousand twenty three was completed by first May two thousand twenty three. मतलब जितना भी काम हमें ऑडिट का करना था हमने फर्स्ट मई तक खत्म कर दिया था। ऑडिट रिपोर्ट को हमने डेट कर दिया फिफ्टींथ मई को, फिफ्टींथ मई तक हमने ऑडिट रिपोर्ट को डेट कर दिया, मतलब डेट डाल दी हमने ऑडिट रिपोर्ट की फिफ्टींथ में। During the documentation review of the engagement, it was observed that the EQCR was completed on 18th May. हमने डेट डाल दी फिफ्टींथ मई की, लेकिन EQCR complete हुआ था फिफ्टी एटीन्थ मई को। The EQ और एंगेजमेंट पार्टनर ने कंप्लीट किया अपना रिव्यू ट्वेल्थ मई को। ट्वेल्थ मई मतलब डेट से पहले उसने अपना एंगेजमेंट पार्टनर ने तो अपना रिव्यू कर लिया ट्वेल्थ मई तक, लेकिन EQCR जो खत्म हुआ था एटीन्थ मई तो खत्म हुआ था। अब आपको बताना है, कमेंट करना है, तो बेसिकली हमें यही बताना है यहाँ पे कि भाई EQCR आपको till the completion of EQCR आप अपनी रिपोर्ट को डेट नहीं कर सकते, तो यहाँ पे गलत हुआ है। अब सिर्फ इतना सा बताने के लिए इन्होंने पूरी रामायण लिख दी, उन्होंने पूरा लिख दिया कि एज पर 220 EQCR engagement partner की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है EQCR के प्रति ये देखना कि भाई वो एंगेजमेंट पार्टनर को अपॉइंट, EQCR को अपॉइंट किया, उसके साथ डिस्कस करना सिग्निफिकेंट मैटर और डेट नहीं करना अपने रिपोर्ट को। ये तीनों पॉइंट उन्होंने लिखे। फिर उन्होंने कुछ ऐसे 700 का रेफरेंस दिया जो आपके लिए रेलेवेंट नहीं है, जो आप नहीं दोगे तो भी चलेगा। फिर हमें ये बताना है कि भाई EQCR टाइमली स्टेजेस पे हमें करना चाहिए ताकि हम अच्छे से उस रिव्यू को परफॉर्म कर पाए, रिव्यू अच्छे से हो पाए। फिर उन्होंने लास्ट में जाके लिखा कि भाई ये उन्होंने गलत कर दिया।
तो ऐसे करके आपको आंसर्स को लिखना है, मतलब आपको जो भी रेलेवेंट पॉइंट्स पता है उस आंसर से रिलेटेड, अगर आप सिर्फ इतना लिख देते ना not date the auditors report until completion of EQCR, इसलिए गलत है, तो आपके मार्क्स कटे जाते हैं। फिर आप बोलते हैं सर हमने तो सब कुछ सही लिखा था ना, हमें मार्क्स कट गए, इसलिए कटते हैं आपके मार्क्स। इसलिए मैंने आपको बोला है कि आपको रेलेवेंट चीज़ें सारी लिखनी है, ठीक है। यस सर। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट क्या बात कर रहे हैं हम लोग, नेक्स्ट बात करेंगे matters to be considered by EQCR in case of listed entity. Sir यही सेम क्वेश्चन तो हमने ऊपर किया था, लेकिन वो क्वेश्चन जो था वो SQC 1 का था। अभी जो हम क्वेश्चन करने वाले हैं वो है SA 220 का, ठीक है। इसमें बीच में एक चीज अपना एक टॉपिक रह गया तो पहले ये टॉपिक कर लेते हैं। EQCR क्या क्या चीजें देखेगा, क्या क्या मैटर्स को कंसिडर करेगा while evaluating significant judgments. Significant judgments जो भी एंगेजमेंट पार्टनर ने लिए हैं वो सिग्निफिकेंट जजमेंट्स को मुझे इवैल्यूएट करना है। तो एज एन EQCR मैं क्या क्या चीजें चेक करूंगा। अब आप मुझे एक बात बताइए कि अगर आपने कोई सिग्निफिकेंट जजमेंट लिया है और मुझे उसको चेक करना है तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कशन तो करूंगा ना कि आपने ये सिग्निफिकेंट जजमेंट क्यों लिया, कैसे लिया, किस तरह से लिया, वो सारी चीजें पहले सबसे पहले हम करेंगे डिस्कशन विद EP। अब मैं अगर आपसे साथ डिस्कशन करूंगा, आप बोलोगे हाँ सर मैंने तो एकदम सही तरीके से लिया है, जो मुझे लगता था मैंने एकदम वैसा ही लिया है। ऑब्वियसली आप अपनी तारीफ ही करोगे, तो वो तारीफ सुन के मैं रह तो नहीं जाऊंगा, मुझे चेक करना पड़ेगा, मुझे आपका डॉक्यूमेंटेशन चेक करना पड़ेगा, मुझे आपका डॉक्यूमेंटेशन रिव्यू करना पड़ेगा कि क्या आपने सही से सिग्निफिकेंट जजमेंट्स लिए हैं या फिर नहीं लिए हैं। तो डॉक्यूमेंटेशन रिव्यू करना मतलब क्या रिव्यू करना है, आपको रिव्यू करना है financial statements and audit report. EQCR को रिव्यू करना पड़ेगा financial statements and audit report. Sir financial statements तो ठीक है, हमें ऑडिट रिपोर्ट को क्यों रिव्यू करना है, ताकि हम ये पता लगा पाए कि जो भी आपने ऑडिट रिपोर्ट में अपने कंक्लूजन्स दिए हैं वो अप्रोप्रिएट है या नहीं है। सिंपल, चार क्वेश्चन चार मार्क का खत्म। सिंपल ये पूछ रहा है EQCR कैसे इवैल्यूएट करेगा सिग्निफिकेंट जजमेंट्स को, पहले वो डिस्कशन करेगा, डिस्कशन के बाद वो सही बोलेंगे तो हमें रिव्यू करना डॉक्यूमेंटेशन का, कौन सी डॉक्यूमेंटेशन को रिव्यू करना है सर, ऑडिट रिपोर्ट और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तो फिर भी ठीक है, ऑडिट रिपोर्ट को क्यों रिव्यू करना है, क्योंकि हम आपके कंक्लूजन भी चेक करेंगे कि कंक्लूजन जो आपने लिए हैं वो अप्रोप्रिएट है या नहीं है। समझे? ऐसे आपको ऐसे स्टोरी बना के याद रखना है और ऐसे आपको याद हो जाएगा। क्यों नहीं होगा, ये कीवर्ड्स याद हो ही गए ना। अब कीवर्ड्स याद हो गए तो इसके आजू बाजू नहीं लिख सकते क्या? इसलिए मैंने आपको बोला है Concept Book आपका 1.5 डेज होना चाहिए ताकि आपको आजू बाजू का भी थोड़ा बहुत पता रहे, सिर्फ कीवर्ड्स कीवर्ड्स ना पता रहे। ठीक है, एक बार हम इसको Concept Book से भी कर लेते हैं, आपको और पता चलेगा अच्छा यही तो लिखा है जो हमने भी पढ़ा। पूछ रहा है क्वेश्चन क्या पूछेगा आपको, EQCR का क्या ऑब्जेक्टिव है, मतलब EQCR कैसे ऑब्जेक्टिवली इवैल्यूएट करेगा सिग्निफिकेंट जजमेंट को। तो उसमें आपके क्या क्या चीजें आएंगे, सबसे पहला डिस्कशन करेगा सिग्निफिकेंट मैटर्स का एपी के साथ, दूसरा वो रिव्यू करेगा सिलेक्टेड डॉक्यूमेंटेशन को जिसमें उसके सिग्निफिकेंट जजमेंट्स होंगे और क्या कंक्लूजन्स लिए वो होंगे। फिर वो सिलेक्टेड डॉक्यूमेंटेशन मतलब एग्जैक्टली कौन से documentation, review of financial statements and proposed auditors report. Proposed क्यों? क्योंकि जब तक EQCR नहीं होगा तब तक आप अपने डॉक्यूमेंट ऑडिट रिपोर्ट फाइनलाइज नहीं कर सकते, और फाइनलाइज नहीं है तब तक हम उसको क्या बोलते हैं, ड्राफ्ट ऑडिट रिपोर्ट या फिर प्रपोज्ड ऑडिट रिपोर्ट। ठीक है, उसको आप रिव्यू करोगे, फिर आप इवेल्युएट करोगे कंक्लूजन्स जो भी निकले या फिर जो भी आपने जो भी कंक्लूजन मिले वो अप्रोप्रिएट थे या फिर नहीं थे, वो आप चेक करोगे अपने ऑडिटर्स रिपोर्ट में। तो ये सारे पॉइंट्स थे। लास्ट में एक और पॉइंट आता है हमारे SA 220 का, ये बोल रहा है लास्ट में मतलब EQCR से रिलेटेड एक पॉइंट आता है हमारा, matters to be considered by EQCR in case of listed entity. पहले हम SQC 1 का पढ़ रहे थे, अभी SA 220 का है, सेम है, कुछ भी डिफरेंट नहीं है। हमने क्या पढ़ा, सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज EQCR के लिए क्या है, इंडिपेंडेंस। तो यहाँ पे भी हम इंडिपेंडेंस देखेंगे। दूसरा कंसल्टेशन एंड कंक्लूजन्स, क्या क्या कंसल्टेशन हुए, उसके क्या क्या कंक्लूजन्स हुए। एंड तीसरा सिग्निफिकेंट जजमेंट्स एंड कंक्लूजन, क्या क्या सिग्निफिकेंट जजमेंट्स लिए, उसके क्या क्या कंक्लूजन्स थे। ये तीन चीज हमें चेक करनी है लिस्टेड एंटिटी के केस में, और ये SA 220 में दी हुई है। ठीक है सर, यही सेम चीज हम यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। यहाँ पे additional matters to be considered by EQCR in case of listed entities and audits of listed entities. क्या है सबसे पहला, टीम इवैल्यूएशन फर्म की इंडिपेंडेंस को इवैल्यूएट करना। दूसरा, क्या अप्रोप्रिएट कंसल्टेशन मिले थे, क्या आपने डिफरेंस ऑफ ओपिनियन बहुत अच्छे से रिजॉल्व कर लिया, क्या आपने कंक्लूजन्स थे आपके कंसल्टेशन के वो बताइए, अप्रोप्रिएट थे या नहीं थे। फिर तीसरा, ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन को सिलेक्ट करके हम सिग्निफिकेंट जजमेंट्स को अप्रोप्रिएट थे या नहीं थे, उनके कंक्लूजन जो थे वो अप्रोप्रिएट थे या नहीं थे, ये चेक करेंगे। ये सारी चीजें आप करेंगे in case of SA 220। ठीक है, ऑलमोस्ट सिमिलर है आपके ऐसे SQC 1 से भी, इसलिए मैंने थोड़ा थोड़ा सा अलग है, इसलिए मैंने थोड़ा दोनों को अलग अलग रखा है। इसके बाद हमें करना है क्वेश्चन नंबर 10। आइए क्वेश्चन नंबर 10 पे आते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर 10 क्या बोलता है हमें, क्वेश्चन नंबर 10 हमें ये बोल रहा है कि during the audit of Mahavir Limited, a listed entity, engagement partner completed his reviews and also ensured compliance with independence requirements that apply to the audit engagement. Engagement partner ने एकदम सब अपना रिव्यू व्यू खत्म किया और इंडिपेंडेंस को भी कंप्लाई अप्लाई कर लिया। The engagement files were also reviewed by EQCR. EQCR ने भी रिव्यू कर लिया, वाह सही बात है भाई, except the independence assessment documentation. उसने इंडिपेंडेंस असेसमेंट डॉक्यूमेंटेशन को रिव्यू नहीं किया। अब engagement partner was of the view that matters related to independence assessment are the responsibility of engagement partner and not EQCR. वो बोल रहा है भाई आपको इंडिपेंडेंस चेक करने की जरूरत ही नहीं है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है इंडिपेंडेंस चेक करने की, ऐसा एंगेजमेंट पार्टनर बोल रहा है EQCR को। EQCR objected to this and refused to sign off the documentation. Please advise as per SA 220. SA 220 के अकॉर्डिंग आपको एडवाइस करना है। सिंपल सीधी सी बात, मैंने आपको बोला हुआ है कि EQCR की सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सबसे मेन काम EQCR का इंडिपेंडेंस, और एंगेजमेंट पार्टनर बोल रहा है कि आपको इंडिपेंडेंस चेक नहीं करना है। You are wrong engagement partner, you are wrong. हमें चेक करना है इंडिपेंडेंस, EQCR की तो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी है भाई चेक करना इंडिपेंडेंस। यहाँ पे हम बताएंगे SA 220 के बारे में पूछा है ना, देखो यहाँ पे स्पेसिफिकली उन्होंने कोट करके बोला है कि SA 220 के अकॉर्डिंग बताना है। तो SA 220 में हमने तीन पॉइंट पढ़े थे। SA 220 में हमने पढ़ा था कि भाई एंगेजमेंट पार्टनर को कैसे इंश्योर करना है अपनी इंडिपेंडेंस को। ये वाला जो पॉइंट है कि भाई आपको इवेल्युएट करना पड़ता है आइडेंटिफाइड ब्रीचेस को, आपको अप्रोप्रिएट एक्शन लेने हैं, पहले एथिकल रिक्वायरमेंट्स वाले सारे पॉइंट आ रहे हैं। लेकिन वो EQCR वाले भी एक पॉइंट था यहाँ पे कि EQCR को मेंटेन करना है, इंडिपेंडेंस चेक करना है कि नहीं करना, इसलिए मैंने इसको EQCR के पॉइंट में रखा है। तो ये तीन पॉइंट तो हमने पहले ही पढ़ लिए थे। अब एक और चीज हमें यहाँ पे बोलनी है कि भाई कंसिडर तो हमें करना है, EQCR का काम है एज पर SA 220 EQCR का काम है कि उसको फर्म की इंडिपेंडेंस को इवेल्युएट करना ही करना है, तो यहाँ पे एंगेजमेंट पार्टनर गलत है और EQCR को इंडिपेंडेंस का कंप्लायंट करना ही करना है, मतलब इंडिपेंडेंस का इवेल्युएशन करना ही करना है, ठीक है। मतलब देख रहे हैं ये वाला पॉइंट आपको ध्यान में नहीं आता, एज अ एज अ स्टूडेंट मुझे भी ये वाला पॉइंट ध्यान में नहीं आता कि ये वाला पॉइंट भी लिखना है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपको जितने रेलेवेंट पॉइंट्स उस पर्टिकुलर टॉपिक पे ध्यान में आ रहे हैं वो पॉइंट्स वो टॉपिक्स आप लिख लीजिए, उसके मार्क्स हो सकते हैं, नहीं होंगे तो क्या ही फर्क पड़ता है, मार्क्स नहीं कटेंगे, लेकिन हुए तो आपको बहुत दुख होगा कि यार मुझे आता था मैंने नहीं लिखा, ठीक है। यस सर, चलो नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं हम लोग। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं, नेक्स्ट हमारा एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन की बात होगी मेरे ख्याल से। यहाँ पे बात हो रही है S Q C one N S A two twenty में, दोनों में सेम EQCR डॉक्यूमेंटेशन है, मतलब EQCR को भी खुद का एक डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन करना है, वो ऐसे नहीं टिक टिक करके ऐसे नहीं जा सकता हाँ भाई सब सब कुछ ठीक है, उसको खुद का एक डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन करना पड़ेगा, उसको भी वर्किंग पेपर्स मेंटेन करने पड़ेंगे, और वो दिए हुए आपके S Q C one N S A two twenty दोनों में सेम दिए गए। वो क्या बोला गया, सबसे पहला उसको देखना है क्या सारे प्रोसीजर्स परफॉर्म हुए थे या फिर नहीं हुए थे, क्या एंगेजमेंट टीम ने सारे प्रोसीजर्स परफॉर्म किए या फिर नहीं किए, सारे प्रोसीजर्स परफॉर्म तो कर लिए लेकिन क्या कंप्लीट किए बिफोर ऑडिट या फिर नहीं किए, मतलब वो जो ऑडिट से पहले सारे प्रोसीजर्स परफॉर्म किए या फिर नहीं किए, एंड दूसरा क्या कोई अनरिजॉल्व्ड मैटर्स था या फिर नहीं था। अनरिजॉल्व्ड मैटर्स मतलब वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की बात कर रहे हैं लोग कि क्या जो कोई भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था तो क्या वो अनरिजॉल्व्ड था या फिर नहीं था, सारे डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन क्या हमने रिजॉल्व कर लिए या फिर नहीं कर लिए। क्या है एंगेजमेंट EQCR को क्या डॉक्यूमेंट करना है, सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज है क्या सारे प्रोसीजर्स परफॉर्म हो गए, सारे प्रोसीजर परफॉर्म तो हो गए लेकिन क्या वो टाइम के हिसाब से फॉलो परफॉर्म हुए, मतलब टाइम के हिसाब से मतलब क्या वो ऑडिट से पहले कंप्लीट हुए, एंड तीसरा कोई अनरिजॉल्व मैटर्स है या फिर नहीं है, ये जो प्रोसीजर्स हमने परफॉर्म किए क्या इसमें कोई अनरिजॉल्व मैटर्स है या नहीं है। जैसे मैं आपको एक Concept Book से ये वाला टॉपिक करा लेता हूँ, छोटा सा टॉपिक है, इसमें कुछ भी नहीं है, तो पहले हम पूरा वो दोनों टॉपिक कर लेते हैं, ईपी का भी डॉक्यूमेंटेशन कर लेते हैं, फिर हम Concept Book से करेंगे। ऐसे 220 में आपका ईपी डॉक्यूमेंटेशन दिया। सर SQC 1 में क्यों नहीं दिया, क्योंकि ये एंगेजमेंट पार्टनर की बात करता है, एंगेजमेंट पार्टनर आपका ऑडिट एंगेजमेंट का होता है और ऑडिट एंगेजमेंट आपका ऐसे 220 पे लगता है, इसलिए SQC 1 में ये बात नहीं कर रहा है। तो ईपी डॉक्यूमेंटेशन क्या बोलता है, एंगेजमेंट पार्टनर को क्या डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन करना है। सबसे पहला उसने क्लाइंट का एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूएंस कैसे डिसाइड किया, how did he decided that he want to accept that client, how did he decided that he want to continue the client. सबसे पहला उसको ये डॉक्यूमेंट करना है। अगर उसने ये, अगर उसने क्लाइंट को एक्सेप्ट किया है, कंटिन्यू किया है, तब उसको ये देखना है क्या उसने इंडिपेंडेंस का कंप्लायंस किया था फिर नहीं किया था। सबसे पहले आपको एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूएंस देखना है, फिर आपको देखना है कि आपने इंडिपेंडेंस का कंप्लायंस किया था या फिर नहीं किया था। अगर आपने नहीं किया था तो क्या इश्यूज आए थे और कैसे आपने उनको रिजॉल्व किया था और कैसे आपने उनको डॉक्यूमेंट किया कि नहीं किया। ये सारी चीजें हमने डॉक्यूमेंटेशन में देखी थी ना, आपको डॉक्यूमेंट करना पड़ेगा जो भी इश्यूज है और उसको रिजॉल्व कैसे किया वो भी डॉक्यूमेंट करना पड़ेगा। तो अगर आपने कोई इंडिपेंडेंस को कंप्लाई नहीं किया तो आपने कैसे क्या इश्यूज है और कैसे रिजॉल्व किया, और आपने जो इश्यूज रिजॉल्व किए वो किसके साथ कंसल्टेशंस में किए, मतलब क्या कंसल्टेशंस लिए आपने, उस कंसल्टेशंस का क्या नेचर एंड स्कोप था।
मतलब क्या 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 यहाँ पे सारी चीजें क्या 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 है। ईपी का डॉक्यूमेंटेशन कैसे करेंगे मैं आपको यहाँ पे एक बार बता देता हूँ, कॉन्सेप्ट नोट से ही कर लेते हैं आप लोग यहाँ पे। सबसे पहले हम बात करेंगे SQC 1 SA 220 में आता है हमारा EQCR डॉक्यूमेंटेशन। वो क्या डॉक्यूमेंट करेगा, जो भी प्रोसीजर्स उसने परफॉर्म किए, प्रोसीजर्स रिक्वायर्ड थे by firm policies on EQCR have been perform, जो भी प्रोसीजर्स रिक्वायर्ड थे वो हमने परफॉर्म किए। दूसरा EQCR जो है वो कंप्लीट हो गया before report is issued. And तीसरा, reviewer is not aware of any unresolved matters, reviewer के पास ऐसा कोई भी अनरिजॉल्व मैटर नहीं पड़ा है जो सिग्निफिकेंट जजमेंट से रिलेटेड है या फिर कंक्लूजन से रिलेटेड है जो इनअप्रोप्रिएट हो सकता है। मतलब हमें अनरिजॉल्व मैटर्स के बारे में नहीं पता, ये हमें डॉक्यूमेंट करना है, ये तीन चीजें हमें डॉक्यूमेंट करनी है। अब ईपी को क्या डॉक्यूमेंट करना है, ईपी को सबसे पहले डॉक्यूमेंट करना है जो भी कंक्लूजन थे उसके acceptance and continuance of client relationships के बारे में, वो उसको कंक्लूजन्स डॉक्यूमेंट करने हैं। दूसरा, अगर उसने एक्सेप्ट कंटिन्यू कर लिया है तो उसको इंडिपेंडेंस कंप्लायंट हुआ कि नहीं हुआ वो देखना है, conclusions on compliance with independence requirements, independence comply किया कि नहीं किया वो हमें चेक करना है। तीसरा, अगर इंडिपेंडेंस कंप्लाई नहीं हुआ तो जो भी इश्यूज थे उसको हमने कैसे रिजॉल्व किया वो हमें देखना है, issues in compliance with ethical requirements and how they were resolved. And चौथा, आपने किससे मतलब कंसल्टेशंस के बारे में हमें देखना है, क्या नेचर एंड स्कोप का कंसल्टेशंस था जो हमने लिया है ड्यूरिंग द ऑडिट। ठीक है सर, यस सर। अब थोड़ा सा ही बस इतना सा देख लीजिए, इतना आपका बचा है SQC 1 SA 220 और फिर हमारा पूरा SQC 1 SA 220 जो है वो खत्म हो जाएगा with all the questions and with utmost clarity. चलिए नेक्स्ट छोटे छोटे से टॉपिक है, बहुत प्यारे प्यारे से बहुत मजेदार वाले टॉपिक है और बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आ सकते हैं इन टॉपिक्स पे। अब हम वो टॉपिक्स जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला है आपका difference of opinion. Difference of opinion का मतलब क्या होता है? ई भी बोल रहा है यार इस पे ना मटीरियलिटी मुझे ना 1 लाख लगानी चाहिए। EQCR बोल रहा है नहीं यार 1 लाख तो बहुत कम हो जाएगा, तो 2 लाख तो लगा कम से कम यार, 2 लाख लगा दे यार, कहाँ इतनी छोटी छोटी मटीरियलिटी कहाँ लेके घूमेंगे, तो 2 लाख लगा दे मटीरियलिटी। ये आ गया आपका difference of opinion between engagement partner, EQCR या फिर कोई भी और टीम मेंबर भी हो, किसी भी टीम मेंबर के बीच में, किसी के भी बीच में अगर कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आ रहा है तो सबसे पहला रिपोर्ट जो आपकी बनेगी, रिपोर्ट में जहां भी आपको रिपोर्ट बोलूं ना वहां आप समझ जाना ऑडिट रिपोर्ट की बात चल रही है, या आपके माइंड में घुसा के रख लो, कहीं पे लिख के रख लो कि जहां पे भी मैंने रिपोर्ट लिखा है वो ऑडिट रिपोर्ट की बात चल रही है। तो रिपोर्ट आप तभी इशू करोगे after resolution of difference of opinion. मतलब डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रख के आप रिपोर्ट इशू नहीं कर सकते, आपको डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रिजॉल्व करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप रिपोर्ट इशू कर सकते हो। पहली बात ये। दूसरी बात, ईपी ने कुछ रिकमेंड किया, EQCR को पसंद नहीं आ रहा, EQCR सेटिस्फाइड नहीं है, ईपी ने बोला कि ठीक है आप ये बोल रहे हो तो इसकी जगह हम ये कर देते हैं, और EQCR उससे सेटिस्फाइड नहीं है। मतलब जब तक EQCR सेटिस्फाइड ना हो तब तक आपको अपनी रिपोर्ट नहीं डालनी है, EQCR को पूरा सेटिस्फाई करके ही जाना है। अब भाई ऐसा हो रहा है कि भाई ईपी ना तो सेटिस्फाई कर पा रहा है EQCR को, मतलब वो जो भी एक्सप्लेनेशन दे रहा है वो EQCR को सेटिस्फाइड नहीं कर रहे हैं। तब आपको क्या करना है, तब आपको रिजॉल्व करना है इस आपके डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को using procedures of the firm.
फर्म ने जो प्रोसीजर्स बताए हैं डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को रिजॉल्व करने के लिए, उस प्रोसीजर्स को यूज करके आपको इस डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को रिजॉल्व करना है, लेकिन कैसे भी करके आपको रिजॉल्व करना ही करना है। बिना रिजॉल्व किए आप अपनी रिपोर्ट नहीं डेट कर सकते, मतलब नहीं निकाल सकते हो। और ये आपका एमसीक्यू का पॉइंट है कि क्या प्रोसीजर्स होते हैं फर्म के, फर्म के क्या प्रोसीजर्स हो सकते हैं। या तो फर्म बोले कि आप दूसरी फर्म के साथ कंसल्टेशन ले लो, आप दूसरे किसी पार्टनर के साथ, दूसरी फर्म के साथ कंसल्टेशन ले लो, या फिर वो बोले कि आप किसी रेगुलेटरी बॉडी के साथ कंसल्टेशन ले लो, उनसे पूछ लो कि भाई क्या करना चाहिए सिचुएशन में। या तो फर्म के साथ कंसल्टेशन ले लो या फिर रेगुलेटरी बॉडी के साथ कंसल्टेशन ले लो। ये आपका था पूरा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन का पॉइंट। एक बार आपने डिस्कस कर लेते हैं अपने Concept Book से। Difference of opinion within team हो सकता है, या फिर विद जिसके साथ हमने कंसल्ट किया उसके साथ हो सकता है, ईपी के साथ हो सकता है, ईक्यूसीआर के साथ हो सकता है, किसी के साथ भी हो सकता है। Report should only be issued after resolution of differences. Differences को रिजॉल्व करने के बाद ही हमें रिपोर्ट डालनी है। अगर recommendation of EQCR are not accepted by EP, EQCR ने जो रिकमेंड किया ईपी ने एक्सेप्ट नहीं किया, and matter is not resolve to reviewer satisfaction. Reviewer मतलब क्या होता है? ईक्यूसीआर। अगर रिव्यू ईक्यूसीआर के सेटिस्फैक्शन तक वो मैटर रिजॉल्व नहीं हुआ है तब it should be resolved by following established procedures of the firm. मतलब फर्म को अपनी एक प्रोसीजर एस्टेब्लिश करनी पड़ेगी इस डिफरेंस को रिजॉल्व करने के लिए बाय कंसल्टिंग अनदर प्रैक्टिशनर, जिसमें हम अनदर प्रैक्टिशनर को कंसल्ट कर सकते हैं, अनदर फर्म को कंसल्ट कर सकते हैं, या फिर किसी प्रोफेशनल रेगुलेटरी बॉडी को भी कंसल्ट कर सकते हैं। ऐसा फर्म को कोई प्रोसीजर बनाना पड़ेगा। ठीक है सर, यस सर। ये हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है जो हम जल्दी से डिस्कशन कर लेते हैं। क्या बोल रहा है question number seven? Question number seven ऊपर आएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन बोल रहा है B and in company are in the midst of audit process of a listed entity. Listed entity का हम ऑडिट प्रोसेस कर रहे हैं। During the course of the audit an issue arose relating to revenues from contracts with customer in terms of Ind AS 115। Ind AS 115 में कुछ इशू इशू आ गया। The engagement partner took a certain stand. Engagement partner ने एक स्टैंड ले लिया। However EQCR recommended otherwise after review. EQCR ने बोला नहीं नहीं इसके अलावा कुछ ये करते हैं अपन। The engagement partner is not willing to accept recommendations of EQCR. Engagement partner नहीं accept कर रहा है EQCR के recommendations. How can the statement be ended? अब बताओ हम क्या करेंगे? तो हमने बोला है भाई पहले ही, अगर नहीं हो रहा, दोनों रिकमेंड नहीं कर रहे, कोई एक्सेप्ट नहीं कर रहा है और EQCR satisfied भी नहीं है, तो आप फिर फर्म के प्रोसीजर्स फॉलो करो। देखो आपको किसी अनदर प्रैक्टिशनर अदर फर्म के साथ डिस्कशन करना है या फिर आपको रेगुलेटरी प्रोफेशनल बॉडीज के साथ कंसल्टेशन करना है या फिर नहीं करना है। यही सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई है। सिंपल क्वेश्चन, सिंपल आंसर। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं हमारे नेक्स्ट Handwritten Notes वाले टॉपिक से। ये क्या बोल रहा है भाई? एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन। एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन की बात करता है ये। यहाँ पे थोड़ा बहुत फ्लेवर आपको ऐसे टू थर्टी का मिलेगा, तो यहाँ पे मैंने ऐसे टू थर्टी वाले मतलब जो SQC 1 वाले कंटेंट्स है वो मैंने यहाँ पे रखे और ऐसे टू थर्टी में से वापस से रिपीट करने की बजाय मैंने वहाँ से हटा दिया, क्योंकि बार बार रिपीट करना is not, does not make sense at all. ठीक है, यस सर। किसी को समझ नहीं आएगा छोड़ो आप, <laughs> मैं क्या बोल रहा हूँ आपको समझ में भी आएगा, छोड़ो। हाँ, तो एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन की बात करते हैं हम लोग, या शायद आपने इंटर में पढ़ा होगा इसलिए मैंने बोल दिया कि इंटर में आप सोचोगे अरे ऐसे टू थर्टी में इतना कंटेंट नहीं है, वो कंटेंट कहाँ गया, तो वो कंटेंट मैंने यहाँ पे लेके आ गया क्योंकि ये SQC 1 में भी दिया हुआ है। सबसे पहली बात, एक बनती है हमारी फाइनल ऑडिट फाइल।
क्या बोला सर आपने? Final audit file. आपको याद है मैंने आपको बेसिक्स में बताया था ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन, वर्किंग पेपर्स जो अभी हमने डिस्कस किया। तो ये सारे जो ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन हमने बनाए हैं ना, जितने हमारे मेंबर्स ने बनाए, हमारे आर्टिकल ने बनाए, मैनेजर ने बनाए, पार्टनर ने बनाए, वो सारे डॉक्यूमेंट, EQCR ने बनाए, वो सारे डॉक्यूमेंटेशन को लेके हम एक फाइल में उसको क्लब करते हैं। सारे डॉक्यूमेंटेशन लेके यहाँ पे एक फाइल में असेंबल करते हैं, मतलब एक साथ लेके आते हैं एक फाइल में। अब ऐसा नहीं कोई फिजिकल फाइल नहीं होती, फिजिकल फाइल भी होती है कभी-कभी, मतलब अभी तो नए जमाने में सारे इलेक्ट्रॉनिक फाइल होती है, तो एक फोल्डर में हम सारी फाइल, सारे सबके वर्किंग पेपर्स को कंबाइन करके लेके आते हैं, ठीक है, उसको हम बोलते हैं फाइनल ऑडिट फाइल। ये हमारी फाइनल ऑडिट फाइल है, इसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा, सारे एरिया के सारे प्रोसीजर जो भी हमने सारे टीम मेंबर्स ने जितने भी प्रोसीजर किए वो सारे प्रोसीजर्स आपको मिल जाएंगे इस पर्टिकुलर फाइनल ऑडिट फाइल में। तो ये जो असेंबली होती है ना, फाइनल ऑडिट फाइल करने असेंबली, अब ये क्या हमने ऑडिट रिपोर्ट तो सपोज आज इशू कर दी, ऑडिट रिपोर्ट आज इशू कर दी, अब ये ऑडिट रिपोर्ट से पहले अगर हम ये सारी चीजें करने लगे तो कितना सारा ये तो एडमिन काम ही हो गया ना, मतलब आपने सारे ऑडिट कर लिए, सारे प्रोसीजर्स कर लिए, सबने अपने अपनी ऑडिट फाइल बना रखी है, अब बस उसको असेंबल करना है। तो अब वो असेंबली करने के लिए आप ऑडिट रिपोर्ट का वेट क्यों करना आपको? तो इसलिए यहां पे ये बोला गया है कि ये जो फाइनल असेंबली है ना, ऑडिट फाइल की जो असेंबली है, ये आप ऑडिट रिपोर्ट के बाद भी कर सकते हो। मतलब आपने ऑडिट रिपोर्ट इश्यू कर दी, उसके बाद आप ये करते रहो, किसने रोका है आपको? ऑडिट रिपोर्ट को रोकने की कोई जरूरत है इसके लिए, ठीक है, क्योंकि आपको एडमिन करना, आपको कोई नए प्रोसीजर्स परफॉर्म नहीं करना है, आपको कोई नया डॉक्यूमेंटेशन नहीं करना, जो ऑलरेडी डॉक्यूमेंटेड है उसको सबसे लेके एक फाइल में डालना है, तो आप ऑडिट रिपोर्ट के बाद भी कर सकते हो। तो उसकी एक डेडलाइन रखी है कि ऐसा नहीं फिर लोग बोल रहे हैं दो, दो, दस दस साल तक ऑडिट रिपोर्ट बनाई नहीं, ऑडिट फाइल नहीं बनाई उन्होंने, इसलिए उन्होंने एक डेडलाइन रखी है कि जब भी आपका असेंबली आपको कब करनी है फाइनल ऑडिट फाइल की, within sixty days after date of audit report, जो डेट है आपके ऑडिट रिपोर्ट की उसके विद इन सिक्सटी डेज के अंदर अंदर, मतलब आज सपोज थर्टी फर्स्ट मार्च है तो थर्टी फर्स्ट मार्च के सिक्सटी डेज के अंदर अंदर आपको अपनी final assembly of audit file कर लेनी है। और ये आपका एमसीक्यू का पॉइंट है। एक हो गया final assembly of audit file की हमने ऑडिट फाइल बना दी, अब उस ऑडिट फाइल को हमें रिटेन करना है, मतलब अपने पास रखना है, अपने रिकॉर्ड्स में रखना है, क्योंकि कोई भी आके हमें पूछ सकता है कि आपने इस, इस कंपनी का ऑडिट कैसे किया था, हमें उसको सारे डॉक्यूमेंटेशन दिखाने पड़ेंगे कि हाँ हमने इतने सारे प्रोसीजर्स लगाए थे, एज पर एसेस किया था, तो वो दिखाने के लिए हमें फाइल को रिटेन करना पड़ेगा, अपने पास रखना पड़ेगा। तो रिटेंशन का भी पीरियड बताया हुआ है, वो पीरियड है at least seven years, at least seven years तक आपको अपनी फाइल को रिटेन करना है। अब जैसे एटलीस्ट सेवन ईयर्स कहां तक, कहां से देखेंगे, यहां पे तो हमने देख लिया sixty days after date of audit report, date of audit report से सिक्सटी डेज अपन ने देख लिया, लेकिन ये सर एटलीस्ट सेवन ईयर्स हम कहां से देखेंगे, कौन सी डेट से देखेंगे? तो या तो अब देखो इसमें दो चीज होती है, एक सपोज आपका एक पेरेंट है, ठीक है, पेरेंट मतलब जो कंपनी को होल्ड करता है, एक आपकी सब्सिडरी, पेरेंट सब्सिडरी तो आपको ऑब्वियसली पता ही होगा ना कि एक, एक कंपनी होती है जो दूसरी कंपनी को होल्ड कर रही है, तो एक पेरेंट होता है, एक सब्सिडरी होती है। अब आप सपोज एक सब्सिडरी हो, आप एक सब्सिडरी हो, आपकी एक ऑडिट रिपोर्ट बनेगी, मतलब आपका एक स्टैंड अलोन, अगर आपने एफआर किया होगा तो स्टैंड अलोन वन को वर्ड को आप बहुत अच्छे से समझते होंगे, नहीं भी किया तो आपने कहीं ना कहीं सुना होगा कि स्टैंड अलोन एक होता है। स्टैंड अलोन मतलब इस पर्टिकुलर कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, इस पर्टिकुलर कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे ऑडिट करके हमने जो ऑडिटर्स रिपोर्ट इशू करी वो एक ऑडिटर्स रिपोर्ट।
दूसरा, इस कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इस पेरेंट के फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ कंसोलिडेट होते हैं, जिसको हम बोलते हैं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। उस कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को हमने ऑडिट करके जो रिपोर्ट इशू करी उसको हम बोलते हैं ग्रुप ऑडिटर रिपोर्ट। मतलब ग्रुप की ये जो है ना, ये मिला के ग्रुप बनाते हैं। तो इन दो, इन ये जो पूरा ग्रुप है इसकी जो ऑडिटर रिपोर्ट है उसकी डेट, या तो जो कंपनी के खुद के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे ऑडिट रिपोर्ट है उसकी डेट, इन दोनों में से जो भी लेटर हो वहां से सेवन इयर्स लेंगे। और ये आपका एमसीक्यू आया हुआ है, देखा है तो कुछ भी नहीं, मैं बता रहा हूँ। एक बार आपने एक बार इसको रिवाइज कर लिया, आपको लगा क्या टाइम पास चीज थी, लेकिन ये अभी बोलने के लिए ऐसा लग रहा है अरे सॉरी इतना सारा चेक करना है, कुछ भी नहीं करना। आपको क्या लेना है, इस कंपनी के ऑडिट रिपोर्ट की डेट लो, आपके ग्रुप ऑडिटर ऑडिट की रिपोर्ट की डेट लो, और उसके उसमें से दोनों में से जो भी लेटर हो, लेटर मतलब बाद वाली डेट हो, वहां से आपको सेवन ईयर्स काउंट करने हैं। वहां से आपको लेके सेवन ईयर्स तक, मिनिमम सेवन ईयर्स तक आपको उसको रिटेन करना है। और ये आपका एमसीक्यू का पॉइंट है, ठीक है सर, यस सर। नेक्स्ट हम बात करते हैं, अगर दो रिपोर्ट, दो audit report on same subject matter है, मतलब यहां पे जैसे आप देखेंगे सेम सब्जेक्ट मैटर क्या होता है, जिस मैटर पे आप रिपोर्ट बनाते हैं, जैसे आप यहां पे देखेंगे सब्सिडरी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है, ठीक है, सब्सिडरी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है, और उस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे एक रिपोर्ट बन रही है जो इसकी स्टैंड अलोन ऑडिट रिपोर्ट है, और एक रिपोर्ट बन रही है जो इसकी ग्रुप ऑडिट रिपोर्ट है। अगर सेम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे दो अलग अलग रिपोर्ट बन रही है तो उसकी टाइम लिमिट्स हम अलग अलग अप्लाई करेंगे, उसकी टाइम लिमिट्स हम अलग अलग कैलकुलेट करेंगे। ये जो टाइम लिमिट्स हमने अभी डिस्कस करी वो अलग अलग कैलकुलेट करेंगे। सिक्सटी डेज हम दोनों का अलग अलग रिपोर्ट से देखेंगे, समझे? यस सर। ये था हमारा पूरा टाइम लिमिट के बारे में, एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन के बारे में। अब बात करते हैं अपन ओनरशिप ऑफ डॉक्यूमेंटेशन के बारे में कि भाई ओनरशिप किसकी होती है। जो मैंने डॉक्यूमेंटेशन लिया, जो मैंने इतने सारे वर्किंग पेपर बनाए, जो मैंने इतने सारे एविडेंसेस कलेक्ट किए, जो मैंने इतना सारा प्रोसीजर्स लिखा, वो ये सारा जो डॉक्यूमेंटेशन है, जो वर्किंग पेपर्स है, इसकी ओनरशिप किसके पास है, ये आपका एमसीक्यू का पॉइंट है अच्छा सा। ये प्रॉपर्टी होती है फर्म की, ये फर्म की प्रॉपर्टी होती है, मतलब ऑडिटर की खुद की प्रॉपर्टी होती है ये। ये चाहे तो किसी को भी नहीं देगा, मतलब ये सबको मना कर सकता है कि मैं आपको अपना डॉक्यूमेंटेशन नहीं दूंगा, मेरी मर्जी है, मतलब इसकी अथॉरिटी है वो ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन, और ये चाहे तो किसी को भी दे सकता है अपना ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन, जो इससे मांगे ये सबको दे सकता है, लेकिन इसको कोई फोर्स नहीं कर सकता देने के लिए, क्योंकि ये इसकी प्रॉपर्टी है। अब जैसे कोई आपके घर में घुस जाए तो आप उसको रोक सकते हो ना, भाई मेरा घर है नहीं घुस, लेकिन आप चाहो तो हाँ भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तो वही बात है कि भाई आपकी प्रॉपर्टी आप जो चाहो कर सकते हो उसके साथ। लेकिन एक बात ध्यान रखना, अगर आप उसको शेयर कर रहे हो तो एक बात ध्यान रखना, आपकी वैलिडिटी ऑफ वर्क पे कोई निशान नहीं आना चाहिए, कोई थ्रेट नहीं आना चाहिए, और ना ही आपकी इंडिपेंडेंस पे कोई खतरा आना चाहिए। सर कैसे, सर क्या बोलो समझ नहीं आ रहा। आपने अपने एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन शेयर कर दिया क्लाइंट के साथ, आपने उसमें डिटेल में लिखा हुआ है आपने क्या क्या प्रोसीजर्स परफॉर्म किया, आपने कैसे एविडेंसेस ऑब्टेन किया और क्या आपने चेक किया। अगले साल से क्लाइंट वो सारी चीजें चेक कर लेगा कि आप क्या कैसे कैसे चेक करते हो, और वहां से लूप होल निकाल के फिर फ्रॉड कर देगा और आपको पता भी नहीं चलेगा।
इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आप एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन शेयर कर रहे हो तो उसमें आप बहुत सारी चीजें डिटेल में नहीं दे रहे हो अपने क्लाइंट को, अगर आप शेयर कर रहे हो तो, जिससे आपका वैलिडिटी ऑफ वर्क पे कोई खतरा ना आए, आपके इंडिपेंडेंस पे कोई खतरा ना आए। ठीक है सर, यस सर। इसमें एक एमसीक्यू पूछा गया था कि एक कंपनी है वो अपने प्रीवियस ऑडिटर को बोल रही है कि आप हमारे, आप अपने जो वर्किंग पेपर्स है वो हमें वापस दे दीजिए, नहीं तो हम आईसीएआई से आपकी कंप्लेन कर देंगे क्योंकि आप कॉन्फिडेंशियलिटी के खिलाफ जा रहे हैं, या फिर आपने मतलब बेसिकली आपके पास हमारी इंफॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए क्योंकि अब आप हमारे ऑडिटर नहीं है, आप प्रीवियस ऑडिटर है, तो अब हमारे वर्किंग पेपर्स वापस दे दीजिए। तो ये कंपनी ऐसा नहीं कर सकती क्योंकि वर्किंग पेपर जो है वो ऑडिटर की प्रॉपर्टी होती है, कंपनी वर्किंग पेपर्स ऑडिटर से नहीं मांग सकती है। ये आपका पूरा एमसीक्यू था। ठीक है, एक बार हमने डिस्कस कर लेते हैं अपने कॉन्सेप्ट नोट से जो भी हमने अभी तक डिस्कस किया है एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन के बारे में। एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन के बारे में हमने क्या डिस्कस किया कि हमें कंप्लीट करनी है final engagement files on timely basis after date of auditor report. Timely basis का मतलब क्या हुआ, 60 days, not more than 60 days after the date of auditor's report. अगर ये ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन, ऑडिट एंगेजमेंट है जिसमें डॉक्यूमेंटेशन रिटेंशन पीरियड हमको कैलकुलेट करना है, तो रिटेंशन पीरियड आपका होता है no shorter than, no shorter than मतलब minimum, minimum 7 years from date of auditor's report या फिर group auditor's report, whichever is later. ठीक है, यहाँ पे which ever is later आ जाएगा। लेकिन एक और बात ध्यान रखना, अगर हमने दो या दो से ज्यादा रिपोर्ट बनाई ऑन सेम सब्जेक्ट मैटर, मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट सेम है और उस पर हम दो से दो, दो या दो से ज्यादा रिपोर्ट बना रहे हैं, तो उन सब रिपोर्ट्स के लिए अलग अलग टाइम लिमिट सेपरेटली काउंट होगी। ठीक है सर, यस सर। कॉन्फिडेंशियलिटी, अब ये एक क्वेश्चन आया था आपका जिसमें बोला गया था कि आपको कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन करनी पड़ती है, सेफ कस्टडी रखनी पड़ती है, integrity, accessibility and retrievability of documentation should be maintained. मतलब डॉक्यूमेंटेशन कॉन्फिडेंशियल होने चाहिए, प्राइवेट होने चाहिए, सेफ कस्टडी में होने चाहिए, इंटीग्रिटी सही होनी चाहिए, मतलब कोई उसमें छेड़छाड़ ना कर जाए, कर पाए ऐसा होना चाहिए, एक्सेसिबिलिटी उसको हम एक्सेस कर पाए ऐसा होना चाहिए, रिट्रीवेबिलिटी मतलब वो कहीं पे गुम हो जाए तो उसका बैकअप हमारे पास पड़ा हो। ये सारे डॉक्यूमेंटेशन की क्वालिटी होनी चाहिए। और इसी एक लाइन पे आईसीएआई ने एक क्वेश्चन पूछ लिया आपके एमटीपी में, शायद एमटीपी का ही था क्वेश्चन, एक बार देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है, क्वेश्चन नंबर 12 की बात कर रहे हैं यहाँ पे, जो आपके लिए, मेरे लिए बहुत, मेरे को नहीं लगता आपके लिए बहुत ज्यादा रेलेवेंट ये क्वेश्चन आने वाला है। ये एमटीपी मार्च 24 का ये क्वेश्चन है। इसमें क्या बोल रहा है, TPX and company chartered accountant is large audit firm, it maintains audit documentation both electronically and in physical form. वो इलेक्ट्रॉनिकली भी मेंटेन करते हैं और फिजिकल फॉर्म मतलब फाइल्स के थ्रू, पेपर के थ्रू भी मेंटेन करते हैं। The physical files are neither scanned and incorporated into electronic files nor cross reference to electronic files. मतलब ये बोल रहा है जो फिजिकल फाइल्स होती है ना उसको इलेक्ट्रॉनिक फाइल से कोई नाता ही नहीं है, मतलब फिजिकल फाइल्स अपना अलग चलती है, उसको हम स्कैन करके इलेक्ट्रॉनिक फाइल्स में भी नहीं लेके आते, ना ही हम क्रॉस रेफरेंसिंग करते हैं कि अच्छा ये वाला पार्ट आपको चाहिए तो आप ये फिजिकल फाइल में मिल जाएगा, ये वाला पोर्शन देखना है तो आपको, अ, इलेक्ट्रॉनिक फाइल में मिल जाएगा, ऐसा भी हम नहीं करते हैं। ठीक है। Further, there are many instances where audit working papers do not contain details as to whether information was obtained from client or prepared by engagement team. मतलब आप अपनी ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन में ये भी नहीं लिखते कि ये इंफॉर्मेशन आपको क्लाइंट से मिली थी या फिर आपने खुद प्रिपेयर करी है।
ये कैसा डॉक्यूमेंटेशन आप मेंटेन कर रहे हो? ना तो आपके फिजिकल और ना ही आपके इलेक्ट्रॉनिक में कोई तालमेल है, ना ही आप फिजिकल को इलेक्ट्रॉनिक में कन्वर्ट करते हो स्कैन करके, और ना ही आप पता लगाते हो कि भाई आपने जो इन्फॉर्मेशन मिली है आपको एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन में वो आपको क्लाइंट से मिली थी या फिर खुद, खुद आपने प्रिपेयर करी थी, आप एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन में आप ये लिखते ही नहीं हो। How do you view above situation from point of view of quality control system in audit firm? अब ये सब देख के आपको पता तो चल जाएगा, हाँ सर इसमें क्वालिटी कंट्रोल का कुछ तो इशू है, लेकिन एज अ स्टूडेंट आप आंसर क्या लिखोगे इसमें? क्या मतलब कुछ भी हवाई बातें लिखनी पड़ेगी इसमें, क्या आंसर लिखोगे? क्योंकि ये तो हमने पढ़ा ही नहीं, ये तो ना इसे मॉड्यूल में है। वो एक लाइन है जो मैंने आपको बता दी थी, कॉन्फिडेंशियलिटी, सेफ कस्टडी वाली, इंटीग्रिटी वाली, रिट्रीवेबिलिटी वाली, एक्सेसिबिलिटी वाली, तो वो लाइन के अराउंड ही आपको सब कुछ लिखना पड़ेगा। ये आपका क्वेश्चन है एमटीपी मार्च 24 का। यहाँ पे हम देखते हैं इन्होंने क्या लिखा है। इन्होंने लिखा है एज पर SQC 1 हमें ये सब मेंटेन करना पड़ता है, जो लाइन मैंने आपको बताई थी वो। Inability to do so shows that the firm has not established policies and procedures to maintain integrity of engagement documentation. ये सब जो उन्होंने किया है इससे हमें पता लगता है कि इंटीग्रिटी उन्होंने अच्छे से मेंटेन नहीं करी है डॉक्यूमेंटेशन की, और अंडरलाइंग डेटा रिट्रीवेबिलिटी जो है वो कॉम्प्रोमाइज हो गई है अगर डॉक्यूमेंटेशन अल्टर हो सकता है, ऐड हो सकता है, डिलीट हो सकता है विदाउट फर्म्स नॉलेज, और रिट्रीवेबिलिटी भी कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी अगर ये डॉक्यूमेंट को हम अल्टर कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं विदाउट फर्म की नॉलेज। फर्म को नॉलेज भी ना हो और हमने ये सारा काम कर दिया तो रिट्रीवेबिलिटी भी कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी। ठीक है, अब इन्होंने अप्रोप्रिएट प्रोसीजर्स बता दिए, मतलब यहाँ पे कुछ भी लिख दिया, देखा आपने। अब इन्होंने अप्रोप्रिएट प्रोसीजर बता दिया कि अप्रोप्रिएट प्रोसीजर्स होना चाहिए। सबसे पहले आपको जनरेट करना है स्कैन कॉपीज, जो भी आपकी फिजिकल फाइल है उसकी स्कैन कॉपीज जनरेट करके आपको इलेक्ट्रॉनिकली स्टोर करनी चाहिए। दूसरा, इंटीग्रेट करना चाहिए स्कैन कॉपीज को into engagement files, engagement files में आपको स्कैन कॉपीज को इंटीग्रेट करना चाहिए। तीसरा, स्कैन कॉपीज को रिट्रीव एंड प्रिंट करना चाहिए एज नेसेसरी। रिट्रीव के लिए भी आपको इनेबल करना है, मतलब कि भाई अगर कहीं खो जाए आपकी स्कैन कॉपीज तो उसको आप वापस बैकअप कर सके, वो भी आपको ध्यान देना है। ठीक है, आपको आइडेंटिफाई करना है सोर्स ऑफ द डॉक्यूमेंट, मतलब ये आपको पता होना चाहिए कि भाई ये डॉक्यूमेंट आपको क्लाइंट से आया या फिर आपने खुद प्रिपेयर किया है, एंड आपको इंश्योर करना है उसकी रिलायबिलिटी को, ताकि हम उसकी रिलायबिलिटी को इंश्योर कर सके, ताकि हम पता लगा सके, ताकि हम उस पर रिलाई कर सके कि हमें कितना रिलाई करना चाहिए, हमें क्लाइंट से मिला या फिर हमने खुद प्रिपेयर किया। तो ये सारी चीजें इन्होंने मोटा मोटा ऊपर से अपने आप से ये पूरा आंसर लिखा है, जो मेरे ख्याल से आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, चलो नेक्स्ट हम बात करते हैं ownership of documentation unless otherwise specified by law regulation. सबसे पहली चीज, एक और गोल्डन रूल ऑफ ऑडिट आप ये समझ लीजिए, जहां पे भी लॉ और रेगुलेशन कुछ भी बोल रहा है, कुछ भी लॉ और रेगुलेशन करने के लिए बोल रहा है, तो law and regulation would be applicable, audit would not be applicable. जो भी आपने पढ़ा है अभी तक वो सब बेकार हो जाएगा लॉ एंड रेगुलेशन ने अगर कुछ भी उल्टा बोल दिया तो। मतलब law and regulation overrides the provisions of audit, simple आप समझ लीजिए। ठीक है, तो मैं बार बार आपको ये नहीं बताऊंगा कि लॉ और रेगुलेशन बोले तो होगा नहीं तो नहीं होगा। जहां पे भी जो भी आपको क्वेश्चन में मिल जाए कि लॉ रेगुलेशन ऐसा बोल रहा है तो वैसा ही होगा, ऑडिट में आपने जैसा पढ़ा है वैसा नहीं होगा। ठीक है, तो unless otherwise specified by law and regulation, documentation is property of firm. अगर लॉ एंड रेगुलेशन बोले कि प्रॉपर्टी जो डॉक्यूमेंटेशन है वो प्रॉपर्टी ऑफ क्लाइंट है, तो प्रॉपर्टी ऑफ क्लाइंट होगी। हमें फर्क नहीं पड़ता SQC 1 क्या बोले, हमें फर्क नहीं पड़ता एस SA 230 क्या बोले, लॉ रेगुलेशन जो बोल रहा है वैसा होगा। अनलेस लॉ रेगुलेशन कुछ बोले, प्रॉपर्टी तो फर्म की ही है ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन।
फर्म खुद के डिस्क्रिप्शन पे चाहे तो एक्सट्रैक्ट्स दे सकती है, क्लाइंट को दे सकती है, provided such disclosure does not undermine validity of work perform, उसकी वैलिडिटी ऑफ वर्क खतरे में नहीं आनी चाहिए या फिर उसकी इंडिपेंडेंस खतरे में नहीं आनी चाहिए। लास्ट टॉपिक है हमारा मॉनिटरिंग से रिलेटेड। मॉनिटरिंग का टॉपिक हम लोग कर लेते हैं। मॉनिटरिंग, मॉनिटरिंग क्या होता है ना, मॉनिटरिंग हमें करनी है क्यूसीएस की। किसकी मॉनिटरिंग करनी है? क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम की। तो उस मॉनिटरिंग के टाइम हमें कौन से फैक्टर्स कंसिडर करने हैं। अब सर सबसे पहले आप मुझे ये पूछोगे सर ये मॉनिटरिंग का मतलब क्या होता है ये तो बताइए। तो मॉनिटरिंग का मतलब ये होता है हमें ये चेक करना है कि ये जो क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम है क्या वो अप्रोप्रिएटली डिजाइंड है, क्या उसका जो डिजाइन है वो अप्रोप्रिएट है, क्या वो इफेक्टिवली इंप्लीमेंटेड है। डिजाइन तो हमने कर लिया, उसको इंप्लीमेंट भी करना पड़ेगा ना। जैसे सरकार पॉलिसीज तो बहुत सारी बनाती है लेकिन इंप्लीमेंट कितनी होती है कितनी नहीं किसको पता। तो इसलिए डिजाइन तो उसका अप्रोप्रिएट है लेकिन क्या उसको हमने इंप्लीमेंट किया इफेक्टिवली नहीं किया, वो भी हमें चेक करना पड़ता है मॉनिटरिंग में। अब डिजाइन अप्रोप्रिएट है, इसका मतलब क्या कि जो भी हमारे न्यू डेवलपमेंट्स होते हैं हमारे पीआरएल रिस्पॉन्सिबिलिटीज में, वो अपने आप क्यूसीएस के अंदर अपडेट हो जाते हैं। अगर ये अपने आप अपडेट हो जाते हैं इस तब हम बोलेंगे कि इसका डिजाइन जो है वो अप्रोप्रिएट है। डिजाइन अप्रोप्रिएट कब बोलेंगे? जब हमारे न्यू डेवलपमेंट्स, जो भी न्यू चेंजेस हो रहे हैं पीआरएल रिक्वायरमेंट्स में, वो अपने आप अपडेट हो जाते हैं क्यूसीएस में, इसका मतलब उसका डिजाइन जो है वो अप्रोप्रिएट है। और ये जो न्यू डेवलपमेंट्स है इसको अपडेट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? एंगेजमेंट पार्टनर की। एंगेजमेंट पार्टनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है न्यू डेवलपमेंट्स को अपडेट करने की मॉनिटरिंग में, मतलब क्यूसीएस, क्यूसीएस में अपडेट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी एंगेजमेंट पार्टनर की क्यों है? क्योंकि इसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है to deal with complaints and allegations. जो भी कंप्लेंट्स एंड एलिगेशंस आ रहे हैं बाहर से अंदर से कि भाई कंपनी ने इंडिपेंडेंस को कंप्लाई नहीं किया, कंपनी कॉम्पिटेंट नहीं है, ये सारे एलिगेशन से डील करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? एंगेजमेंट पार्टनर की है। और ये कैसे आपने डील किया, क्या आपने रेमेडियल एक्शंस लगाए, जो भी कंप्लेंट आई, जो भी एलिगेशंस आए उस पर क्या रेमेडियल एक्शंस लिए, वो भी अप्रोप्रिएट रेमेडियल एक्शंस लेने की रिस्पॉन्सिबिलिटी एंगेजमेंट पार्टनर की ही है। तो यहाँ पे हमने समझा, अगर आपको कोई भी क्वेश्चन आ जाए अराउंड मॉनिटरिंग के हिसाब से SQC 1 SA 220 में, या फिर क्या, क्या फैक्टर्स हमें कंसिडर करने वाले मॉनिटरिंग, तो आपको ये सारे पॉइंट्स लिखने हैं। एक बार अपने Concept Book से भी डिस्कस कर लेते हैं। मॉनिटरिंग मतलब क्या होता है? मॉनिटरिंग में ये देखना है कि जो क्यूसीएस है हमारा वो रेलेवेंट है, एडिक्वेट है, ऑपरेटिंग इफेक्टिवली है और कंप्लाइड विथ है। फैक्टर्स टू बी कंसिडर, क्या फैक्टर्स कंसिडर करना है? सबसे पहले हमें ये देखना है कि क्या क्यूसीएस अप्रोप्रिएटली डिजाइंड है एंड इफेक्टिवली इंप्लीमेंटेड है। दूसरा, अप्रोप्रिएटली डिजाइन कब होगा? जब examining whether new developments in PRL requirements are reflected in QCS। जब न्यू डेवलपमेंट्स पीआरएल रिक्वायरमेंट्स में अपने आप रिफ्लेक्ट हो जाएंगे क्यूसीएस में, तब हम बोलेंगे कि वो अप्रोप्रिएटली डिजाइंड है। ठीक है सर, यस सर। नेक्स्ट हम बात करते हैं, हमें कंडक्ट करना है मॉनिटरिंग, जिसमें हम responsibility of monitoring process assign करते हैं पार्टनर को। हम मॉनिटरिंग प्रोसेस की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो पार्टनर को असाइन करते हैं। हम पार्टनर को बोलते हैं कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मॉनिटर करना।
ठीक है, क्योंकि पार्टनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कंप्लेंट्स एंड एलिगेशंस वाला पॉइंट आएगा नेक्स्ट। और अदर पर्सन्स या फिर अदर पर्सन्स को भी कर सकते हैं with sufficient and appropriate evidence, जिसके पास सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एक्सपीरियंस हो एंड अथॉरिटी हो फर्म में। फिर dealing with complaints and allegations against firm और any employees of non compliance with professional standards by person within और आउटसाइड द फर्म, मतलब कि आपने नॉन कंप्लायंस किया प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स का, इसके इस कंप्लेंट इस कंप्लेंट्स या फिर एलिगेशन से आपको डील करना पड़ेगा, ठीक है। एंड लास्ट में taking appropriate remedial actions against personnel who did not conform to QCS। अगर कोई भी पर्सनल ने कंफर्म नहीं किया, मतलब किसी ने भी पर्सनल ने कंप्लाई नहीं किया क्यूसीएस से, तो हमें अप्रोप्रिएट रेमेडियल एक्शंस लेने पड़ेंगे, ठीक है सर। यस सर, ये आपका था पूरा चैप्टर। इसमें एक पॉइंट, एक टॉपिक जो मुझे बहुत ऐसे अंदर से deep deepest core of the heart से ऐसा लग रहा है कि ये पॉइंट आ सकता है, ये पॉइंट कुछ ना कुछ एमसीक्यू में आना चाहिए, तो वो पॉइंट पहले तो मैंने अपने रिवीजन वीडियोस में डाला था, लेकिन फिर मैंने Concept Book से नहीं निकाल दिया था, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपके Handwritten Notes में डाला हुआ है। ये पॉइंट्स आपको करना है, ये पॉइंट छोटा सा ही पॉइंट है। This are about mechanisms for review of quality control, कि भाई क्वालिटी कंट्रोल को रिव्यू करने के लिए आप तो करते हो, आप तो ईक्यूसीआर ये सब करते हो, लेकिन आईसीएआई ने भी अपने खुद के बॉडीज, गवर्नमेंट ने अपने खुद के बॉडीज बनाए हुए हैं कि वो सीए के ऊपर निगरानी रखे कि वो अपना क्वालिटी कंट्रोल सही से कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। ये सब सत्यम स्कैम्स हुए, आईबीए, ये जो अपने अलग अलग स्कैम्स हुए ना पूरे देश भर में, इससे इससे उनको ये लगा कि यार हमें ना हमें भी खुद को रिव्यू करना पड़ेगा इनके अपने इनके सर्विसेज को। तो इसलिए इन्होंने तीन बॉडी सेटअप किया, फिर तीन बोर्ड सेटअप किए, रादर तीन बोर्ड सेटअप किए। सबसे पहला था हमारे पास पीयर रिव्यू बोर्ड, दूसरा इन्होंने सेटअप किया क्वालिटी रिव्यू बोर्ड, और तीसरा इन्होंने सेटअप किया एनएफआरए, ठीक है, ये नफरा जैसे जिसको हम बोलते हैं नफरा, ठीक है। तो peer review board, quality review board और नफरा, इसके बारे में बहुत ब्रीफ ब्रीफ में, पहले आपके बहुत बड़े बड़े टॉपिक्स होते थे ये, लेकिन अब ब्रीफ ब्रीफ में आपके आईसीएआई ने दिए हुए, तो ब्रीफ ब्रीफ में मैंने आपको ये छोटा सा बना के दे दिया, इतना आप देख के चली जाइएगा। सबसे पहले हमारे पास पीयर रिव्यू बोर्ड, सर ये ये क्या होता है, काउंसिल ऑफ आईसीएआई के अंदर ही बनता है, मतलब जैसे बोर्ड कमेटी के अंदर ऑडिट कमेटी बनती है ना, वैसे ही काउंसिल ऑफ आईसीएआई के अंदर ही एक पीयर रिव्यू बोर्ड बनता है। ये किस पे ध्यान देता है, एनहांसिंग क्वालिटी ऑफ वर्क, जो हम ऐसे चार्टर्ड अकाउंटेंट वर्क कर रहे हैं उसकी क्वालिटी को इंक्रीज करना, एनहांस करना, इसका मेन मोटिव होता है। तीसरा, अगर अनक्वालिफाइड रिपोर्ट, मतलब इसमें भी क्या होता है, बेसिकली रिव्यू होता है, फिर जो रिव्यूअर होता है ना, पीयर रिव्यूअर जिसको हम बोलते हैं, वो पीयर रिव्यूअर एक रिपोर्ट देता है। अगर वो अनक्वालिफाइड रिपोर्ट दे रहा है तब हमें एक पीयर रिव्यू सर्टिफिकेट मिलता है। उस पीयर रिव्यू सर्टिफिकेट का हम क्या करते हैं, वो पीयर रिव्यू सर्टिफिकेट हमें एलिजिबल बनाता है to accept audit of listed entities. वो peer review certificate is mandatory. वो सब अपनी रिक्वायरमेंट से अलग अलग कि कौन सी कंपनी का आपको ऑडिट करना है तो आपको पीयर रिव्यू सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो अलग अलग वो आपके सिलेबस में नहीं है। तो आपको बस इतना ध्यान देना है कि अगर अनक्वालिफाइड रिपोर्ट उसने दे दी तो मतलब सब कुछ सही है, तो हमें पीयर रिव्यू सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अगर उसने क्वालिफाइड रिपोर्ट दे दी तो हमें पीयर रिव्यू सर्टिफिकेट तो मिलेगा नहीं, उसके बाद उसके साथ ही साथ हमें एक date of follow on review मिल जाएगा, मतलब कि अब वापस से आपका रिव्यू इस तारीख को होने वाला है, ऐसा हमें वो लोग बता देंगे, और हमें वापस से अपनी क्वालिटी को कंट्रोल करना पड़ेगा, क्वालिटी मेंटेन करनी पड़ेगी, और वापस से वो हमारा एनालिसिस करेंगे।
ये पूरे पॉइंट्स है आपके पीयर रिव्यू बोर्ड के। अब हम बात करते हैं आपके क्वालिटी रिव्यू बोर्ड के साथ। क्वालिटी रिव्यू बोर्ड क्या होता है? ये आपकी मिलीभगत होती है central government and council of ICAI के साथ। मतलब काउंसिल ऑफ आईसीएआई के भी कुछ मेंबर्स होते हैं और आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के भी कुछ मेंबर्स होते हैं। ये फोकस करता है आपका रिस्क बेस्ड अप्रोच में। रिस्क बेस्ड अप्रोच का मैं आपको एग्जांपल दूं ना, सपोज एक उन्होंने किसी एक क्लाइंट का ऑडिट किया जो ऑटोमेटिव सेक्टर में, उसमें कुछ उसको फ्रॉड मिल गया ऑडिटर के द्वारा, ठीक है, मतलब कुछ ऑडिटर ने कुछ लैप्सेस किए थे उसका वो मिल गया उसको। फिर उसने वापस से एक क्लाइंट का और ऑडिट किया जो ऑटोमेटिव सेक्टर में था, उसके फिर से हमको ऑडिट करके फ्रॉड मिल गए। तो अब क्या है, रिस्क बढ़ गया ऑटोमेटिव सेक्टर में, तो वापस से अब वो तीसरी कंपनी का एक और ऑडिट करेंगे जो जिसका भले ही हमको कोई सस्पिशन ना हो, कोई डाउट ना हो, फिर भी वो तीसरी कंपनी को ऑडिट करेंगे क्योंकि उनको उनका रिस्क बढ़ गया उस पर्टिकुलर ऑटोमेटिव सेक्टर में। यही रिस्क बेस्ड ऑडिट अप्रोच हम अपने रेगुलर ऑडिट में भी करते हैं, जो हम अभी सीखेंगे ना पूरा ये जो स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग है, ये पूरा रिस्क बेस्ड अप्रोच पे ही चलता है कि भाई जहां आपको ज्यादा रिस्क दिख रहा है वहां आप ज्यादा प्रोसीजर्स करिए, जहां आपको कम रिस्क दिख रहा है वहां आप कम प्रोसीजर्स करिए। यही रिस्क बेस्ड ऑडिट अप्रोच हम क्वालिटी रिव्यू बोर्ड भी फॉलो करता है और यही हम भी फॉलो करते हैं एज एन ऑडिटर, ठीक है। यस सर। ये क्या करता है, ये चार, ये तीन चीज पे डिवाइड करता है, ये तीन चीज में देखता है क्वालिटी ऑफ वर्क को। सबसे पहले रिव्यू करता है क्वालिटी को, रिकमेंड करता है काउंसिल को और गाइड करता है मेंबर्स को। क्या करता है, रिव्यू करता है क्वालिटी को, फिर उसके बाद रिकमेंड करता है काउंसिल को कि इन्होंने अच्छे से क्वालिटी मेंटेन करी थी या नहीं करी थी, और गाइड करता है मेंबर्स को। मेंबर्स मतलब आईसीएआई के जो मेंबर्स है, सीए मेंबर्स को। एंड लास्ट में अब जाता है हमारे पास नफरा। नफरा आया गया था, नफरा लाया गया था अंडर कंपनीज एक्ट 2033, ठीक है। ये किस पे लगता है मेनली आपके इस पे इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत अलग अलग थ्रेशोल्ड्स है, वो मेरे इंपॉर्टेंट नहीं है नए सिलेबस में। आपको बस इतना ध्यान रखना है, लिस्टेड एंटिटी बड़ी बड़ी एंटिटी पे लगता है, ये लिस्टेड एंटिटी पे लगता है, इंश्योरेंस कंपनी पे लगता है, बैंकिंग कंपनी पे लगता है। नफरा क्या करता है, मॉनिटर करता है आपके कंप्लायंस को कि आप, क्या आप कंप्लाई कर रहे हो जो भी आपकी क्वालिटी कंट्रोल पॉलिसीज है उसके साथ। दूसरा ओवरसी करता है क्वालिटी को, आपकी क्वालिटी देखता है। तीसरा आपको सजेस्ट करता है मेजर्स के बारे में। एंड चौथा इन्वेस्टिगेशन करता है ऑडिटर्स का कि आपने क्या सही से काम किया या फिर नहीं किया। ये चार काम आपके नफरा करता है और नफरा सबसे बड़ा होता है और सबसे पावरफुल होता है और सब का जो डेफिशिएंसीज है वो ये नफरा ही निकालता है। अभी नफरा बहुत सारे एक्शंस ले रहा है अपने मेनली बिग फोर्स में, आपने देखे होंगे न्यूज़ में शायद। अब ये तीन चीज आपको बस पढ़ लेनी है। एक चीज लास्ट में ध्यान रखना कि क्यूआरबी ना सबसे बड़ा होता था पहले जब तक नफरा नहीं आता, लेकिन अब क्यूआरबी का काम इतना सिर्फ रह गया है कि क्यूआरबी या तो छोटी कंपनीज का ऑडिट करेगा, जो छोटी कंपनी को रिव्यू करेगा जो नफरा के अंडर नहीं आते, नफरा में सारी बड़ी बड़ी कंपनीज आती है, तो नफरा के अंडर जो भी नहीं आता वो क्यूआरबी करेगा, या फिर नफरा बोल दे कि जा ठीक है इसका रिव्यू कर ले तो फिर क्यूआरबी कर देगा। पहले क्यूआरबी बड़ा होता था, अब नफरा बड़ा हो गया है। सिंपल यही चीज लिखी गई है कि QRB can review quality of members only for entities other than those specified under NFRA rules. जो नफरा रूल्स के अंदर है वो नफरा ही करेगा, उसके अलावा जो भी है वो क्वालिटी रिव्यू बोर्ड करेगा। And those referred to QRB by NFRA, अगर नफरा रेफर कर दे क्यूआरबी को तो वो फिर वो रिव्यू कर सकता है।
ये आपके थे हमारे सारे टॉपिक। एक दो पॉइंट आपके एमसीक्यूज के आए गए थे जो मैं आपको बता देता हूँ। सारे एमसीक्यूज, सारे इंटीग्रेटेड केस सिनेरियो हम साथ साथ में कवर कर रहे हैं, अगर आपने देख लिया हो तो। दो पॉइंट थे, ऑडिट प्लान हमने डॉक्यूमेंट नहीं किया, आपका SA 220 का वायलेशन है। ऑडिट प्लान SA 220 क्यों? क्योंकि SA 220 पर्टिकुलरली ऑडिट प्लान की बात कर रहा है, audit plan is particular audit engagement, इसलिए यहाँ पे SA 220 का वायलेशन है। ऑडिट प्लान आपने नहीं बनाया और SA 220 का वायलेशन कर दिया। रोमम आपने डॉक्यूमेंट नहीं किया, रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट अगर आपने डॉक्यूमेंट नहीं किया कि आपने कैसे कैलकुलेट किया रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट, तो भी आपका SA 220 का वायलेशन है। अगर आपने एएस का रेफरेंस दे दिया, यहाँ पे एस नहीं लिखा है, इट इज एएस, एएस का अगर आपने रेफरेंस दे दिया इन डेज फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आप बना रहे हो इंड एएस के बेसिस पे, लेकिन आपने रेफरेंस दे दिया एएस का, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स का, तब आपका ये SA 220 का वायलेशन है। कुछ क्वेश्चन है मैं आपको बता देता हूँ, कुछ क्वेश्चन हमने यहाँ पे लिख के रखे, थर्टीन और फोर्टीन क्वेश्चन हमको करने, वो भी हम करने वाले हैं। ओल्ड कोर्स के ये क्वेश्चन है, Part 1 का जो है क्वेश्चन नंबर 6 और 11 है, ये आपको काट देना है, आपको करना ही नहीं है, यहाँ पे मैंने भी नहीं करवाया, ये आपका ओल्ड कोर्स का है, कोई रिलेवेंट नहीं है आपका। Part 2 में आपका क्वेश्चन नंबर 7 जो है वो ओल्ड कोर्स का है, वो आपको काट देना, बाकी सारे क्वेश्चन आप करके आ जाइए। अगर आपको कोई डाउट हो तो व्हाट्सएप पे पूछ लीजिए। अभी हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 और 14 क्या कहना चाह रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 13 हमारा कहाँ है, इसके नीचे वाला है क्वेश्चन नंबर 13 कॉम्प्रिहेंसिव। यहाँ पे आप देखेंगे कुछ कुछ चैप्टर्स में मैंने आपको कॉम्प्रिहेंसिव करके हेडिंग डाली हुई है। कॉम्प्रिहेंसिव मतलब वो क्वेश्चंस जो हमें चैप्टर के लास्ट में करने हैं, लास्ट में हमें समझ में आएगा, जो पर्टिकुलर किसी पॉइंट से रिलेटेड नहीं है। और ऐसे मैंने कॉम्प्रिहेंसिव एसे लिस्ट करके भी डाला हुआ है, ऐसे क्वेश्चंस करके भी आप अगर इंडेक्स देखेंगे ना, ये मेरा इंडेक्स है, यहाँ पे कॉम्प्रिहेंसिव एसे क्वेश्चंस है। तो इसमें बेसिकली वो सारे क्वेश्चंस है जिसमें बहुत सारे टॉपिक्स मिक्स हो रहे हैं, या तो बहुत सारे एसेज मिक्स हो रहे हैं, या फिर प्रोफेशनल एथिक्स मिक्स हो रहा है, कारो मिक्स हो रहा है। तो सारे कॉम्प्रिहेंसिव एसेज करके मैंने यहाँ पे 14 पेज में आपके वो क्वेश्चन दिए हुए हैं कि जब पूरा ऑडिट हमारा हो जाएगा तब हम ये सारे क्वेश्चन करेंगे कॉम्प्रिहेंसिव एसे वाले। ठीक है सर, यस सर। तो अभी हम पहले 13 14 कर लेते हैं। 13 14 कहाँ है? 13 14 ये रहा, ये रहा, हाँ। तो MNP and company a firm of auditors is appointed by a bank to conduct stock audit of a borrower. हम ऑडिट कर रहे हैं, स्टॉक ऑडिट कर रहे हैं एक बोरोवर का। It deputes one of its paid chartered accountant employees Sudhanshu to conduct above state stock audit. और हम अपनी फर्म में से एक सुधांशु बंदे नाम के बंदे को भेज रहे हैं जो पेड चार्टर्ड अकाउंटेंट है हमारा। He leverages it as an opportunity to prevail upon the client to get the accounts audited from their firm. मतलब हम गए थे स्टॉक ऑडिट करने के लिए, सुधांशु क्लाइंट के साथ डील करके आ गया कि आप अपना ऑडिट जो मेन ऑडिट होता है स्टैट्यूटरी ऑडिट, वो भी आप हमारे साथ ही करवाओगे। He also assures the client of a clean stock audit report without adverse comment as a quid pro quo. और क्योंकि आप हमारा अपना स्टैट्यूटरी ऑडिट भी हमारे साथ ही करवा रहे हो, इसलिए मैं आपके स्टॉक ऑडिट में क्लीन रिपोर्ट दे दूंगा, आप टेंशन मत लो, मैं आपके स्टॉक ऑडिट रिपोर्ट में क्वालिफाइड रिपोर्ट नहीं दूंगा। आप मुझे बताइए, इस अप्रोच ऑफ सुधांशु प्रॉपर नहीं? सर बिल्कुल प्रॉपर नहीं है, क्वालिटी कंट्रोल को फॉलो नहीं कर रहे हैं। How does it reflect upon quality control system of the firm? तो यहाँ पे इन्होंने ये बोला है कि भाई approach of Sudhanshu is not proper, such such practices violate code of ethics. हमारे कोड ऑफ एथिक्स को वायलेट कर रहे हैं क्योंकि इट इज नॉट एथिकल कि हम भाई एक काम के बदले दूसरा काम खराब कर दे।
ठीक है, एक स्टैट्यूटरी ऑडिट लेने के बदले हमने स्टॉक ऑडिट रिपोर्ट में क्लीन रिपोर्ट इशू कर दी, ऐसा हम नहीं कर सकते। ठीक है, it reflects poorly upon quality control system of the firm, which requires that quality control policies and procedures should be documented and communicated to the firm's personnel. हमको डॉक्यूमेंट करना चाहिए और कम्युनिकेट करना चाहिए फर्म के पर्सनल को। ये हमारा पर्सनल है सुधांशु, इसलिए यहाँ पे फर्म पर्सनल की बात हो रही है। It shows that the firm's personnel are not properly sensitized regarding requirements of SQC 1. इससे हमें यह पता चलता है कि हमारे जो फर्म के पर्सनल है इनको हमने बहुत अच्छे से क्वालिटी कंट्रोल के इंपॉर्टेंस के बारे में नहीं बताया है। अगर हमने उनको बहुत अच्छे से हमारे क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम के रिक्वायरमेंट्स के बारे में बताया होता तो आज वो ये काम करके नहीं आते। ये खुद से लाइन लिखी हुई है बेसिकली इन्होंने, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपके आएगा भी नहीं वैसे, ठीक है, नो डोंट वरी। नेक्स्ट हम बात करते हैं, आएगा नहीं मतलब ये डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन नहीं आएगा वैसे मैं बोल रहा था। Uh, RST and company, a firm of chartered accountants, are auditors of a listed company engaged in manufacturing of heavy machinery components. The audit report for the year 21-22 also included report on matters listed in CARO 2020. मतलब CARO 2020 के हिसाब से भी इन्होंने कुछ रिपोर्टिंग कर रखी है। While reporting under clause 7A of said order relating to regularity of undisputed statutory dues by the company, मतलब 7A में हमें ना statutory dues, undisputed statutory dues के बारे में बताना पड़ता है कि कंपनी ने क्या स्टैट्यूटरी ड्यूज पे किए थे या नहीं किए थे, और सिक्स अगर पे नहीं किए थे तो सिक्स मंथ्स के बाद वाले जितने भी स्टैट्यूटरी ड्यूज है वो हमें बताने पड़ते थे, ठीक है। ये कारो से रिलेटेड क्वेश्चन है, आपको लग रहा होगा कारो से रिलेटेड है, कारो से रिलेटेड नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे डाला है। यहाँ पे क्या बोल रहा है, The auditor have commented that company is generally regular in depositing statutory dues to appropriate authorities. Is above reporting qualitative and in line with requirements of SA 220. अब बताइए क्या ये SA 220 के अकॉर्डिंग है या नहीं है। तो एक बात मैं आपको बता देता हूं, कारो हम पढ़ने वाले हैं, वहां पे अभी तक हमने पढ़ा नहीं है कारो। कारो में हम ये देखेंगे कि ये जो कोई क्लॉज नंबर 7 है इसमें हमें डिटेल में बताना पड़ता है कि कौन कंपनी ने कौन कौन से स्टैट्यूटरी ड्यूज पे किए, कब कब पे किए, क्या कंपनी ने किसी में ओवरड्यू किया था, और अगर ओवरड्यू किया था तो क्या वो 6 मंथ्स के बाद वाला ओवरड्यू था। यहां पे ऑडिटर ने क्या किया है, यहां पे ऑडिटर ने सिंपली लिख दिया कि कंपनी जनरली रेगुलर है स्टैट्यूटरी ड्यूज को पे करने के लिए। क्या ये सही था? क्या ये रिपोर्टिंग क्वालिटेटिव है? इससे मुझे कोई मतलब है, इससे मुझे कुछ क्वालिटी प्रोवाइड हो रही है क्या, इससे मुझे कुछ वैल्यू प्रोवाइड हो रही है? नहीं सर। तो इसलिए हम यहाँ पे बोलेंगे कि this quality, this reporting is not qualitative, the reporting under CARO 2020 is not proper, hence the audit does not comply with the regulatory and legal requirements. इसलिए आप रेगुलेटरी और लीगल रिक्वायरमेंट से कंप्लाई नहीं कर पा रहे हो क्योंकि आपने रिपोर्टिंग जो है वो गलत दे दी है। ये आपका था पूरा SQC 1 and SA 220, और यहाँ पे मैंने आपको सारे क्वेश्चंस बता दिए जो आपको करने हैं। अब हम जल्दी से पूरा का पूरा SQC 1 and SA 220 जल्दी से पूरा एकदम क्विक वे में डिस्कस कर लेते हैं कि हमने अभी तक क्या-क्या सीखा इस पूरे चैप्टर में और कैसे कैसे हमने उसको क्या-क्या फ्लो बना के हमने कैसे कैसे मेमोरी टेक्निक्स बना के हमने समझाई है पूरा। तो शुरू करते हैं हमारा सबसे super quick revision. SQC 1 and SA 220 की बात करेंगे। नाम वाम ठीक है, नाम वाम आपका आएगा नहीं, जो आएगा मैं आपको बताऊंगा। सारे टाइप्स पे लगता है SQC 1, ये हमारा सिर्फ ऑडिट पे लगता है, ये पूरे फर्म पे लगता है, ये आपका पर्टिकुलर ऑडिट एंगेजमेंट पे लगता है। इसके ऑब्जेक्टिव की बात करूं तो हमारा ऑब्जेक्टिव सिर्फ एक है कि हमें क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम ऐसा बनाना है जो हमें रीजनेबल अश्योरेंस प्रोवाइड करे कि हम अपनी पीआरएल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को फुलफिल करते हैं और हमारे रिपोर्ट जो है वो अप्रोप्रिएट है। एलिमेंट्स की बात करें, सबसे पहला एलिमेंट है leadership responsibility for quality within the firm. इसमें हमें ये देखना है कि जो हमारा क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम है वो ओवरराइड कर रहा हो बिजनेस स्ट्रेटेजी को। और अगर हमारे पास क्वेश्चन आ जाए what are the considerations to uphold quality, तो अपहोल्ड क्वालिटी करना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो करती है ये पॉलिसी बना के। पॉलिसी बनाने के लिए हमें चाहिए इंफॉर्मेशन अबाउट क्लाइंट। क्लाइंट की इंफॉर्मेशन के लिए हमें अपने रिसोर्सेज जो है सफिशिएंट रिसोर्सेज को डेडिकेट करना पड़ेगा ताकि हम क्लाइंट की इंफॉर्मेशन ले पाए, जिससे हम पॉलिसी बना पाए, जिससे हम मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफिल कर पाए। अब बात करते हैं दूसरा आता है SA 220 में leadership responsibility for quality on audit. Engagement partner की रिस्पॉन्सिबिलिटी है हर एक ऑडिट पे क्वालिटी को मेंटेन करना। Engage actions of engagement partner emphasize करना चाहिए कि क्वालिटी इज एसेंशियल, मतलब quality is necessary and quality is important. Importance क्यों है क्वालिटी की? क्योंकि it helps us to comply with बाहर वाली एंड अंदर वाली। बाहर वाली मतलब पीआरएल के साथ, अंदर वाली मतलब फर्म्स के क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम के साथ। पीआरएल के साथ बाहर अंदर वाले के साथ कंप्लाई नहीं किया तो भी चलेगा, बाहर वाले के साथ कंप्लाई करना है क्योंकि पीआरएल के साथ अगर कंप्लाई नहीं किया तो टीम जो है वो कंसर्न रेज कर सकती है विदाउट फियर, बिना कोई डर के वो कंसर्न रेज कर सकती है। और अगर हमने कंप्लाई कर लिया मतलब हमारे रिपोर्ट्स जो है वो अप्रोप्रिएट है। एथिकल रिक्वायरमेंट्स की बात करेंगे, सेकंड एलिमेंट है हमारा एथिकल रिक्वायरमेंट्स, मतलब इंडिपेंडेंस की बात हो रही है और independence is a basic requirement. अगर एथिकल रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग कोई भी टॉपिक आ जाए, कोई भी क्वेश्चन आ जाए, तो आपको ये लिखना है कि इंडिपेंडेंस की जो रिक्वायरमेंट्स है सबसे पहले आपको कम्युनिकेट करना है सारे पर्सनल को। आपको ये देखना है क्या वो इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट्स के अगेंस्ट हमारे कोई थ्रेट्स है या नहीं है। आपको आइडेंटिफाई करना है, इवेल्युएट करना है थ्रेट्स को। अगर कोई थ्रेट्स है तो आपको एक्शंस लेना है टू एलिमिनेट those threats या फिर reduce those threats to an acceptably low level through safeguards. और अगर वो नहीं हो पा रहा है तब आपको करना है विड्रॉ, ठीक है। और ये सारे जो भी ब्रीचेस हुए हैं ये आपको नोटिफाई करने हैं अपने फर्म को। अब एक और बात कर लेते हैं, रिटर्न कंफर्मेशन लेना है आपको इंडिपेंडेंस रिक्वायरमेंट्स का from all your personnel annually. And एक और इसमें बात आती है फैमिलियरिटी थ्रेट की। फैमिलियरिटी थ्रेट मतलब जब एक ही इंसान को हम यूज करते हैं for long period of time, prolonged period of time, तब फैमिलियरिटी थ्रेट आता है। इसका सेफगार्ड या तो आप रोटेट कर दो उस ऑडिटर को या फिर आप ईक्यूसीआर करवा लो। लिस्टेड एंटिटी के केस में ईपी को रोटेट करना ही पड़ता है इन एटलीस्ट सेवन ईयर्स, मतलब मैक्सिमम सेवन ईयर्स तक आप ईपी रह सकते हो। अगर सोल प्रोप्राइटर है तो सिर्फ वो पांच साल की लिमिट लग जाती है, उसमें सात साल की लिमिट नहीं लगती है। Acceptance and continuance of client relationship की बात करें, थर्ड एलिमेंट है, इसमें आपको ऑब्टेन करना पड़ता है vital information about client. And इसमें वाइटल इंफॉर्मेशन क्लाइंट तो है ही नहीं, इसमें तो फर्म है। क्लाइंट के बारे में आपको सिर्फ इंटीग्रिटी पता करनी है, फर्म के बारे में आपको कॉम्पिटेंस भी पता करनी है और एथिकल रिक्वायरमेंट्स भी पता करनी है। और ऐसे 220 के केस में आपको इन दोनों के बीच में अगर करंट या प्रीवियस ऑडिट एंगेजमेंट में कोई सिग्निफिकेंट मैटर्स हुए थे तो उनको भी कंसिडर करना है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं क्या क्या इश्यूज, अगर ये सब करने के टाइम आपको कोई इश्यूज आइडेंटिफाई हुए तो आपने कैसे उनको रिजॉल्व किया, उसको आपको डॉक्यूमेंट करना है। अब एक पॉइंट लेते हैं अपना इंटीग्रिटी। इंटीग्रिटी के लिए हमें क्या चेक करना है, सबसे पहले हमें चेक करना है कि क्यों वो हमें अपॉइंट कर रहा है और क्यों उसने प्रीवियस फर्म को अपॉइंट नहीं किया था, non reappointment of previous firm. फिर वो क्या बिजनेस कर रहे हैं, नेचर ऑफ ऑपरेशंस कैसे बिजनेस कर रहे हैं, उसकी आइडेंटिटी एंड बिजनेस रेपुटेशन और उसका एटीट्यूड क्या है ओनर्स का। एटीट्यूड मतलब क्या, क्या वो हमें कम काम करवाएंगे, मतलब लिमिटेशन ऑफ स्कोप डाल देंगे, या वो हमें कम फीस पे करेंगे, फीस लो पे करेंगे क्योंकि उनके मनी लॉन्ड्रिंग से पैसा नहीं आ रहा है। ठीक है, यस सर। नेक्स्ट हम बात करते हैं capabilities, competence, time and resources की। जो हेडिंग है उसके अंदर ही इसका आंसर है। कैपेबिलिटीज की बात कर लूं तो आपके पास क्या नॉलेज है उस इंडस्ट्री की और क्या आपके पास उस एक्सपीरियंस है उस पीआरएल, पीआरएल का। कॉम्पिटेंस के लिए कुछ भी नहीं है। टाइम के लिए क्या आप डेडलाइन में काम कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे। रिसोर्सेज की क्या आपके पास सफिशिएंट पर्सनल है, नहीं है तो ईक्यूसीआर आप एक्सपर्ट ले आओ, नहीं है तो फिर ईक्यूसीआर ले आओ। अब बात करते हैं आपको अपने एंगेजमेंट एक्सेप्ट कर ली, उसके बाद आपको कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है जो अगर आपको पहले मिल गई होती तो आप एंगेजमेंट को डिक्लाइन कर लेते। तो आपको सबसे पहले अपनी पीआरएल रिस्पॉन्सिबिलिटीज देखनी है कि क्या आपको उन बंदों को अपॉइंट करना है, उन बंदों को बताना है जो इसने आपको अपॉइंटमेंट किया था, या फिर आपको रेगुलेटर्स को बताना है। दूसरा आपको देखना है क्या पॉसिबिलिटी है विड्रॉइंग की। अगर पॉसिबिलिटी है विड्रॉइंग की तो आपको पॉलिसीज ऑन विड्रॉल बताने हैं, वो पॉलिसीज ऑन विड्रॉल किन किन इश्यूज को एड्रेस कर रहे होंगे। सबसे पहले आपको डिस्कस करना है मैनेजमेंट के साथ क्या विड्रॉ करने वाले और फिर फर्म क्या एक्शन ले सकता है। फिर आप, आपको अगर लगता है विड्रॉ करना, आपको लगता है कि हाँ आपको विड्रॉ करना चाहिए, तब आपको मैनेजमेंट के साथ डिस्कशन, डिस्कशन करना चाहिए आपके रीजन फॉर विड्रॉवल। फिर आपको अपनी पीआरएल रिस्पॉन्सिबिलिटीज वापस से देखनी है जो आपने पहले देखी थी कि आपको जिसने अपॉइंटमेंट किया उसको बताना चाहिए, जो रेगुलेटर्स है उसको बताना चाहिए, और आपको फिर सिग्निफिकेंट इश्यूज सारे जो भी आपको मिले अभी तक वो सारे सिग्निफिकेंट इश्यूज आपको डॉक्यूमेंट करने हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं ह्यूमन रिसोर्सेज के बारे में। बहुत सिंपल है, ह्यूमन रिसोर्सेज में आपको याद आना चाहिए सबसे most important human resources engagement partner. Engagement partner की रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपको याद आनी चाहिए। एंगेजमेंट पार्टनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है सबसे पहले ये चेक करना कि क्या वो खुद कॉम्पिटेंट है, क्या वो खुद कैपेबल है, क्या वो खुद टाइम है, क्या उसके पास टाइम है, क्या उसके पास रिसोर्सेज है। दूसरा, ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्या ये डिफाइंड है और क्या ये उसको पता है, खुद को पता है, कम्युनिकेटेड है। एंड तीसरा, क्या ये कम्युनिकेटेड टू क्लाइंट है या नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एंगेजमेंट परफॉर्मेंस की। आपको कंसल्टेशंस लेनी है, वो डिफिकल्ट और कंटेंशियस मैटर्स में आप कंसल्टेशन ले सकते हो, विद इन द फर्म भी ले सकते हो, आउटसाइड द फर्म भी ले सकते हो। अब हम बात करते हैं सबसे बड़ा टॉपिक जो आता है हमारा AQCR। सबसे पहले वो सीए होना चाहिए, मेंबर ऑफ आईसीएआई होना चाहिए, सुटेबली क्वालिफाइड होना चाहिए, एक्सटर्नल पर्सन होना चाहिए, external person to the team, या फिर वो टीम भी हो सकती है, इंडिविजुअल्स के अलावा वो टीम भी हो सकती है, टीम ऑफ इंडिविजुअल्स भी हो सकती है। लिस्टेड एंटिटी के केस में जो उसके पास एक्सपीरियंस है और जो अथॉरिटी है वो सेम एज एंगेजमेंट पार्टनर होना चाहिए। दूसरा, लिस्टेड एंटिटी में तो ऑब्वियसली EQCR जो है वो मैंडेटरी, अदर्स में वो फर्म के क्राइटेरिया पे डिपेंड करता है, फर्म का क्या क्राइटेरिया है EQCR को अपॉइंट करने के लिए। वो जजमेंट को, वो सिग्निफिकेंट जजमेंट को रिव्यू करता है, उसको अपॉइंट करने से एंगेजमेंट पार्टनर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो है वो रिड्यूस नहीं होती है। अब बात करते हैं हम लोग SQC 1 के बारे में। SQC 1 में लिखा गया है कि कंसल्टेशंस विद EQCR आप ले सकते हो, मतलब पहले तो लिखा गया है आप नहीं ले सकते क्योंकि EQCR को ऑब्जेक्टिव रखना है, उसको आप पार्टिसिपेट नहीं करवा सकते अपने ऑडिट में, उससे आप डिसीजन मेकिंग नहीं करवा सकते। ईपी चाहे तो ले सकता है कंसल्टेशन, लेकिन एक बात ध्यान रखना वो ऑब्जेक्टिविटी और एलिजिबिलिटी कॉम्प्रोमाइज ना हो जाए।
ठीक है, ईपी हिमसेल्फ अपॉइंट नहीं कर सकता ईक्यूसीआर को, और फॉर्मल एंगेजमेंट लेटर होना चाहिए ईक्यूसीआर और ईपी के बीच। अगर सिग्निफिकेंट कंसल्टेशन ले रहे हो तो देखना ईक्यूसीआर की ऑब्जेक्टिविटी ना अपॉइंट हैम्पर हो जाए, कॉम्प्रोमाइज हो जाए। अगर वो कॉम्प्रोमाइज हो रही है तो दूसरे पर्सन को या तो ईक्यूसीआर अपॉइंट कर दो या फिर दूसरे पर्सन से कंसल्टेशन ले लो। Matters which required which need to be considered by EQCR in listed entities, क्या क्या मैटर्स है? सबसे पहला इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट मैटर है ईक्यूसीआर के लिए इंडिपेंडेंस। तो उसको इंडिपेंडेंस देखना, अगर इंडिपेंडेंस नहीं है मतलब ये सिग्निफिकेंट रिस्क है। ये रिस्क सिग्निफिकेंट है, ये कैसे पता चला? जजमेंट के बेसिस पे पता चला। जजमेंट के बेसिस पे हमें ये भी पता चलता है कि क्या मिसस्टेटमेंट सिग्निफिकेंट है या नहीं है। अगर कोई मिसस्टेटमेंट सिग्निफिकेंट है तो हमें ये देखना है, वर्किंग पेपर्स को सिलेक्ट करके हमें ये देखना है जो भी कंसल्टेशन है और कंक्लूजन है वो अप्रोप्रिएट है या नहीं है। अगर नहीं है तो मैनेजमेंट को कम्युनिकेट करना है और अपने रिपोर्ट्स देखना है क्या वो रिपोर्ट्स अप्रोप्रिएट है या नहीं है। SA 220 की बात करते हैं, उसमें बोला गया ईपी की रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में with respect to EQCR। With respect to EQCR EP की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सबसे पहले ये देखना क्या ईपी, क्या ईक्यूसीआर को हमने अपॉइंट किया है, हम वो उसके साथ डिस्कस करने सिग्निफिकेंट मैटर्स, और हमें अपनी रिपोर्ट को तब तक नहीं निकालना है जब तक ईक्यूसीआर कंप्लीट ना हो जाए। अब ईक्यूसीआर क्या करेगा? ईक्यूसीआर करेगा इवैल्यूएट करेगा सिग्निफिकेंट जजमेंट्स को। ईक्यूसीआर सिग्निफिकेंट जजमेंट्स को कैसे इवैल्यूएट करेगा? सबसे पहले वो डिस्कस करेगा विद एंगेजमेंट पार्टनर। अगर एंगेजमेंट पार्टनर बोला हाँ सब कुछ सही है फिर भी हम उसको नहीं मानेंगे, हम अपने डॉक्यूमेंटेशन को रिव्यू करेंगे। डॉक्यूमेंटेशन में एक्जैक्टली क्या रिव्यू करेंगे? Audit report and financial statements को रिव्यू करेंगे। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तो ठीक है, ऑडिट रिपोर्ट को क्यों हम रिव्यू करेंगे? क्योंकि हम कंक्लूजन्स ये देखना चाह रहे हैं कि कंक्लूजन्स अप्रोप्रिएट थे या नहीं थे। नेक्स्ट हम बात करते हैं SA 220 में matters to be considered by IQCR in case of listed entities, same as SQC 1, मतलब आपको इंडिपेंडेंस देखना है, आपको कंसल्टेशंस एंड कंक्लूजन्स देखना है, आपको सिग्निफिकेंट जजमेंट्स एंड कंक्लूजन्स देखना है, सेम है। नेक्स्ट हम बात करते हैं SQC 1 and SA 220 में ईक्यूसीआर के डॉक्यूमेंटेशन क्या हो गई, ईक्यूसीआर को क्या डॉक्यूमेंटेशन मेंटेन करना है, उसको ये देखना है क्या सारे प्रोसीजर्स परफॉर्म हो गए, क्या टाइमली सारे प्रोसीजर्स परफॉर्म हो गए, बिफोर ऑडिट कंप्लीट हो गए, एंड कोई अनरिजॉल्व मैटर्स मेरे ध्यान में तो नहीं है जो अनरिजॉल्व है और जिसकी वजह से अप्रोप्रिएट नहीं होता रिपोर्ट। ठीक है, SA 220 में एंगेजमेंट पार्टनर को क्या डॉक्यूमेंट करना है, उसको ये देखना है क्या उसने एक्सेप्टेंस एंड कंटिन्यूएंस से रिलेटेड जितने भी मैटर्स है उसको वो डॉक्यूमेंट करना है। अगर येस उसने एक्सेप्टेंस कंटिन्यू किया था तो क्या इंडिपेंडेंस को हमने कंप्लाई किया कि नहीं किया, वो मैटर्स उसको डॉक्यूमेंट करना है। अगर इंडिपेंडेंस को कंप्लाई नहीं किया तो क्या इश्यूज थे, कैसे हमने रिजॉल्व किया, वो हमें देखना है। एंड लास्ट में क्या कंसल्टेशन थी इश्यूज को रिजॉल्व करने के लिए और उसका क्या नेचर एंड स्कोप था, वो हमें चेक करना है। बहुत एफिशिएंटली, बहुत जल्दी भी, बहुत इफेक्टिवली मैं आपका ये पूरा रिवीजन जो है वो करवा रहा हूँ। अगर आपने ये सारी चीजें अच्छे से कर ली तो यही रिवीजन को अगर आप दो तीन बार सुनेंगे, क्योंकि 1.7 व्यूज है आपके, यही रिवीजन को दो तीन बार सुनेंगे और साथ साथ में लेके बैठेंगे तो आपको ये सारे पॉइंट्स, सारे आ, क्या बोलते हैं उसको, कहानियां जो मैं आपको बता रहा हूँ, वो कहानियां, वो स्टोरीज कीवर्ड्स के साथ आपको याद हो जाएंगे, फिर आपको टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। दैट्स द थिंग। ये ऐसे ही मैं ऑडिट करता था, ऐसे ही मेरे ऑडिट में जो इंटर में 95 मार्क्स आए थे, ऐसे ही फाइनल में 72 मार्क्स आए थे। फाइनल में तो मेरे पास टाइम भी नहीं था कुछ करने का, तो ऐसे ही मैंने किया था सब कुछ लिंक कर करके, कीवर्ड्स को लिंक कर करके। नेक्स्ट हम बात करते हैं डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन अगर ईपी वर्सेस ईक्यूसीआर या फिर टीम के टीम में कोई डिफरेंस है या फिर किसी से कंसल्ट किया उसमें कोई डिफरेंस है, तो आपको सबसे पहले रिपोर्ट बनानी है only after resolution of differences. अगर ईपी के रिकमेंडेशन, ईपी ईक्यूसीआर के जो भी रिकमेंडेशन है वो ईपी नहीं ले रहा है, मतलब ईपी कंसिडर नहीं कर रहा है और ईक्यूसीआर भी सेटिस्फाइड नहीं है, तो आपको रिजॉल्व करना है using established procedures of the firm. Established procedure of the firm में या तो अनदर फर्म से आप कंप्लाई कर लो, अनदर फर्म से आप रेफरेंस कर लो, अनदर फर्म से आप कंसल्टेशन ले लो, या फिर रेगुलेटरी बॉडी से कंसल्टेशन ले लो। ठीक है, इसको मैं हटा देता हूं।
फिर आता है हमारा एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन। एंगेजमेंट डॉक्यूमेंटेशन में क्या बोलता है, आपको असेंबली करनी है फाइनल ऑडिट फाइल की within 60 days after the date of audit report, और उसको रिटेन करना है for at least 7 years from the date of audit report या फिर group audit report whichever is later. अगर दो रिपोर्ट सेम सब्जेक्ट मैटर पे बनी है तो टाइम लिमिट सेपरेटली अप्लाई होगी दोनों रिपोर्ट पे। ओनरशिप ऑफ डॉक्यूमेंटेशन की बात करूं तो प्रॉपर्टी ऑफ द फर्म होती है unless otherwise specified by law and regulation. अगर ऑडिटर चाहे तो वो खुद प्रोवाइड कर सकता है, लेकिन एक बात ध्यान रखना, it should not undermine the validity of the work and independence of your engagement. MCQ है इसमें कि कंपनी ने मांगा भाई प्रीवियस ऑडिटर से आप अपने वर्किंग पेपर दे दीजिए, लेकिन कंपनी ऐसे नहीं मांग सकती अपने प्रीवियस ऑडिटर से। लास्ट टॉपिक है हमारा मॉनिटरिंग। मॉनिटरिंग मतलब क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम की मॉनिटरिंग करते हैं। इसमें क्या क्या फैक्टर्स कंसिडर करते हैं। मॉनिटरिंग का मतलब होता है क्या अप्रोप्रिएटली डिजाइंड है और क्या इफेक्टिवली इंप्लीमेंटेड है। अप्रोप्रिएटली डिजाइन हम कब मानेंगे, जब हमारे न्यू डेवलपमेंट जो पीआरएल में आ रहे हैं वो अपने आप ही क्यूसीएस में अपडेट हो जाए। ये न्यू क्यों ये न्यू रिक्वायरमेंट्स को डेवलप करने की, न्यू डेवलप न्यू रिक्वायरमेंट्स को अपडेट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? रिस्पॉन्सिबिलिटी है एंगेजमेंट पार्टनर की। क्यों? क्योंकि वही डील करते हैं सारी कंप्लेंट्स एंड एलिगेशन के साथ और वही अप्रोप्रिएट रेमेडियल एक्शंस भी लेते हैं। इसलिए लास्ट में छोटे छोटे पॉइंट्स है तो आप खुद भी रिवाइज कर लेंगे, कुछ रिवाइज करने के लिए इसमें है नहीं। एंड ऑडिट प्लान नहीं हो, डॉक्यूमेंट नहीं हो तो SA 220 का वायलेशन हो जाता है, और एएस अगर रेफर कर दे हम इंडिया के फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो SA 220 का वायलेशन हो जाता है। ये था आपका पूरा SQC 1 and SA 220। अगर आप इसी अप्रोच के साथ, जैसा मैं अप्रोच अभी आपको करवा रहा हूं, अगर आप इसी अप्रोच के साथ सारे टॉपिक्स करेंगे मेरे साथ तो आपके बहुत अच्छे से, बहुत इफेक्टिवली आपका सारा रिवीजन भी हो जाएगा और बहुत अच्छे से आपको समझ में भी आ जाएगा, बहुत इफेक्टिवली आपके सारे क्वेश्चन भी हो जाएंगे। आपका सब अभी, आपका बस अभी यही होमवर्क है कि आपको Part 2 के जितने भी क्वेश्चन है वो करने हैं, करने इन द सेंस देखने हैं। अगर आपके पास कोई भी डाउट आ रहा है तो व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं। बाकी जो मैंने आपको 2-3 क्वेश्चन बता दिए वो आपको कट करने हैं, question number 6 and 11 Part 1 से and question number 7 Part 2 से, आपको देखने की जरूरत नहीं है। ठीक है sir, yes sir, I hope आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। हम सीए बनेंगे इस बार ऑडिट में एग्जेम्पशन पार, बस दुआ में रखना। Thank you, bye bye.